आप जहां पढ़ाई कर रहे हो वहां पर ढोल बज रहे हो, समझ गए, नॉइज नॉइज हो सकता है। कोई लड़की आपके सामने आती है, कोई लड़का आपके सामने आता है और वो भाई साहब हंसते हुए आ रहा है, एक्टिव लिसनिंग उसके पास होगी। जो पर्सन किसी को सुन नहीं सकता है अच्छे से, वो पर्सन भाई साहब डिसीजन नहीं ले सकता अच्छा, समझ गए। जैसे बुढ़े लोग होते हैं, बुढ़े लोगों से आप क्यों जाते हो बातें पूछने उनको, भाई साहब पूरी छह साठ साल या सत्तर साल के हो गए तो उस पूरी जिंदगी का उनके पास एक्सपीरियंस है। हेलो दोस्तों, तो चलिए आज हम लोग पढ़ेंगे एक ऐसा टॉपिक जो आपके CSAT में बहुत काम आता है। आपको पता है कि CSAT क्या है, क्वालिफाइंग पेपर है। बहुत से लोग क्या होते हैं, जीएस वन को बहुत अच्छा कर लेते हैं, लेकिन CSAT उनका इतना अच्छा नहीं हो पाता है। तो CSAT में जिस टॉपिक को हम पढ़ने जा रहे हैं, कम से कम पंद्रह से लेके अठारह तक क्वेश्चन आ जाते हैं, तो बहुत ज्यादा आपको हेल्प करेगा CSAT में। तो कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं हम लोग, तो देख लेते हैं टॉपिक में क्या-क्या रहेगा। टॉपिक में आपको दिखेगा तीन टॉपिक हम लोग कवर करेंगे। ये क्या है, कम्युनिकेशन, पहला टॉपिक तो ये रहेगा, हम इसको कवर करेंगे। कम्युनिकेशन हिंदी में इसको आ, कभी लोग आ, बोलते हैं संप्रेषण भी बोल देते हैं, ठीक है, या आप देखोगे इसको आ, संचार भी लोग बोल देते हैं। तो वो डिपेंड करता है कि हिंदी में आपको क्या संप्रेषण इसका सही एक आ, हिंदी में ट्रांसलेशन है। फिर इसके बाद interpersonal skill, interpersonal skill तो एक ऐसी स्किल जिसमें आप किसी लोगों से कैसे रिलेशनशिप बनाते हो, कैसे काम करवा पाते हो, इससे भी तो दूसरा टॉपिक ये है इंटरपर्सनल स्किल। तीसरा जो हम टॉपिक कवर करने जा रहे हैं वो decision making ability, decision making ability, decision making ability, जिसको मतलब कि आप डिसीजन ले पाते हो तभी ले पाओगे जब आपके पास स्किल होगा। तो डिसीजन मेकिंग एबिलिटी जो है वो किन लोगों की अच्छी होती है, क्यों लेना चाहिए, ये भी तो पता होना चाहिए। अब देखो तीन टॉपिक हम जो पढ़ाने जा रहे हैं, तो पहले ये पता होना चाहिए ये आपको क्यों पढ़ना है। अरे भाई कमीशन है, UPPCS कमीशन है, तो उसने तीन ये टॉपिक दिए हैं तो क्यों दिए हैं। तो सिंपल देखो, आप एक अधिकारी बनोगे, या तो आप एसडीएम बनोगे, या आप आईपी डीवाईएसपी बनोगे, या फिर बीडीओ बनोगे, तो आपके पास कम्युनिकेशन स्किल नहीं है, आप सही से बात नहीं कर पा रहे हैं, तो क्यों बनाया जाएगा। तो पहली बात आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए। अब कम्युनिकेशन का स्किल का मतलब ये नहीं कि बहुत अच्छी अंग्रेजी आनी चाहिए बोलना, बहुत अच्छा इंग्लिश बोलना आना चाहिए, ऐसा नहीं। कम्युनिकेशन का मतलब है कि आप अपनी बात को किसी सामने वाले पर्सन के सामने रख पा रहे हो। एक अनपढ़ इंसान आपके सामने आज आ रहा है, क्या आप उसको समझा पा रहे हो? एक, एक गूंगा इंसान आ रहा, आप उससे बात कर पा रहे हो, मतलब आप अपने मैसेज को दे पा रहे हो, तो वही कम्युनिकेशन है। तो कम्युनिकेशन के बारे में देखेंगे, टाइप क्या होता है कम्युनिकेशन का, ठीक है, क्या क्या बैरियर्स आते हैं, क्या क्या बाधाएं आती हैं जब बात करते हैं, तो इस पे क्वेश्चन बहुत आते हैं। फिर ऐसी interpersonal skills में, इंटरपर्सनल स्किल क्यों एक ऑफिसर के पास होना चाहिए? आप एसडीएम हो तो भाई साहब एसडीएम के अंदर बहुत से आ, लोग काम करते हैं, सैकड़ों लोग काम करते हैं। आप सैकड़ों लोगों से काम तभी कर पाओगे जब आपके रिलेशन अच्छे होंगे, आपको काम करवाना आएगा, आपकी लीडरशिप क्वालिटी अच्छी होगी। नहीं करवा पा रहे हो तो फिर अच्छे से जो इफिशियंसी और जो जो प्रोडक्टिविटी निकलनी चाहिए वो नहीं कर हो, हो पाएगी। तो समझ गए। तो interpersonal स्किल क्या, व्यक्तित्व कौशल। तो ये क्या है कि इंसान को इंटरपर्सनल स्किल भी अपनी सही करनी होगी। आपने देखा हो कुछ लोग, आप जब आप कॉलेज में होगे या स्कूल में होगे, देखते होगे कि कुछ लोगों की दोस्ती सबसे हो जाती है और वो सबसे काम निकाल लेते हैं, मतलब उनकी इंटरपर्सनल स्किल अच्छी है। तीसरा क्या, डिसीजन मेकिंग एबिलिटी। आप बताइए, आप डीवाईएसपी हैं, कहीं पर कोई बहुत ज्यादा क्राइम हो रहा है तो आपको डिसीजन लेना पड़ेगा कि क्या किया जाए क्या नहीं किया जाए कि जिससे क्राइम रुके। आप डरे हुए हैं, डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं और बस ऐसे ही चल रहा है बस। तो इसलिए क्या है कि एक ऑफिसर के पास तीनों चीजें होनी चाहिए। तो एक एक पॉइंट को देखेंगे, अच्छे से जानेंगे और इस पर क्वेश्चन आते हैं। पढ़ने का तरीका हमारा क्या रहेगा थोड़ा बता देता हूं। पहले हम क्या करेंगे, पहले इन तीनों टॉपिक की हम क्या करेंगे, पहले इन तीनों टॉपिक की हम थ्योरी को कवर करेंगे, थ्योरी कवर करेंगे, ठीक है, थ्योरी को कवर करेंगे। दूसरा फिर इस पर हम आपको क्वेश्चंस कराएंगे। इतना एनफ है, इतना आप कर लोगे, इतना आप कर लोगे तो समझ जाओ कि आप बहुत अच्छे से 15 से 16 क्वेश्चन कर सकते हैं आसानी से। मतलब आप देखोगे 100 में से आपको 34 क्वेश्चन सही करने हैं, 15-16 क्वेश्चन यही कर लोगे, आपका आधा काम तो ऐसे ही हो गया, समझ गया। तो आपका CSAT नहीं रुकेगा। मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा है कि CSAT में उनके बहुत अच्छे मार्क्स आ रहे हैं, लगभग प्रीलिम जीएस वन में पहले पेपर में जो जनरल स्टडी पेपर है उसमें आ रहे हैं लगभग 135 मार्क्स, लेकिन CSAT में क्वालिफाइंग ही नहीं है, तो बहुत रोते हैं बेचारे कि क्या हुआ। तो CSAT को हल्के में नहीं, UPSC में ज्यादा होता है, लेकिन UPPCS में भी मैंने ऐसे लोगों को देखा है कि इनका CSAT नहीं निकल रहा है। तो इसको करने का सिंपल तरीका क्या है, थ्योरी को हम अच्छे से कवर, कवर करा देंगे, कुछ क्वेश्चंस करा देंगे, और आप लोगों को क्वेश्चन करना है तो 10 साल का लगा लो। मैंने टेलीग्राम पर, जो मेरा टेलीग्राम है योगेंद्रा सर पीडब्ल्यू फैमिली, इस पर जाके आप सर्च कर सकते हो, वहां पर फाइल भी डाल रखा है योगेंद्रा सर पीडब्ल्यू फैमिली, इसमें 10 साल के क्वेश्चंस भी डले हुए हैं, आप उसको देख सकते हो, कर सकते हो, ठीक है। और इससे पहले हमने एक वीडियो भी बनाया है जो बहुत ज्यादा वायरल हुआ था, लोगों ने बहुत पसंद किया था। मेरे सेलेक्टेड दोस्त भी बोलते हैं कि बहुत अच्छा कम्युनिकेशन के ऊपर अच्छा वीडियो बनाया है, 1 लाख से ज्यादा लोगों ने देखा, उसको भी देख सकते हो। लेकिन इसमें कुछ एक्स्ट्रा मैंने ऐड किया है, डिसीजन मेकिंग को ऐड किया है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए पहले कम्युनिकेशन क्या है, जिसको आप देख रहे हो यहाँ पर सूचना आ, लिखा है, या आप देखोगे इसको संप्रेषण भी बोलते हैं, ठीक है। जो भी आपको देखना है ट्रांसलेशन हिंदी वाला थोड़ा देख लेना, मेरा तो इंग्लिश है लेकिन हम कोशिश करेंगे आपको अच्छे से समझाने के लिए। तो कम्युनिकेशन क्या होता है, कम्युनिकेशन एक सिंपल चीज है कि कोई भी आप मैसेज देना चाहते हैं, जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, आप क्या हिंदी में समझाने की कोशिश कर रहे हैं, लिखित में भी समझाने की कोशिश कर रहे हैं, हो सकता है इशारे में भी समझाने की कोशिश कर सकते हैं, यही कम्युनिकेशन है। तो यहां पर क्या लिखा है कि an interpersonal process. Interpersonal process क्या हो? कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन में हम बात करते हैं, इसलिए इंटरपर्सनल है। एक इंसान किसी दूसरे इंसान से बात कर रहा है, वो वो पर्सन फीडबैक भी देगा, समझ गए। अब ये नहीं कि कोई पर्सन अकेला है और किताबों से बात कर रहा है तो ये कम्युनिकेशन नहीं है, इसमें इस इसमें इंटरपर्सनल चीजें नहीं हो, इसमें फीडबैक नहीं होगा। आप किसी डायरी में कोई चीज लिख दोगे तो ये कम्युनिकेशन नहीं होगा। डायरी आपसे ये नहीं बोलेगी कि अरे आपने ऐसा लिख दिया, समझ गए मेरी बात को। तो इंटरपर्सनल प्रोसेस है जिसमें आप क्या करते हो, सेंडिंग एंड रिसीविंग सिंबल्स। कोई सिंबल्स होते हैं और उन सिंबल में मैसेज होता है और उस मैसेज को हम फॉरवर्ड करते हैं। जैसे हमने यहां पर लिखा हुआ है, ये सब सिंबल्स हैं और आपको एक मैसेज मिल रहा है, ये कम्युनिकेशन है, समझ गए। हम जो बोल रहे हैं ये भी कम्युनिकेशन है, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। अब देख लेते हैं कि कम्युनिकेशन में कौन-कौन से एलिमेंट आते हैं। ये थोड़ा क्लियर हो जाएगा तो पूरा कम्युनिकेशन आपको समझ में आ जाएगा। और इसी पर हर साल एक दो क्वेश्चन इसी इसी पॉइंट से आता है। पहला बात क्या है कि कोई कम्युनिकेशन करेगा तो एक पर्सन भेजने वाला होगा, सेंडर। जैसे मैं आपसे बात कर रहा हूं तो मैं सेंडर हूं यहां पर। फिर मैं एक आपको मैसेज दे रहा हूं, मैसेज क्या है कि भैया आपको पढ़ाई करा रहा हूं, आपके लिए स्टडी करा रहा हूं। कम्युनिकेशन चैनल क्या है भैया, ये यूट्यूब के थ्रू हम करा रहे हैं, ये एक चैनल है, एक तो कोई ना कोई प्लेटफॉर्म होगा ना जहां बात कर रहा है। रिसीवर कौन हो, आप पढ़ने वाले हो, आप इसको समझ रहे होगे। फिर क्या आप इसको इंटरप्रेट कर रहे हो, जो हम चीजें समझा रहे हैं आप उसको सोच रहे हो कि सर क्या पढ़ा रहे हैं। फिर आप बोलोगे, बहुत अच्छे से बोलोगे, कमेंट करोगे यूट्यूब पर और बोलोगे सर आपने कितना अच्छा पढ़ाया है, तो हमको फीडबैक मिलेगा कि हाँ जो हम मैसेज देना चाह रहे थे वो हमारा मैसेज सही गया है। यही तो कम्युनिकेशन होता है। आप किसी से बात करते हो, वो पर्सन फिर आपको रिपीट करके फीडबैक देता है। हमने क्या किया, हम यहां पर सेंडर हैं, हम यहां पर मैसेज आपको दे रहे हैं, पढ़ाई पढ़ाई से रिलेटेड बातें कर रहे हैं। आप, आप किस चैनल के थ्रू कर रहे हैं, यूट्यूब चैनल के थ्रू कर रहे हैं। आप क्या कर रहे हैं, इसको रिसीव कर रहे हो, आप देख रहे हो, समझ रहे हो और फिर इसको इंटरप्रेट कर रहे हो। और जब आपको अच्छा लगेगा तो आप कमेंट भी करोगे, सर आपका बहुत अच्छा समझाने का तरीका है, या या बहुत अच्छा कंटेंट है, या आप सही नहीं पढ़ा रहे हो, खराब पढ़ा रहे हो, जो भी होगा फीडबैक होगा। तो ये पूरा एक चैनल होता है। तो देख लेते हैं कैसे है। तो जो भी कम्युनिकेशन होता है क्या होता है, एक सेंडर होता है, समझ गए, आपके मैसेज को देना चाहता है, ठीक है, रिसीवर उसको रिसीव करता है और उसको डिकोड करता है, और डिकोड करने के बाद वो फीडबैक देता है और वो मेरे पास पहुंच जाता है। लेकिन एक चीज समझ में आनी चाहिए, जब हम आपको पढ़ा रहे हैं तो आपके पास कई डिस्टर्बेंस आ रहे होंगे कम्युनिकेशन में। डिस्टर्बेंस क्या है, आपका नेट स्लो हो सकता है, हो सकता है आपके आप जहां पढ़ाई कर रहे हो वहां पर ढोल बज रहे हो, समझ गए, नॉइज नॉइज हो सकता है, ये भी तो हो सकता है। हो सकता है ये लाइव क्लास होती तो कमेंट आपका डिस्टर्बेंस बन सकती थी, क्लियर है। तो नॉइज भी होते हैं, क्या है, हो सकता है कि हम जो पढ़ा रहे हैं उसमें सेमेंटिक प्रॉब्लम्स हो, मान लो कुछ हमने जो लिखा है वो साफ नहीं लिखा हो, ये भी प्रॉब्लम्स हो सकती है कम्युनिकेशन में, हमारे संचार में, हमारे संप्रेषण में, समझ गए।
एब्सेंस ऑफ फीडबैक, हो सकता है हम आपको फीडबैक का मौका ही नहीं दें, आपसे हम बात कर रहे हैं और आपकी बात ही नहीं सुनी, हम चले गए, समझ गए। हम आपसे बात कर रहे हैं, हमने कमेंट बंद कर रखी है यूट्यूब पर, तो फीडबैक भी नहीं दे पाओ, तो ये भी बाधा है, समझ गए। तो ये कई तरह की सम इम्प्रॉपर चैनल हो, सही से बात, फिजिकल डिस्ट्रक्शन हो सकते हैं, दूर से किसी को बात कर रहे हैं, हम किसी से बात करना चाह रहे हैं, वो पर्सन बहुत दूर है, कैसे वो हमारी बात सुनेगा, तो ये सब समस्या है। स्टेटस इफेक्ट हो सकता है। स्टेटस इफेक्ट क्या है? अब मान लो कोई पर्सन ईगो में है, बहुत ज्यादा घमंड में है, और वो छोटे गरीब बहुत अमीर है और वो गरीब लोगों से बात नहीं करना चाह रहा, करना चाह रहा, तो इसमें भी तो बाधा हो सकती है। अरे भाई एक राजा है और वो राजा चाहता है कि हमारे राज्य के बारे में पता चले, तो वो और वो गरीबों से ही बात नहीं कर रहा है, तो कैसे पता चलेगा? अरे भैया आप स्टेटस इफेक्ट रहेगा कि नहीं, हम तो राजा हैं, हम क्यों बात करें इन गरीबों से, तो आपको फीडबैक मिलेगा तभी चीजें आपको सही पता चलेंगी कि क्या सही है क्या गलत है। ऐसी कल्चरल डिफरेंस हो सकता है। कल्चरल डिफरेंस क्या हो सकता है? मान लीजिए कि आप इंडिया से हो और कहीं मान लो अफ्रीका में घूमने जाते हो, समझ गए, और वहां के लोग किसी गांव में जाते हो और वहां पर कोई आदिवासी लोग रहते हैं, ट्राइबल्स लोग रहते हैं। अब आप इंडिया में welcome करने का क्या तरीका भैया, हाथ जोड़ के करता है, आपको बहुत अच्छा लगेगा। लेकिन वहां पर जैसी गए और उन्होंने भाई साहब भाला निकाला और नाचने, आप डर गए। मतलब क्या है, जो वो आप मैसेज हो सकता है वो स्वागत कर रहे हो, लेकिन आपको मैसेज गलत गया कि नहीं भैया ऐसा मैसेज गया कि भाला निकाल लिया, मारने आ रहे हैं, तो आप क्या सोचोगे कि अरे यार ये तो लगता है मुझे मार ही डालेंगे और भागने लगे। मीन्स मतलब क्या था, आपने उनकी कल्चर को नहीं समझा। आप जाने से पहले उनके कल्चर के बारे में पढ़ लेते कि उनकी कल्चर क्या है, कि कोई इंसान आता है स्वागत किया जाता है। आप जाओ न्यूजीलैंड में कोई पर्सन आता है तो ढोल बजा के तोप आ, क्या बोलते हैं चिल्ला के स्वागत करते हैं। तो हर कल्चर होता है, तो कभी-कभी कल्चर में भी डिफरेंस होता है, तो लोग उस मैसेज को गलत तरीके से ट्रीट कर लेते हैं, समझ गए। तो कल्चर डिफरेंस भी आपके कम्युनिकेशन में बाधा बन सकता है, यह भी आपको समझ में आना चाहिए। तो देख लेते हैं, हिंदी वाले दोस्त इधर कर सकते हैं, उसी बात को जो हमने समझाया है उसी को हिंदी में बताया गया है। अब देख लेते हैं ये कम्युनिकेशन प्रोसेस है, इस पर कई बार क्वेश्चन आया है कि सबसे पहले क्या करता है सेंडर, क्या करता है एक मैसेज को एनकोड करता है, चैनल के थ्रू भेजता है और उसको डिकोड करता है रिसीवर, ठीक है, और फिर वो फीडबैक देता है। तो कई बार इस प्रोसेस में यह पूछ लिया जाता है कि जब हम मैसेज भेजते हैं तो उसमें पहला स्टेप क्या है, तो पहला स्टेप है एनकोडिंग, और सबसे लास्ट का स्टेप क्या है, फीडबैक, प्रतिक्रिया, जो प्रतिक्रिया देते हैं हम उसको, समझ गए। सबसे लास्ट का स्टेप क्या है, प्रतिक्रिया है, समझ गए, प्रतिक्रिया सबसे लास्ट का स्टेप है। तो ये पता होना चाहिए। इसी, इसी डायग्राम से हर साल एक या दो क्वेश्चन आ जाते हैं और लोग जो हैं इतना गल, इसको इतना कठिन समझते हैं, उन्हें लगता है कि अरे यार पता नहीं क्या पूछ लिया, समझ गए। यही पूछ लिया जाए कि कम्युनिकेशन साइकिल में लास्ट स्टेप क्या होता है, तो भैया लास्ट स्टेप होता है फीडबैक।
आप बताओ, हम आपको पढ़ा रहे हैं, आप हमारी बात समझ रहे हो, लास्ट में क्या दोगे? फीडबैक ही तो दोगे, समझ गए? तो बेसिक चीजें हैं, आप सब कर रहे हो, सब जान रहे हो, बस ये कि एक बार आपको सही से समझ में आ जाएगा तो चीजें खुद ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएंगी कि हाँ है क्या ये। और यही हमारा मकसद है। हमने आपसे बोला था, जो लोग हमसे पेड बैच में पढ़ते होंगे या सुबह सात ए एम पर करंट अफेयर्स पढ़ते होंगे, हमारा यही तरीका है कि सही तरीके से चीज जो पढ़ रहे हो उसको समझो, क्यों इसको कमीशन ने आप ले डाला है, क्यों csat में इसको डाला है, आपके काम आएगा आगे कि नहीं आएगा। हर किसी का एक पर्पज रहता है, मकसद रहता है, समझ गए? तो ये चीजें पता होना चाहिए। जैसे हो सकता है आप मेरे बारे में ना जानते हो, मैं अपने बारे में बता देता हूं। मेरा नाम योगेंद्र कुमार है, आईआईटी बीएचयू से मैंने सिविल इंजीनियरिंग की है, ठीक है। इसके बाद UPPCS 2021 में भी सिलेक्टेड हूं एज ए एक्साइज इंस्पेक्टर, ये अठारहवीं रैंक थी। तो मतलब आप देखोगे हमने सिलेबस को देखा, सिलेबस को पढ़ा, UPPSC की तैयारी कर रहे थे तो हर चीज को देखा कि ये कमीशन ने क्यों डाला है, कैसे पढ़ना है, और सिलेक्शन हो गया पहले ही अटेम्प्ट में। अभी इस साल मैंने UPPSC का मेंस भी लिखा है। तो आप सही तरीके से पढ़ते हो तो चीजें आसानी से हो जाती हैं। तो इसको भी आपको आसानी से पढ़ना है कि कम्युनिकेशन जो आप डेली करते हो वो है क्या, जो आप जानते हो, बस उसको थोड़ा देखना है। अब देख लेते हैं, communication can take various forms and occur through different channel. तो भैया जो कम्युनिकेशन का जो तरीका है वो कई तरीके से हो सकता है, समझ गए, और डिफरेंट चैनल से हो सकता है। आप देखिए क्लास में बैठे हो, किसी दोस्त से बात कर रहे हो, आपने बोला कि योगेंद्र, योगेंद्र सर कैसे हैं, मैंने जवाब दे दिया। या आप मिले और आपने स्माइल कर दी तो हमें मैसेज मिल गया कि हाँ ये पर्सन खुश है। कई तरीके होते हैं कम्युनिकेशन के, उसी के बारे में देखेंगे। तो चलो देखते हैं। तो पहला सबसे कम्युनिकेशन का सबसे पहला जो टाइप होता है वो होता है वर्बल कम्युनिकेशन, मौखिक संचार या मौखिक संप्रेषण, समझ गए। मौखिक क्या होता है? जब आप मुंह से बोलते हो, शब्द, जब शब्द निकलते हैं। अभी हम आपसे बात कर रहे हैं और आप मेरी बात को सुन रहे हो, ये वर्बल कम्युनिकेशन है। क्लियर है? ये ये डायरेक्ट पूछा जा सकता है। इस पर सबसे सरल क्वेश्चन बनता है कि बताओ इसमें से वर्बल कम्युनिकेशन का कौन पार्ट नहीं है। तो भैया जहां जहां बोलने वाली चीजें हो वो वर्बल में आती हैं, जहां ना बोलने वाली चीजें हैं वो नॉन वर्बल में आ जाएगी। क्लियर है? इसको कर लोगे, जब क्वेश्चंस करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। लास्ट तक आप वीडियो देखना, अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो वर्बल कम्युनिकेशन क्या है? जैसे फेस टू फेस किसी से बात करते हैं, डायरेक्ट इंटरेक्शन करते हैं बिटवीन इंडिविजुअल्स। आप मान लीजिए दो दोस्त आपस में बात करते हो, वो भी वर्बल कम्युनिकेशन है। फोन पर जो कन्वर्सन करते हो अपने दोस्त से कि और मर्दे क्या क्या हलवा, देखा है भोजपुरी में लोग बोलते हैं क्या हलवा। हम तो बनारस में पढ़ाई किया चार साल, भोजपुरी नहीं आती है मुझे, सीखा नहीं लेकिन समझ में सब आता है। तो वहां भोजपुरी सुनते थे हम, तो मजा आता था मुझे सुन के, एकदम मस्त लगता था कि यार क्या मस्त भाषा बोल रहा है एकदम स्पीड से। तो वो भी क्या है, एक वर्बल कम्युनिकेशन है ना। फिर देखोगे मीटिंग्स और डिस्कशन जो होते हैं मीटिंग में, उसमें भी बातें जो होती हैं वो सब इसी वर्बल कम्युनिकेशन का पार्ट है। फिर आता है रिटन कम्युनिकेशन। रिटन क्या है भैया? आपने देखा होगा पुरानी मूवीज में एक हीरो लव लेटर लिख देता था कि जाने मन हम तुमसे कितना प्रेम करते हैं, देखा है? तो भैया वो क्या था, रिटर्न कम्युनिकेशन था। वो हीरोइन को वो लेटर मिलता था, वो लेटर पढ़ती थी कि अच्छा ऐसे ऐसे है। आप भी हो सकता है अपने पापा से बात करना, अब तो नहीं लेटर कोई नहीं लिखता, अब तो क्या हो गया भाई साहब, अब क्या हो गया, सोशल मीडिया इतनी आ गई। हाँ, लेकिन सोशल मीडिया पर भी तो रिटर्न कम्युनिकेशन है। आप लिखते होगे ना कि भैया हाँ आप पसंद हो, ये पसंद है, ऐसा देखा है ना। तो ये क्या है, ये भी एक, एक कम्युनिकेशन का टाइप है, रिटर्न कम्युनिकेशन। तो जो आप लिख के किसी को मैसेज भेजते हैं, जैसे ईमेल्स है, ईमेल में आप कोई मैसेज लिखते हो और वो पहुंच जाता है और पर्सन जिसको रिसीव होता है पढ़ता है। रिपोर्ट्स आप पढ़ते हो तो वो भी क्या है, रिटर्न कम्युनिकेशन है। आप किताब में कोई चीज पढ़ते हो वो भी रिटर्न कम्युनिकेशन है। ईमेल, तो ये सब चीजें क्या है जिसमें लिखित में आप कोई मैसेज भेजा जाता है, कोई पर्सन लिखित में भेजे और आप उसको पढ़ें, वो क्या हो जाएगा, रिटर्न कम्युनिकेशन है। आगे देख लेते हैं non verbal communication. Non verbal communication क्या है? नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में होता है कि जिसमें बोला ना जाए, बोला ना जाए, केवल इशारों इशारों में बात हो जाए, समझ गए। तो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में कई टाइप के कम्युनिकेशन होते हैं। जैसे, जैसे आपने देखा होगा आपका दोस्त आपके घर में आए, समझ गए, और आपकी मम्मी बैठी हैं, समझ गए, और आपकी मम्मी कभी ऐसा जब हम छोटे होते थे, थे आपका दोस्त आ रहा है, इशारे इशारों में आंखें ऐसे की ऐसे ऐसे की, और आप समझ जाते कि दोस्त बोल रहा है चलो क्रिकेट खेलने चलना है, समझ गए। मम्मी को समझ ही नहीं आया और आपने मम्मी को बोला कि मम्मी अभी थोड़ी देर में आता हूं, थोड़ा जा रहा हूं, और बस आप पहुंच गए। तो आपके दोस्त ने कुछ नहीं बोला, लेकिन आपको मैसेज ये दे दिया कि चलो चलते हैं। तो ये क्या था, non verbal communication. Non verbal communication कैसे होता है? बॉडी लैंग्वेज के थ्रू होता है, बॉडी लैंग्वेज, समझ गए। बॉडी लैंग्वेज से आपके गेस्चर आपका कैसा है, समझ गए, फेशियल एक्सप्रेशन कैसा है, फेस कैसे आप एक्सप्रेस करें, स्माइल आपको किसी ने दे दी, समझ गए, या आईब्रो को ऐसे कर दिया ऊपर करके वो समझ गया, या आंख को ऐसे कर दिया, या आंख मारना भी आपने देखा होगा पहले चलता था, समझ गए। तो ये क्या है, कम्युनिकेशन के तरीके हैं, क्लियर है। आई कॉन्टेक्ट, आंख, आंख से भी मैसेज होता है, एंगेजमेंट, कॉन्फिडेंस, सिंसेरिटी, ये सब चीजें हैं। एक होता है प्रोक्सेमिक्स, इसको पूछा भी जा चुका है, इसको UPPCS ने पूछा भी है इस वाले शब्द को। तो प्रोक्सेमिक्स क्या है, ये भी क्या है, एक तरीके का नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है। इसको लिख लो, इसको कई बार पूछा है, नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में आता है प्रोक्सेमिक्स। तो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन में कैसे आता है, प्रोक्सेमिक्स होता क्या है? तो इस, इस वर्ड को कठिन लग रहा होगा, लेकिन आप समझ लो देहाती भाषा में, एक लेमैन भाषा में समझ लो। प्रोक्सेमिक्स कुछ नहीं होता, ये नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का एक पार्ट है। जैसे मान लीजिए कि चीजों को ऐसे रख दिया जाए, जो भी टेरिटरी है, जो भी घर है, उसको ऐसे रख दिया जाए, वो मैसेज दे। जैसे आपके घर में कोई मेहमान आ रहे हैं और मेहमान आए या मान लेते हैं आपकी दोस्त आ रही है, समझ गए, आप मान लीजिए फीमेल हैं तो आपका मेल दोस्त आ रहा है, मान लेते हैं कोई भी आ रहा है, और आपने क्या किया, रूम ऐसे सजा दिया, गुलदस्ता लगा दिया, तो आपके दोस्त को यह मैसेज चला जाएगा कि हाँ यार मेरा कितना केयर करता है, कितना रेस्पेक्ट करता है, समझ में आ गया। तो एक मैसेज उसको जाता है ना कि आपने सजावट ऐसे की, चेयर ऐसे लगा दी, समझ गए। अब मान ले आपके घर में कोई मेहमान आ रहे हैं और आप चाहते हो कि ये मेहमान मेरे घर में नहीं आए, और उसने कॉल की कि हाँ कल आपके घर आएंगे, आपने बहुत दुख, दुखी मन से किया, हाँ ठीक है आप आ जाना, और जैसे ही आने के टाइम पर किया ताला लगा दिया। अब बेचारे जैसे ही वो मेहमान घर आया, ताला उनसे ऐसे बोल रहा है चले जाओ यहां से, हम नहीं आ, आने देंगे इस घर में। बेचारे ऐसा लगता है कि ताला उनको लग रहा है गाली दे रहा है। तो एक ताले ने मैसेज दे दिया कि भैया इस घर में तुम्हारा स्वागत नहीं है, समझ गए, तुम, तुम्हारी हमसे बनती नहीं है। तो हर चीज एक मैसेज देती है इनडायरेक्टली, बिना बोले, समझ गए। तो ये नॉन वर्बल के सब कम्युनिकेशन है। तो प्रॉक्सेमिक्स भी समझ जाए, संदेश देने के लिए व्यक्तिगत स्थान का उपयोग करना, यही प्रॉक्सेमिक्स है, ठीक है। चलो और भी देख लेते हैं इसमें, और भी मैं कुछ वर्ड्स आपको बता देता हूं। इसमें एक होता है हैप्टिक कम्युनिकेशन, इसको भी लिख लो, ये भी पूछा जा सकता है। हैप्टिक कम्युनिकेशन क्या होता है, इसको भी लिख लो आप, ठीक है, बाद में भूल जाऊंगा, इसमें नोट्स में नहीं है लेकिन आपको समझा देते हैं। हैप्टिक कम्युनिकेशन क्या है कि जो टच किया जाता है, टच करके भी मैसेज होता है, टच, समझ गए। एक टच होता है, मान लो गुस्से में किसी को आप मार दो, ऐसे करके कर दो, तो वो गुस्सा उसको समझ में, एक प्रेम से टच कर दो, समझ गए। तो टच करने से भी मैसेज जाता है कि आप किस बेस से टच कर रहे हो, समझ गए। अब मान लीजिए कोई ए, ए, एक बच्चा है, अब उसको एक होता है ना, एक बैड टच होता है, एक राइट टच होता है, वो कैसे टच करता है वो भी मैसेज देता है। तो ये, ये आ जाए कि हैप्टिक कम्युनिकेशन किसका पार्ट है, तो haptic communication non verbal communication का पार्ट है। हैप्टिक कम्युनिकेशन क्या है ये भी पता होना चाहिए। तो हैप्टिक कम्युनिकेशन टच वाले जो कम्युनिकेशन होता है कि टच करके भी मैसेज जाता है। आपने देखा आप दोस्त के साथ जा रहे हैं और हाथों हाथों में आपने उंगली उसकी ऐसी दबा दी, तो ये टच है ना, उसको मैसेज चला गया कि नहीं बोलना नहीं है, समझ गए, समझ गए? तो ये भी आपको अच्छे से पता होना चाहिए। आगे चलते हैं, विजुअल कम्युनिकेशन क्या होता है। कोई चीज आप देख रहे हो और आपको मैसेज जा रही है, आपने ग्राफ्स दे, देखे होंगे, चार्ट्स देखे होंगे, प्रेजेंटेशंस देखी होंगी, इन्फोग्राफिक्स देखी होंगी, उसमें कुछ लिखा नहीं है लेकिन ग्राफ्स देख के आप समझ जा रहे हो कि हाँ भैया देखो पॉपुलेशन कितनी बढ़ रही है, किसी चीज का ग्राफ्स दिया हुआ है, तो उसको क्या बोलते हैं, विजुअल कम्युनिकेशन। तो जैसे नाम है उसी नाम से आप समझ जाओगे कि कम्युनिकेशन क्या है, ठीक है। ये भी बहुत अच्छे समझ गए, ग्राफ और चार्ट से जो आप, जो मैसेज आपको मिलता है उसको विजुअल कम्युनिकेशन बोलते हैं। डिजिटल कम्युनिकेशन क्या है, आजकल तो हर कोई डिजिटल कम्युनिकेशन कर रहा है, व्हाट्सएप पर जो बातें कर रहे हैं डिजिटल कम्युनिकेशन है, टेलीग्राम पर जो बातें कर रहे हो आप लोग वो भी डिजिटल कम्युनिकेशन है, समझ गए। फेसबुक पर जो बातें कर रहे हैं वो भी डिजिटल कम्युनिकेशन है। इंस्टाग्राम पर जो बातें कर रहे हो वो भी डिजिटल कम्युनिकेशन है। इंस्टाग्राम पर किसी ने फोटो डाला, आपने कमेंट कर दिया क्या सुंदर फोटो है, तो भाई साहब ये क्या है, ये कम्युनिकेशन है। तो ये रिटन कम्युनिकेशन भी हो गया, ये डिजिटल कम्युनिकेशन भी हो गया, लिखा है ना आपने, समझ गया। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करते हैं तो ये भी डिजिटल कम्युनिकेशन है, किसी ऑनलाइन तरीके से कर रहे हो तो समझ गए। इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में हर चीज आती है, तो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन जितना भी हम कम्युनिकेशन कर रहे हैं वो सब इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में आता है। तो समझ गए, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन मतलब क्या है, पारस्परिक संचार, मतलब आप एक दूसरे से जो बात कर रहे हैं, जो भी बात कर रहे हैं वो सब इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में आता है। तो ये भी, तो जब वन टू वन कन्वर्सेशन कर रहे हैं वो इंटरपर्सनल स्किल है, स्मॉल ग्रुप में कर रहे हो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन है, टीम में बात कर रहे हो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन है। तो ये इसके तो अंदर हर कोई आता है, इस, इस वाले अंदर सब आता है। अब देख लेते हैं फॉर्मल कम्युनिकेशन क्या है। फॉर्मल कम्युनिकेशन औपचारिक संचार। आपने देखा होगा जब इलाहाबाद में जाओ लोग हिंदी में बात करते हैं तो क्या बोलते हैं, ज्यादा औपचारिक तरीके से बात मत करो, दोस्त हूं मैं तुम्हारा, समझ गए, इनफॉर्मल वे में बात करो। तो औपचारिक बातें वो होती हैं, औपचारिक कम्युनिकेशन वो होता है, फॉर्मल कम्युनिकेशन वो होता है जिसमें एक जैसे ऑफिस में बात की जाती है, समझ गए, सभ्य तरीके से की जाती है, समझ गए, जिसमें एक मेथड होता है बात करने का। ऑफिस में तो आप ये नहीं कि घर में जैसे बात करते हो वैसे करें, नहीं। तो क्या होता है, तो फॉर्मल कम्युनिकेशन में आपने देखा हो ऑफिशियल जो डॉक्यूमेंट होते हैं तो उसमें कैसे रिपोर्ट लिखी रहती है एक सिस्टमेटिक वे से, कि जो पॉलिसीज हैं इसमें सब जो बातें होंगी वो फॉर्मल कम्युनिकेशन है। रिपोर्ट्स में जो बातें होती हैं वो फॉर्मल कम्युनिकेशन है। जो भाषण देते हो उसमें भी क्या होता है, फॉर्मल कम्युनिकेशन है, समझ गए। आप लगा के बात होंगी कि इस चलिए आज इस, इस आ, ये, आज हम ये बात करेंगे, आज हम इस टॉपिक पर बात करेंगे, तो एक सिस्टमेटिक तरीके से बात करते हैं, तो वो क्या होता है, फॉर्मल कम्युनिकेशन। इतना समझ लो, जो ऑफिस में बातें होती हैं, जब मीटिंग में बातें होती हैं, स्पीच जो भाषण दिए जाते हैं उसमें जो बातें होती हैं, कोई रिपोर्ट बनानी रहती है उसमें जो भाषण दिए जाते हैं या उनको रिप्रेजेंट किया जाता है, वो सब फॉर्मल कम्युनिकेशन का पार्ट है। इनफॉर्मल कम्युनिकेशन का क्या बात है, इनफॉर्मल, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन का तो सिंपल है भैया, समझ जाओ, दो दोस्त बात कर रहे हैं तो समझ जाओ कि भैया वो दो दोस्त बात कर रहे हैं वो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन है। आपस में गाली गलौज कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, या आपने देखा होगा क्लास में जो बातें हो रही हैं फॉर्मल है, टीचर पढ़ा रहा है, हम जो आपको पढ़ा रहे हैं वो फॉर्मल वे में है, लेकिन जब दो दोस्त बहाना मार के जाएं, बोलेंगे चलो भैया पानी पीने चलते हैं, और वहां पर जो दोस्त बातें करने लगते कि यार ये टीचर कितना खड़ूस है, कितना पढ़ाएगा, बोलता है अरे यार कि यार कैसे इससे छुटकारा, तो वो जो बातें करने लगते हैं पर्सनल, वो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन है। तो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन क्या है, जो कैजुअल कन्वर्सेशंस होते हैं, कैजुअल कन्वर्सेशंस होते हैं तो उनको भाई साहब बोला जाता है, जो गप्पे की जाती हैं, गपशप, समझ गए, गपशप जो की जाती है वो भी इनफॉर्मल कम्युनिकेशन है। वाटर कूलर टॉक क्या होती है, मतलब वाटर कूलर क्या, जब पानी पीने जाते हैं ना, जब आप स्कूल में जा रहे हो वहां पर वाटर कूलर लगा है, समझ गए, और वहां जा रहे हो और पानी पी रहे हो, और ऐसे पानी पी रहे हो लगता है जैसे जैसे गिलास में से एक ही बूंद टपक रहा है, जैसे लगता है कैटरीना प्रचार करती है, एक मिनट तक बेचारी वेट करती है कि वो बूंद गिरी नहीं रही है, ऐसे ही आप वेट कर रहे हो पानी गिरी नहीं, जानबूझ के स्लो करा जिससे थोड़ा बात कर पाए, क्लास में जाने का टाइम मिल जाए, समझ गए, और टीचर वैसा मिल जाए स्ट्रिक्ट टाइप का, तो क्या बोलेगा, अभी नहीं पी पाए तुम पानी, तो बोले हाँ सर पी रहे हैं। देखा है, अब वहां पर एक घूंट पिया, बोल रहा है अरे यार कितना बोरिंग क्लास है, समझ गए आपस में, तो उसको वाटर वाटर कूलर टॉक भी क्या है, ये इनफॉर्मल कम्युनिकेशन की पार्ट है। तो इनफॉर्मल कम्युनिकेशन भी आपको समझ में आ गया होगा, अनौपचारिक संचार जिसमें दोस्त बातें करते हैं, गपशप करते हैं, उसको बोलते हैं, ठीक है। चलिए क्रॉस कल्चरल कम्युनिकेशन क्या होता है कि जब दो कल्चर के लोग बात करते हैं, एक जापान का कोई लड़का है और एक इंडिया की कोई लड़का है, समझ गए, या इंडिया की कोई लड़की है, जब बात करें तो एक दूसरे के कल्चर के बारे में बात करेंगे, समझ, उनको समझेंगे, उनके बारे में जानेंगे, तो उसको क्या बोलेंगे, क्रॉस कल्चरल कम्युनिकेशन, समझ गए, क्लियर है। तो ये सिंपल है, इसमें कुछ ज्यादा कुछ नहीं है कि कम्युनिकेशन अक्रॉस कल्चर्स, क्लियर है, interaction between people from different culture backgrounds, तो इसको क्या बोलेंगे, कल्चरल कम्युनिकेशन बोलेंगे। इसमें भी कुछ ऐसा है नहीं, आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा। मा, मास कम्युनिकेशन क्या होता है, मास कम्युनिकेशन, हाँ ये देख लेते हैं कि एक इंसान बोल रहा है और हजारों लोग सुन रहे हैं, जिसे मोदी जी भाषण देते हैं, तो ये मास कम्युनिकेशन है। कोई आपने देखा होगा न्यूज, जो न्यूज होते हैं, न्यूज एंकर्स होते हैं या मीडिया होती है, वो एक पर्सन बोलता है, हजारों लोग सुनते हैं, तो क्या मास कम्युनिकेशन है। मोदी जी का जो एक प्रोग्राम है, कौन सा प्रोग्राम है जिसमें आ, मन की बात, समझ गए, उसमें हर लोग सुनते हैं, तो ये भी मास कम्युनिकेशन है। तो मीडिया की जो बातें होती हैं, एडवर्टीजमेंट आप देखते होगे, किसी एडवर्टीजमेंट को देखते हो उसमें एक पर्सन एडवर्टीजमेंट करता है, बहुत से लोग उसको सुनते हैं, मतलब विज्ञापन। तो विज्ञापन हो गया, मीडिया होगी, जनसंपर्क हो गई, ये सब तरीके किसके हैं, जनसंचार के हैं, मास कम्युनिकेशन के। तो ये भी बहुत सरल है, इसमें भी कुछ नहीं। अब हम देख लेते हैं मेटा कम्युनिकेशन। ये पूछा जा चुका है, एक बार यूपीपीसीएस ने पूछा है कि मेटा कम्युनिकेशन क्या होता है। तो मेटा कम्युनिकेशन कुछ नहीं है, जो आप बोल रहे हो ना उसका मीनिंग क्या निकल रहा है, समझ गए। जैसे आपका दोस्त है और क्या बोलते हैं, कपड़े पहन के, नए नए कपड़े पहन के निकला है और आप उसकी तरफ देख के बोल रहे हो वाह भाई वाह, आज तो तुम बहुत सुंदर लग रहे हो।
अब आपका दोस्त कंफ्यूज है कि ये सच में प्रेज कर रहा है या मजा ले रहा है, समझ गए। तो ये जो आपने सेंटेंस ऐसा बोला, अब उसका मीनिंग जो है उस पर्सन पर डिपेंड करता है वो किस सेंस में ले जाए, तो उसको बोलते हैं मेटा कम्युनिकेशन। समझ गए कि होता क्या है, here the speaker's choice of words, कि जहां पर जो उसके जो शब्द होते हैं वो ऐसे कम्युनिकेट करते हैं कि उसका मीनिंग कुछ ऐसा निकलता है वो जो चाहता है। तो यहां वक्ता के शब्दों का चयन अनजाने में वास्तविक शब्दों की तुलना में कुछ अधिक संवाद करते हैं, समझ गए। उदाहरण के लिए, जैसे उदाहरण के लिए आपने बोला किसी से, मैंने आपको इतनी चतुराई से कपड़े पहने हुए नहीं देखा है, समझ गए। अब ये अच्छी भी बात हो सकती है, ये खराब भी बात हो सकती है। तो मेटा कम्युनिकेशन में क्या है, एक तरीके से बातें जब दो दोस्त बात करते हैं, मजे लेते हैं और वो ऐसे बोल देते हैं कि उसका क्या मीनिंग निकले, समझ गए, क्लियर है, तो उसको बोलते हैं। ये भी आपको अच्छे समझ। अब क्या फॉर्मल कम्युनिकेशन हमने आपको पहले ही समझा दिया है, जो ऑफिस में जो बातें होती हैं, सिस्टमेटिक बेस से बातें होती हैं, रिपोर्ट्स में जो होती हैं, भाषण जो दिए जाते हैं, उस सबको क्या बोलते हैं, उसको फॉर्मल कम्युनिकेशन बोलते हैं। ये आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो इसको भी आप एक बार लिख लो, ठीक है, लिखते चलो, समझते चलो, और कोई भी दिक्कत आपको होती है तो आपको कमेंट में भी बता देना है, हम कमेंट पर भी आपको रिप्लाई दे देंगे। क्लियर है? <clears throat> चलिए बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। अब हम देख लेते हैं एक क्या है, अब हम देख लेते हैं फॉर्मल कम्युनिकेशन समझा दिया बहुत अच्छे से, इसमें कुछ है नहीं। अब हम देख लेते हैं डाउनवर्ड कम्युनिकेशन, ये पूछा जा चुका है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो डाउनवर्ड कम्युनिकेशन क्या होता है, तो जब आप ऑफिस में जाते हो तो ऑफिस में एक बड़ा ऑफिसर होता है, उसके नीचे ये छोटे छोटे ऑफिसर होते हैं और उसके नीचे भी ऑफिसर्स होते हैं, समझ गए, और इसके नीचे भी काम करने वाले होते हैं, समझ गए। यही तो होता है, ऐसा ही तो होता है। तो क्या होगा, ये पर्सन कुछ मैसेज देगा इनको और ये मैसेज देगा इनको और ये देगा, तो ये ऊपर से नीचे जो मैसेज आ रहा है उसको डाउनवर्ड अधोमुखी संचार बोलते हैं, अधोमुखी संप्रेषण बोलते हैं। ऊपर से नीचे की ओर बहने वाले संचार को, मतलब होने वाले संचार को, समझ गए, उसको क्या बोलते हैं, डाउनवर्ड संचार बोलते हैं। किसी भी संगठन में एक अंतर्निहित पदानुक्रमिक प्रणाली होती है, समझ गए, जिस इसमें पहले उदाहरण में संचार हमेशा नीचे की ओर बहता है, ऊपर का एक ऑफिसर है वो मैसेज देता है, क्लियर है, तो इसको डाउनवर्ड कम्युनिकेशन बोलते हैं। बहुत अच्छे से सरल तरीके से आपको समझ में आ जाना चाहिए, ज्यादा कुछ इसमें है नहीं, बहुत अच्छे से। ऐसी अपवर्ड कम्युनिकेशन क्या है, अपवर्ड कम्युनिकेशन इसका उल्टा है। अपवर्ड कम्युनिकेशन में क्या होगा कि कोई मान लीजिए ये एक बड़ा ऑफिसर है, मान लो ये एसडीएम हो आप, समझ गए, और इसके नीचे मान लीजिए काम कर रहे हैं, वीडियो काम कर रहा है, समझ गए, वीडियो काम कर रहा है, दो वीडियो काम कर रहा है, ठीक है, और इस वीडियो के नीचे मान लो और भी मान लो कोई ऑफिसर काम कर रहा है, ठीक है। अब ये ऑफिसर क्या करेगा, इसको कुछ बात बोलेगा, ये इसको बोलेगा, तो नीचे से मैसेज जो ऊपर की तरफ जाता है उसको बोलते हैं अपवर्ड कम्युनिकेशन। जैसे मान लीजिए गांव की एक जनता किसी पर्सन को, डीएम को मैसेज करे और डीएम उस बात को ऊपर तक पहुंचाए, ये क्या होगा, अपवर्ड कम्युनिकेशन है, समझ गए। तो ऊर्ध्वगामी संचार बोलते हैं वह संचार जो नीचे से ऊपर की ओर बहता है, जो निचले पदानुक्रमित स्तर से उच्च स्तर तक होता है, उसे ऊपर की ओर संचार कहा जाता है। ऊपर की ओर संचार का मुख्य कार्य निचले स्तरों पर क्या हो रहा है इसके बारे में ऊपरी स्तरों पर जानकारी प्रदान करना है, समझ गए। अब जब ग्राउंड लेवल पर जो काम चल रहा है उस, उस इंफॉर्मेशन को बड़े हायर ऑफिसर के पास पहुंचाना है, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं भाई साहब क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं अपवर्ड कम्युनिकेशन। लेकिन इसी में कोई मान लीजिए ये गांव के लेवल की जो बात है और ये बड़ा ऑफिसर है और इसके बीच में ये भी ऑफिसर है, ये यहां बात पहुंचाता है, ये बात यहां पहुंचाता है। तो कभी-कभी आपने देखा होगा कि ये ऑफिसर अपनी, आ, आ, अपनी जॉब की सिक्योरिटी करने के लिए, इसको खुश करने के लिए गांव की जो बातें हैं जो सही तक यहां पहुंचनी चाहिए वो नहीं पहुंचाता है, उन्हीं बातों को पहुंचाएगा जो इसके लिए अच्छी होंगी, जो इसको ज्यादा डांट ना पड़े या इस, इसके, इस, इसको ज्यादा नुकसान ना पहुंचे। तो ऐसी बात को बोलते हैं फिल्टरिंग, मतलब फिल्टर करके बातें भेजता है, समझ गए। तो ये आगे पढ़ोगे, ये कंसेप्ट पूछा गया था कि जब कोई ऑफिसर नीचे लेवल की बातों को ऊपर लेवल तक पहुंचाता है और उस चीजों में कुछ बदलाव कर देता है, हेरफदल कर देता है, उसको बोलते हैं फिल्टरिंग, ठीक है। तो हमने यहीं पर यह कंसेप्ट समझा दिया कि नीचे से लेकर ऊपर जो बातें पहुंचाते हैं, नीचे से लेकर ऊपर तक की जो बातें होती हैं उसको ऊर्ध्वगामी संचार बोलते हैं, और उसमें बहुत सी चेंजेस कर देते हैं कभी-कभी लोग, तो उसको फिल्टरिंग बोलते हैं, मतलब फिल्टर करके कि उन्हीं चीजों को पहुंचा रहे हैं जो हम चाह रहे हैं, बस ऐसे समझ जाओ। आगे चलते हैं, पार्श्व संचार क्या होता है, लेटरल कम्युनिकेशन। क्या बात है, इसको तो बहुत बार पूछा गया है UPPCS में, very very important, very very important भाई साहब कंसेप्ट है, इसको देख लेना। तो पार्श्व संचार क्या होता है कि when communication take place between two or more persons who are subordinate working under the same person और those who are working on the same level. जैसे क्या होता है कि एक अधिकारी है यहां पर और उसके नीचे यहां ये ऑफिसर्स हैं, कुछ भी लोग हैं, समझ गए। तो ये एक लेवल पर हैं, ये आपस में बात करने लगे, ये आपस में बात करने लगे तो एक लेवल पर, हॉरिजॉन्टल लेवल पर ये जो लोग बात कर रहे हैं, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे, क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे लेटरल कम्युनिकेशन। और इसी कम्युनिकेशन का दूसरा नाम है हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन। लिख लो, पूछा गया था। इसी का दूसरा नाम क्या है, हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन। हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन। इसके नोट्स भी आपको मिल जाएंगे, अच्छे से पढ़ो, बस समझना है। ये नोट्स में कुछ नहीं है, बस ये तो हमने ऐसी आप लोगों के लिए लिख दिए कि आप लोग परेशान ज्यादा रहते हो कि सर सी सेट का कंटेंट, कंटेंट कहीं नहीं मिलता है, तो इसलिए हमने फिर इसको एज ए चैलेंज लिया और आपको पढ़ा दिया। आप देखो एक वीडियो जो हमारी सबसे ज्यादा देखी गई है, एक लाख लोगों ने देखा है, बहुत प्रेज करते हैं कि होता क्या है कि कहीं कंटेंट नहीं मिलता था, अब लोगों ने फिर नकल धीरे धीरे करना स्टार्ट कर दिया, अब तो बहुत सी वीडियो बनना स्टार्ट हो गई ना। तो आज से नौ महीने पहले इसका कहीं कंटेंट नहीं मिलता था, हम भी परेशान रहते थे कि यार कहीं अच्छा कंटेंट मिले। फिर हमने बहुत सी बुक्स पढ़ी, कई जगह से निकाला, गूगल किया, फिर आपके सामने ये कंटेंट है। ठीक है, तो चलो आगे चलते हैं, फिर देख लेते हैं डायगोनल कम्युनिकेशन क्या है, इसको भी देख लेते हैं। डायगोनल जिसको विकर्ण संचार, और तो डायगोनल कम्युनिकेशन ऐसा है कि एक ऑफिसर ये है और इसके, इसके पास ये पर्सन है, समझ गए, डिफरेंट। मान लो ये डीवाईएसपी है, समझ गए, और ये मान लो बीडीओ है, समझ गए, और ये क्या है, आईएएस है, कोई बड़ा अधिकारी है। और इसके अंदर एक और देख लेते हैं, इधर मान लेते हैं और भी कोई पोस्ट होती है, मान लेते हैं आरटीओ है, इसी के अंदर मान लेते हैं। अब इसके अंदर भी कुछ लोग काम कर रहे हैं। अब इस ये पर्सन इससे बात करने लगता है डायगोनली, इस पर्सन को इससे बात करना चाहिए था, तो ये क्या हो जाता, अपवर्ड कम्युनिकेशन। इसको इससे बात करें तो ये डाउनवर्ड कम्युनिकेशन, लेकिन ये इससे बात ना करके इससे बात करता है। तो इस टाइप की जो बात होती है इसको विकर्ण संचार बोलते हैं। विकर्ण या क्रॉस बाय संचार में विभिन्न स्तरों पर, विभिन्न स्तर पर, इस स्तर पर व्यक्तियों के बीच सूचना का प्रभाव शामिल है जिनके पास कोई प्रत्यक्ष रिपोर्टिंग नहीं है। ये इसको रिपोर्ट नहीं कर रहा है, लेकिन ये इससे बात कर रहा है, और ये लेवल भी समान नहीं है। तो इस टाइप के कम्युनिकेशन को क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे, डायगोनल कम्युनिकेशन बोलेंगे। मुझे लगता है आपको बहुत अच्छे से ये समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। एक उदाहरण के रूप में विपणन विभाग में एक एग्जांपल दिया है कि मान लीजिए कि एक, एक क्या है कि एक, एक ट्रेनिंग सुपरवाइजर है और एक है मार्केटिंग मैनेजर, और ये आपस में बात कर रहे हैं, इनका कोई लेना देना नहीं है। तो ये जो एक टाइप की बात है तो ये डायगोनल कम्युनिकेशन कहलाता है। हमने पहले ही आपको समझा दिया उदाहरण देके कि ऐसी बातें कि जो किसी के रिपोर्टिंग में नहीं है और वो आपस में बात करने लगते हैं। जब आप किसी कंपनी या प्राइवेट कंपनी में जॉब करोगे या सरकारी जॉब करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपकी रिपोर्टिंग एक इंसान को रहती है, समझ गए। सब चीज अपना सब कुछ आपको ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी उस पर्सन को देनी रहेगी कि आपने क्या काम किया है, क्या क्या ग्रोथ हुई है, क्या दिक्कतें, सब बतानी पड़ेंगी। ऐसी प्राइवेट कंपनी में आप जाओगे, मैं हूं तो मेरा भी पूरा डेटाबेस ऑनलाइन बना रहता है कि मेरा ये मैनेजर है, मैंने कितनी क्लासेस ली हैं, क्या क्या बच्चों को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा, वो मैनेजर मेरा पूरा देखेगा, समझ गए। तो मुझे उससे रिपोर्ट देनी पड़ेगी। अब मैं उस रिपोर्ट को नहीं दे रहा हूं, समझ गया, मैं रिपोर्ट उसको दे रहा हूं तो ये अपवर्ड कम्युनिकेशन हो गया। वो ऊपर से मुझे कुछ पूछ रहा है तो ये डाउनवर्ड कम्युनिकेशन हो गया। मैं और किसी डिपार्टमेंट से बात करने लगता हूं, तो भैया क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा क्या, डायगोनल कम्युनिकेशन। समझ गए, डायगोनल कम्युनिकेशन, यही तो पढ़े थे अभी। चलिए क्लियर हुआ। अब देख लेते हैं कम्युनिकेशन में कौन-कौन सी बाधाएं आती हैं, इसको देखेंगे कि कम्युनिकेशन में बाधाएं कौन-कौन सी आती हैं। तो डिफरेंट टाइप की बाधाएं आती हैं, ये थोड़ा देख लेते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, इस पर भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन-कौन सी बाधाएं आती हैं, समझ गए। तो उन बाधाओं के बारे में देख लेते हैं, ठीक है। चलो तो इससे पहले ये बाधाएं स्टार्ट करने से पहले एक और कुछ कंसेप्ट क्लियर कर लेते हैं। कुछ और चीजें थोड़ी बची हैं, हम उनको थोड़ा समझा देते हैं क्या क्या है। जैसे कुछ शब्द हैं, अब जैसे एक शब्द आता है पैरा लैंग्वेज। पैरा लैंग्वेज क्या होता है, पैरा लैंग्वेज क्या होता है, समझ गए, इसके बारे में देख लेते हैं। पैरा लैंग्वेज, तो पैरा लैंग्वेज ये होता है कि जो आप बोलते हो उसमें आपकी ट्यूनिंग क्या है, समझ गए, समझ गए, ट्यून क्या है, किस एम्पलीट्यूड से बोल रहे हो, एम्पलीट्यूड क्या है, समझ गए, इंटेंसिटी क्या है, समझ गए, तो उसको बोला जाता है इंटेंसिटी क्या है, पिच क्या है, कितनी पिच है, समझ गए। जब बात कुछ लोग बोलते हैं ना बहुत तेज बोलते हैं, चिल्ला के बोलते हैं, समझ गए, कुछ की बहुत कर्कश आवाज है, बहुत पतली आवाज है, तो उसका जो अध्ययन किया जाता है उसको पैरा लैंग्वेज बोलते हैं। ये शब्द भी कई बार पूछा गया है, तो पैरा लैंग्वेज आपको समझ में आ गया। प्रोक्सेमिक्स हमने आपको समझा ही दिया। प्रोक्सेमिक्स, प्रोक्सेमिक्स क्या है, ये नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है, इसको लिख लो, एक जगह नोट्स बना लो। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का पार्ट हमने आपको समझा दिया। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है कि जब स्थान को आप सजावट कर दो अच्छे से तो एक मैसेज इनडायरेक्टली चला जाता है कि भैया क्या चाहते हो। प्रोक्सेमिक्स हो गया। ऐसी एक शब्द और है कायने, वो चलो ठीक है आगे आएगा, हो जाएगा। तो ये दो शब्द थे वो हमने आपको कवर करा दिए। चलो अब हम देख लेते हैं संचार में बाधाएं कौन-कौन सी आती हैं। तो भैया देख लेते हैं। तो पहली बाधा जो किसी से आप कम्युनिकेशन करना चाहते हो तो लैंग्वेज बैरियर आता है कि भैया देखा एक पर्सन है, कोई तमिलनाडु का है और उसको आती है तमिल, और वो आ जाता है बिहार के रीजन में, और वहां पर भोजपुरी बोली जा रही है, समझ पाएगा? नहीं समझ पाएगा। क्यों नहीं समझ पाएगा? कि उसकी जो कम्युनिकेशन का जो मीडियम है वो भाई साहब तमिल है, लेकिन वहां लोग क्या बोल रहे हैं, वहां पर लोग भोजपुरी बोल रहे हैं। नहीं तो एक तो बाधा ये आती है कि लैंग्वेज का डिफरेंस होना, समझ गए, क्लियर है। तो ये और कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज भी यूज करना, ये भी दिक्कत बन सकता है कि चलो ठीक है कि आ, आपको हिंदी आती है, लेकिन योगेंद्र सर इतना ऐसा हिंदी बोल रहे हैं एकदम प्राचीन काल वाली कि समझ ही नहीं पा रहे हैं, समझ गए। हम ऐसे ऐसे शब्दों को यूज कर रहे हैं कि नहीं ये तो तुम्हारी परंपरा है, जिंदगी में सुदृढ़ रहना बहुत जरूरी है, जमहूरियत तभी बचेगी जब आप सही रहोगे। हम बोलो यार क्या बोल रहे हैं योगेंद्र सर, समझ गए।
क्लियर हुआ? तो हिंदी में भी ऐसे ऐसे शब्द हैं, तो सरल भाषा में बात करनी चाहिए। नॉन नेटिव स्पीकर्स, कोई पर्सन विदेशी है यहां आ गया, उसको समझ में दिक्कत हो सकती है, तो ये बाधा होती है। दूसरा क्या है, कल्चरल बैरियर हो सकता है। कल्चरल बैरियर तो का एग्जांपल हमने पहले ही समझा दिया कि सांस्कृतिक बाधाएं हो सकती हैं, समझ गए। अब मान लीजिए कोई पर्सन है एक्स वाई जेड और वो पर्सन जा रहा है मान लीजिए न्यूजीलैंड में घूमने, वहां पर कोई मेहमान मेहमान आता है तो भैया वहां पर क्या करते हैं, बंदूक निकाल के चलाने लगते हैं। अब उस बंदे को कल्चर ही नहीं पता, अब वहां घूमने का बंदूक निकाली तो डर जाएगा बेचारा, ये तो बंदूक निकाल के भाई साहब मारेगा क्या, लेकिन ये पता नहीं कोई मेहमान आ रहा है तो चलो ठीक है कारतूस एक फोड़ दें। तो कल्चर है उनकी, तो कल्चर का भी बाधाएं आ सकती हैं। डिफरेंट लोगों की डिफरेंट कल्चर है, उनका एक मीनिंग है, मैसेज होता है, उसको समझ में आना चाहिए। फिजिकल बैरियर्स हो सकते हैं। फिजिकल बैरियर्स क्या है कि बहुत ज्यादा डिस्टेंस है तो बात नहीं कर पा रहे हो, जहां बात कर रहे हो वहां पर बहुत ज्यादा नॉइज हो रहा है, शोर हो रहा है। मान लीजिए कि हम क्लास ले रहे होते ऑफलाइन और हम आपको पढ़ा रहे हैं और साइड में भाई साहब किसी की शादी हो रही है, ढोल मजीरा सब बज रहे हैं, तो आपके लिए डिस्टर्बेंस होता ना। हम जो आपको समझाना चाह रहे होते वो हो सकता है नहीं समझ पाओगे क्योंकि बीच में शोरगुल क्रिएट हो रहा है, तो ये दिक्कत हो सकती है। हो सकता है आपके कान भी खराब हो सकते हैं, तो ये भी दिक्कत हो सकती है सुनने में। तो फिजिकल बैरियर में ये आता है। तो फिजिकल बैरियर में पूछा भी जा सकता है कि क्या क्या आता है। तो फिजिकल बैरियर में नॉइज हो गया, आपकी कोई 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 आपकी दिक्कत है कानों में सुनने की, उसको उसको भी ले सकते हैं। तो ये सब चीजें आती हैं। क्लियर है? चलो आगे चलते हैं। साइकोलॉजिकल बैरियर्स लोग बना लेते हैं। साइकोलॉजिकल बैरियर्स क्या होते हैं? तो साइकोलॉजिकल बैरियर्स वो बैरियर्स होते हैं जिसमें पर्सन को क्या होता है, जिसमें पर्सन क्या करता है कि पहले ही से एक साइकोलॉजी बना लेता है, समझ गए कि नहीं ये पर्सन ऐसा है, वो पर्सन ऐसा है, ये लड़की है, लड़की ये नहीं कर पाएगी, समझ गए, या युगन सर हैं, ये तो बहुत गुस्सैल सर हैं, समझ गए, बहुत घमंडी सर हैं, ऐसा लोग बना लेते हैं ना, साइकोलॉजी बना लेना। तो क्या होता है, इमोशनल स्टेट ऐसा आप कर लेते हो कि इंटरप्रिटेशन ही गलत करते हो, प्रीजुडिस पहले से बना लेते हो, पहले से बायसेस क्रिएट कर लेते हो, पहले ही से परसेप्शन क्रिएट कर लेते हो, पहले ही से धारणा बना लेते हो, समझ गए, विश्वास की कमी है। तो ऐसी चीजें आपको लिए क्या है, तो जब आप, आप मान लीजिए आप मुझे ऐसा समझ लोगे कि यार ये बहुत खड़ूस इंसान है, तो आप जब मैं कुछ बात बोलना चाहूंगा तो आप, आप कितनी भी अच्छी बात बोलेंगे आपको समझ में नहीं आएगी, क्योंकि आपने पहले ही से कुछ ऐसा धारणा बना रखी है, तो जो मैं मैसेज देना चाहूंगा वो मैसेज आपके पास नहीं पहुंचेगा। क्लियर है मैं क्या बताना चाह रहा हूं? क्लियर हुआ? चलो आगे चलते हैं। अब देख लेते हैं परसेप्-, परसेप्चुअल बैरियर्स क्या है। परसेप्चुअल बैरियर्स सेम उस साइकोलॉजिकल बैरियर्स की तरह है कि आपने परसेप्शन बना लिए। जैसे आपने बना लिया कि स्टोरी टाइप होगा कि लड़की, लड़की पेड़ पर नहीं चढ़ सकती है, लेकिन क्यों नहीं चढ़ सकती है, आपने पहले ही से बना लिया। आप कोई मैसेज आपको देने आ जा रहा है कि वो लड़की पेड़ पर चढ़ गई, वो मैसेज देना चाह रहा है, लेकिन आप उसको समझ नहीं रहे हैं। क्यों नहीं समझ रहे कि आपने पहले ही से परसेप्शन बना रखा है, तो ये भी बैरियर हो सकता है। तो ये भी बहुत सिंपल है।
अब हम देख लेते हैं सेमेंटिक बैरियर्स क्या हो सकते हैं। कोई सिंबल्स में दिक्कत हो सकती है, जैसे मान लीजिए हमने लिखा राम, समझ गए, और राम में हमने क्या काम किया, ऐसे करके लिख दिया। अब हम राम लिखे थे लेकिन ए ऐसा बनाया जो रैम दिख रही, तो हम आप क्या पढ़ लोगे, रैम पढ़ लोगे। तो हमने क्या ये जो सिंबल है यहां पर सही से नहीं लिखा, तो सिंबल्स में दिक्कत हो सकती है, एम्बिगुटी हो सकती है लैंग्वेज में, समझ गए, लेक ऑफ क्लैरिटी हो सकती है, जो हमने लिखा है वो सही से नहीं लिखा है, तो सिमेंटिक बाधाएं हो सकती हैं, प्रतीक गलत हो सकते हैं, सिंबल्स गलत हो सकते हैं, राइटिंग खराब हो सकती है, ये सब बाधाएं आती हैं। ऑर्गेनाइजेशन बैरियर्स होते हैं, ऑर्गेनाइजेशन बैरियर्स, तो ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर्स क्या होते हैं, तो देखो ऑर्गेनाइजेशनल बैरियर्स ये होते हैं, अब तो कम होगा ये बैरियर्स, पहले बहुत ज्यादा होते थे। पहले लोग क्या समझते थे कि नहीं यार हम तो डीएम हैं तो हम क्यों ऐसी बात करना है, समझ गए। आपने देखा होगा ना पहले बहुत दिक्कत होती थी कि एक डीएम है और एक गरीब इंसान उससे बोलने नहीं जा पा रहा है बेचारा, तो ऑर्गेनाइजेशन लोगों को लगता था अरे यार वो तो डीएम है हम क्यों बात करें, तो लोग पहले ही से ये सोच लेते कि यार इस ऑर्गेनाइजेशन में बात करनी है तो डीएम से बात नहीं कर सकते। तो ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है कि कुछ ऐसी ऑर्गेनाइजेशनल बाधाएं आती हैं कि लोग बोलते हैं कि नहीं तुम बड़े मैनेजर से नहीं बात कर सकते हो या इससे बड़े मैनेजर से बात नहीं कर सकते हो, तो ऐसी बाधाएं आती हैं। तो हायरार्की जो होती है, हायरार्की समझ गए, ऑर्गेनाइजेशन में जो स्ट्रक्चर होता है ये भी कम्युनिकेशन में बाधा बनता है। अब एक गरीब इंसान है वो कुछ शिकायत करना चाह रहा है डीएम से, लेकिन ऐसी हायरार्की बना रखी है वो डीएम से मिल ही नहीं पाएगा, समझ गए। लेकिन अब धीरे धीरे क्या हो रहे हैं कि आजकल एडुकेट डीएम आ रहे हैं, सिस्टम चेंज हो रहा है, उन्हें पता है कि हमें समाज सेवा करनी है, बहुत अच्छे से डेवलपमेंट तभी होगा कि फील्ड वर्क करो, लोगों की बातें करो। तो अब तो हर कोई डीएम गांव में जाता है, बातें सुनता है। पहले क्या डीएम को भगवान मान लेते थे कि नहीं उससे तो कोई नहीं मिल सकता है, समझ गए, ऐसी चीजें। तो ये भी बाधाएं रहती, नौकरशाही प्रक्रियाएं ऐसी थी जिसमें कम्युनिकेशन में बाधाएं आती थी। अब देख लेते हैं टेक्नोलॉजिकल बैरियर्स हो सकते हैं कि मान लीजिए अब देखो हमारी जो वीडियो है, जो हमारी वीडियो है जो हम बना रहे हैं अभी, ये क्या है, यूट्यूब पर पड़ेगी। अब यूट्यूब पर आपका कुछ ऐसा कुछ हो जाए, यूट्यूब आपसे सही से नहीं चल रहा है, हो सकता है मेरी मेरी जो भाषा है वो समझ में ना आए, या मान लो मेरी वॉइस थोड़ी सही से समझ में नहीं आ रही होगी, या हो सकता है आ, आपका नेट स्लो हो, तो जो जो भी बाधाएं आती हैं वो टेक्निकल तकनीकी बाधाएं आ सकती हैं। तो issues with communication tools and technology, उनको क्या है, जब कम्युनिकेशन में जो टेक्नोलॉजी हमारी बाधा है वो परेशान करती है तो उसको टेक्निकल ग्लिचेस बोलते हैं, समझ गए, टेक्नो टेक्नोलॉजिकल बैरियर्स बोलते हैं, तकनीकी गड़बड़ियां बोलते हैं। तो ये भी बहुत सरल है। पर्सनल बैरियर्स भी हो सकते हैं। पर्सनल बैरियर्स क्या होते हैं? पर्सनल बैरियर्स क्या होते हैं कि जब पर्सन अपने लेवल से अपनी इश्यूज को किसी दूसरे पर्सन से कंपेयर करता है या उससे कोई लड़ाई चल रही है, झगड़ा चल रही है और सही से बात नहीं किया। जैसे मान लीजिए कोई इंसान है, मेरी उससे लड़ाई चल रही है और मैं उसके पास मैसेज देने जा रहा हूं, मेरी बात सुनेगा लग रहा नहीं, बोलेगा अरे उससे तो मेरी लड़ाई, हम उसकी एक नहीं सुनेंगे। आपने गांव में ऐसा बहुत देखा होगा, हम तो गांव में देखते थे कि जब जो लड़ाई हो जाए वो पर्सन कितना भी उससे कुछ बोलने जाए उसकी बात ही नहीं सुनेगा, चाहे वो उसके सामने भजन गाने लगे, चाहे उसके लिए गुणगान गाने लगे, लेकिन नहीं सुनेगा। तो भाई साहब पर्सनल बैरियर्स भी होते हैं कि ईगो हो सकता है पर्सन में, डिफेंसिवनेस हो सकती है, रक्षात्मकता हो सकती है, लेक ऑफ इंटरेस्ट हो सकता है टॉपिक में, पुअर लिसनिंग स्किल हो सकती है कि वो ध्यान से सुनने की उसकी आदत ही नहीं है, तो पर्सनल बैरियर्स हो सकते हैं, तो कम्युनिकेशन में भाई सब दिक्कत होगी। अब कोई पर्सन है, मान लो मेरी क्लास देख रहा है और उसका क्या है, lack of listening, poor listening skill है उसकी, कि वो सुन, सुनता ही नहीं है ध्यान से, तो उसको चीजें समझ में आएंगी नहीं आएंगी, तो ये दिक्कत आ सकती है। तो बहुत सी दिक्कतें हैं। अब देख लेते हैं इंटरपर्सनल बैरियर्स क्या होते हैं। तो इंटरपर्सनल बैरियर्स क्या होते हैं कि जब रिलेशनशिप कंफ्लिक्ट होते हैं तब कम्युनिकेशन नहीं हो पाती है। अब मान लीजिए दो पर्सन में शादी हुई है, समझ गए, ये मेल है और ये फीमेल है, अब इनमें आपस में लड़ाई चल रही है, तो भैया कैसे इनमें इसमें कम्युनिकेशन हो पाएगी, क्योंकि ये इंटरपर्सनल इनकी जो स्किल है, ये जो रिलेशन है वो वही खराब है, समझ गए, तो दिक्कत हो सकता है, तो ये भी दिक्कत होती है, तो ये भी बाधाएं होती हैं। जेंडर बैरियर्स होते हैं कि कोई पर्सन ये समझ लेता है कि लड़कियां ये नहीं कर पाएंगे, लड़कियां खराब होती हैं। अब मान लीजिए एक लड़का है और उसने यही समझ लगा है कि लड़की तो हमेशा यार रोने का बहाना करती है, वो सच में रोती नहीं है, बस बहाना मारती है रोने का, और उस उसका ऐसा परसेप्शन है जेंडर के प्रति, ठीक है। और वो क्या करता है, वो बस में बैठा है और कोई सच में एक लड़की आ रही रोते हुए कि भैया मुझे ये दिक्कत है या मेरा पर्स चोरी हो गया, मुझे दस रुपए दे दो, मुझे वहां जाना है, किराए नहीं है। अब वो पर्सन क्या सोचेगा, अरे यार ये तो लड़की है, इनका रोने का काम है। अब वो बहुत सिंपल मैसेज भेजना चाह रही है कि मेरा पर्स चोरी हो गया है, मेरे दस रुपए निकल गए हैं, मुझे दस रुपए दे दो भैया। लेकिन वो वो मैसेज उसको सिंपल मैसेज नहीं समझ में आ रहा उस पर्सन को। रीजन क्या है कि उसने पहले ही से जेंडर बैरियर बना रखा है, मतलब उसने पहले ही से सोच रखा है कि लड़कियों का जो एटीट्यूड है वो रोने वाला है, समझ गए। या जो जैसा माना जाता है कि लड़का हमेशा गुस्सा में रहता है, लड़की हमेशा रोने जैसे एटीट्यूड में रहती है, तो ऐसे परसेप्शन। तो differences in communication styles between genders, समझ गए, इसको स्टीरियोटाइप्स लोग बना लेते हैं। इन सभी को क्या करते हैं, ये भी हमारी कम्युनिकेशन में बाधा बन जाती है कि जो हम मैसेज भेजना चाह रहे हैं वो मैसेज नहीं भेज पाते हैं। जैसे उस लड़की को मैसेज क्या भेजना था कि भैया हमारा पर्स चोरी हो गया, मुझे दस रुपए दे दो, लेकिन उस मैसेज को उस पर्सन तक नहीं भेज पा रहे। रीजन क्या है कि उसने पहले ही से एक बैरियर क्रिएट कर रखा है। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। अब हम देख लेते हैं ओवरकमिंग बैरियर्स। तो बैरियर्स को कैसे खत्म किया जाए, कि जो समस्याएं इतनी हैं इनको कैसे खत्म किया जाए। तो ये भी कभी-कभी बहुत इस पर भी क्वेश्चन बनता है। एक बार आपने सही से कंसेप्ट क्लियर कर लिया ना, तो 18 क्वेश्चन आते हैं तीनों टॉपिक से, कम्युनिकेशन से, इंटरपर्सनल स्किल से और डिसीजन मेकिंग से। और 18 में से आप कम से कम 15 सही कर सकते हो, और 15 क्वेश्चन बहुत होते हैं मालिक।
समझ गए? तो ये इसी तीन घंटे से अठारह क्वेश्चन सही हो जाएंगे आपके प्रीलिम्स में, बस है सही से समझ लो। तो चलो देखते हैं ओवरकमिंग बैरियर्स, बैरियर्स कैसे कम होंगे। तो भैया पहली बात तो कि एक्टिव लिसनिंग करना स्टार्ट कर दो। एक्टिव लिसनिंग क्या होता है? सक्रिय सुनना, कि किसी से बात कर रहे हो तो पूरा ध्यान दे के उसकी बात को सुनो, तभी आप, आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होगी। कम्युनिकेशन स्किल का मतलब यह नहीं है कि बोले जाओ बोले जाओ भाषण दिए जा रहे हो। कम्युनिकेशन स्किल का मतलब यह है कि सामने वाला बोल रहा है, आप उसको कितने ध्यान से सुन रहे हो। तो सुनना भी कम्युनिकेशन का एक पार्ट है। लेकिन लोगों का इल्यूजन क्या होता है, लोगों का, लोग पता नहीं पढ़ाई नहीं करते हैं, इतना डीप में कंसेप्ट समझते ही नहीं है। उनको ये लगता है कि कम्युनिकेशन का मतलब होता है भाषण सुनाना। नहीं, कम्युनिकेशन स्किल का मतलब होता है बोलना भी और ध्यान से सुनना भी। आप ध्यान से नहीं सुनते तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल खराब है। तो इसलिए क्या है, एक्टिव लिसनिंग करना भी जरूरी है। दूसरा क्या, आप जो बोल रहे हो वो अभिव्यक्ति में स्पष्टता होनी चाहिए। जो भी बोल रहे हो क्लैरिटी होनी चाहिए, क्लैरिटी इन एक्सप्रेशन होना चाहिए। जो भी आपने बात की है उसकी प्रतिक्रिया दो, उसको फीडबैक दो, तभी सामने वाले को समझ में आएगा कि हाँ मुझे क्या समझ में आया। अब एक लड़की थी जो बस में पैसा मांग रही थी रो रो के, उसको प्रतिक्रिया दे देता कि बहन हम आपको पैसा तो दे देता, लेकिन हमारे साथ ऐसा हुआ है कि लोग बहाने मारते हैं, तो उसको एक मैसेज समझ में आ जाता कि ये पर्सन क्यों मना कर रहा है, समझे। फिर वो और रीजन देती तो हो सकता था मैसेज सही से पहुंच जाता, वो दस रुपए दे देता। लेकिन होता क्या है, लोग फीडबैक ही नहीं देते हैं। फिर क्या होता है, सांस्कृतिक संवेदनशीलता भी पता होना चाहिए, डिफरेंट कल्चर जो होती है उनके बारे में नॉलेज रखना भी जरूरी है। क्लियर है? नई नॉलेज रखोगे तो कैसे पता चलेगा? तो कल्चरल सेंसिटिव, सेंसिटिविटी भी रखना बहुत जरूरी है, तभी हमारी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होगी। न तो किसी कल्चर के बारे में नहीं जानते हैं, हम गए भाई साहब न्यूजीलैंड में घूमने और देखा वहां बेचारा स्वागत किया जा रहा है डिफरेंट तरीके से, और आपने देखा कि ये मारने आ रहे हैं और भाग गए आप। लोग सोचेंगे यार ये तो मूर्ख है। क्लियर है? तो ये भी पता होना चाहिए। इमोशनल इंटेलिजेंस आपका अच्छे से होना चाहिए। आप इमोशनल जो भावात्मक बुद्धिमत्ता है, ये होता क्या है? इमोशंस को समझना, समझ गए? इमोशंस को समझना, दूसरे के इमोशंस को समझना, अपने इमोशंस को समझना। जब आपके अंदर इमोशनल इंटेलिजेंस होगा तो सामने वाले को समझोगे, वो क्या बोल रहा है उसको समझोगे, उसकी बातें क्या है उसको समझोगे, समझ गए? तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होगी। यूज ऑफ टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी को सही से यूज करो। कोई चीज नहीं समझ में आती उसका ट्रांसलेशन कर लो, समझ गए? आप मान लीजिए मैं आपको कुछ इंग्लिश में पढ़ा रहा हूं, आपको नहीं समझ में आई, या मान लीजिए जो हिंदी में मैंने ट्रांसलेशन कर रखा है इसमें बहुत सी मिस्टेक हो सकती है, तो इसको क्या और अच्छे से कैसे जो हम बताना चाह रहे हैं उसको और कैसे अच्छे से समझ सकते हो कि भैया ट्रांसलेशन करके गूगल पर आप देख सकते हो कि यूज ऑफ टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी का यूज करके आप समझ सकते हो। तो यह कम्युनिकेशन हमारी सही हो जाए। तो कम्युनिकेशन को कैसे, जो बैरियर्स हैं उसको कैसे सही कर सकते हो, ये इंसान समझा रहा है भाई साहब कि जो कांस्टेंट इमोशंस, इमोशंस को मैनेज करो, समझ गए? इमोशंस जरूरी नहीं कि हमेशा सही रहते हैं।
नॉन वर्बल जो संकेत होते हैं उनको ध्यान दो। अब मान लीजिए कोई लड़की आपके सामने आती है, कोई लड़का आपके सामने आता है और वो भाई साहब हंसते हुए आ रहा है कि हाँ मैं बहुत खुश हूं, लेकिन उसके आंसू टपक रहे हैं। आपने केवल शब्दों पर ध्यान दिया तो तो आपको केवल आप, आपको मैसेज ये मिलेगा बहुत खुश हो, वो इंसान बहुत खुश है। लेकिन जब आपने उसके आंसू देखा तो आपको एक मैसेज जाएगा कि ये बोल तो रहा है मैं बहुत खुश हूं, लेकिन फिर ये आंसू क्यों निकल रहा है? तो आंसू जो निकले हैं वो नॉन वर्बल मैसेज है। तो आप उससे प्रेम से पूछोगे कि नहीं भैया आप खुश नहीं हो, कुछ और है, आप आप बात बताओ क्या है। तब वो सच में जो रियल मैसेज है, अंदर का मैसेज, वो मैसेज बताएगा। तो आपको क्या करना है, नॉन वर्बल क्यूज भी देखो, मतलब जो फेस का एक्सप्रेशन क्या है, उसका पोस्चर क्या है, उसका गेस्चर क्या है, समझ गए, उसके एक्सप्रेशन क्या है, फेशियल एक्सप्रेशन क्या है, तब भी आप सही से देखोगे तो आपको आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी हो जाएगी। प्रतिक्रिया जरूर दो, फीडबैक जरूर दो, सिंपल लैंग्वेज रखो और अच्छे से सुनना, लिसन एक्टिवली। तो जो हमने पहले चीजें समझाई उन्हीं बातों को यहां से अच्छे से समरी कर दिया गया है, तो इंग्लिश वाले लोग यहां से पढ़ सकते हैं इसको, समझ गए। तो हम एक एक टॉपिक को अच्छे से क्लियर करेंगे। एक्टिव लिसनिंग का क्या मतलब होता है तो देख लेते हैं। तो एक्टिव लिसनिंग क्या होती है? एक्टिव लिसनिंग कुछ नहीं होती है, किसी चीज को ध्यान से सुनना, समझ गए। पहले ही हमने अच्छे से बता दिया है, किसी चीज को पूरे ध्यान से सुनना एक्टिव लिसनिंग कहलाता है। और ये बहुत पॉजिटिव चीज है और ये इस पर कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि कम्युनिकेशन आपको अच्छी करनी है तो आपको क्या करना है, एक्टिव लिसनिंग, सक्रिय सुनना आपको करना पड़ेगा, समझ गए। और क्या करना है, चौकस उपस्थिति रहना है, अशाब्दिक संकेत को देखना है, समझ गए। सारांश जो आपने बातें की हैं उसकी सही से उसको मैसेज दो, समझ गए। सिंपैथी अपनी रखो, धैर्य से बातें सुनो, अच्छे से क्वेश्चन पूछो जो समझ में नहीं आया है, भावनाओं को समझो। ये सब आप अच्छे से कर लोगे तो आपको क्या हो जाएगा, सक्रिय सुनना आप कहलाओगे, सक्रिय सुनना आप कहलाओगे। मतलब क्या है, एक्टिव लिसनिंग आपकी अच्छी होगी। एक्टिव लिसनिंग तब मानी जाती है जब इतनी चीजें आप कर रहे हो। एक्टिव लिसनिंग तब मानी जाती है जब पेशेंस पेशेंस के साथ आप सुन रहे हो, समझ गए, फीडबैक दे रहे हो, एम्पैथी के साथ सुन रहे हो, जजमेंट नहीं कर रहे हो, अवॉइडिंग जजमेंट। उसने कुछ बोला पहले ही उसने आ, आपने जजमेंट कर लिया। कोई लड़की बोलने से पहले ही लड़का ये बोल ले कि अरे ये तो लड़की है, क्या ही क्या ही हमें पढ़ाएगी, तो आपने पहले ही जजमेंट जजमेंटल हो गए, समझ गए। तो इससे क्या हो जाएगा, कम्युनिकेशन खराब हो जाएगा, वो कुछ समझाना भी चाहेगी तो भी नहीं समझ पाओगे, समझ गए। तो ये चीजें आपको पता होना चाहिए। interpersonal skills देख लेते हैं। इस तरीके से हमने एक टॉपिक खत्म कर दिया, क्या पता है, कम्युनिकेशन। तो भाई साहब ताली बजा लो, अच्छा लगा अभी तक तो कमेंट कर दो कि सर हमारा कम्युनिकेशन पार्ट बहुत अच्छे से समझ में आ गया। अब हम नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं। नेक्स्ट टॉपिक क्या है, वो है इंटरपर्सनल स्किल। तो इंटरपर्सनल स्किल जिंदगी में बहुत जरूरी है। क्यों जरूरी है? टीम को तभी मैनेज कर पाओगे जब आपकी इंटरपर्सनल स्किल अच्छी है। टीम से तभी काम करवा पाओगे जब आपकी इंटरपर्सनल स्किल अच्छी है। समझ गए? टीम को तभी मोटिवेट कर पाओगे जब आपकी इंटरपर्सनल स्किल अच्छी है। तो एक ऑफिसर के पास इंटरपर्सनल स्किल होना बहुत जरूरी है। नहीं होगा तो भाई साहब ऐसा अधिकारी बन जाएगा उसे कोई नहीं जानेगा। लोग बाद में सामने आपके आपके स्टेटस के कारण तो आपको रेस्पेक्ट दे देंगे, बाद में बोलेंगे तो उल्लू आईपीएस है, ये तो उल्लू डीएम है, ऐसी बातें बोलते हैं। समझ गए? तो देख लेते हैं पारस्परिक कौशल क्या है, या इसको अंतर्वैयक्तिक स्किल भी बोलते हैं। तो ट्रांसलेशन हिंदी का देख लेना, तो वो बहुत कठिन शब्द कठिन शब्द है, इसलिए हमने उसको नहीं लिखा यहां पर। तो जिसे लोगों या नरम कौशल के रूप में भी जाना जाता है, नरम इसका ट्रांसलेशन नहीं होगा, सॉफ्ट स्किल को आप देख लेना, ठीक है, के साथ प्रभावी संचार बातचीत के लिए आवश्यक है। यह कौशल जीवन के विभिन्न पहलुओं में महत्वपूर्ण है, जिनमें व्यक्तिगत संबंध कैसे सही रहते हैं। तो इंटरपर्सनल स्किल आपकी अच्छी होगी तो लोगों से संबंध अच्छे होंगे, आपका आप जहां जॉब कर रहे हो वहां पर आपकी ग्रोथ अच्छी होगी, सामाजिक वातावरण में कैसे बात करनी है, ये सब चीजें सीख जाओगे। तो देख लेते हैं। तो पहली चीज क्या है, इंटरपर्सनल स्किल में आप क्या सीखते हो, लोगों से रिलेशनशिप बनाना सीखते हो। समझ गए? जो भी आपकी टीम है उससे ट्रस्ट आपका जनरेट होता है, समझ गए, उनसे कनेक्शंस आपके अच्छे होते हैं, आपका नेटवर्क क्रिएट होता है। तो संबंधों का निर्माण तभी कर पाओगे जब आपका इंटरपर्सनल स्किल अच्छा है, पारस्परिक कौशल आपका अच्छा है, तभी आप क्या कर पाओगे, तभी आप अच्छे से संबंध बना पाओगे, ठीक है। कंफ्लिक्ट रिजोल्यूशन, आप मान लीजिए एक टीम है और वो टीम में लड़ाई हो गई, आपस में लोग लड़ लिए, तो उनकी लड़ाई को तभी सॉल्व कर पाओगे जब आपके पास इंटरपर्सनल स्किल है। तो इंटरपर्सनल स्किल से कई काम होते हैं, टीम को मैनेज कर पाते हो, उनके उनके कंफ्लिक्ट को मैनेज कर पाते हो, लोगों से रिलेशनशिप बना पाते हो, समझ गए। तो जब आपके अंदर ये स्किल है तो उनके कंफ्लिक्ट का रीजन पता कर लोगे, फिर अच्छे से उनकी बात को सुनोगे, फिर अच्छे से उनको सॉल्यूशन दे दोगे। इस तरीके से आप एसडीएम हो और आपके अंदर तीन चार बीडीओ काम करते हैं, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर काम करते हैं, अब वो आपस में लड़ाई करने लगे तो आप तभी सॉल्व कर पाओ जब आपके अंदर इंटरपर्सनल स्किल है। इंटरपर्सनल स्किल का मतलब दिख रहा है इंटरपर्सनल, एक पर्सन से आप उसको सही से समझो, इंटरपर्सनल पारस्परिक कौशल, समझ गए, उसकी बात को सुनोगे, उसकी बात को, तब आपको समझ में आई दिक्कत क्या, फिर आप अच्छे से समझाओगे, फिर आपकी लीडरशिप मायने रखेगी। इसलिए इंटरपर्सनल स्किल हर इंसान की सही होनी चाहिए। टीम वर्क तभी करवा पाओगे जब आपकी इंटरपर्सनल स्किल अच्छी होगी, ना तो टीम आपकी काम ही नहीं करेगी, समझ गए, ये स्किल नहीं होगी तो।
आप असर, असर्टिवनेस आपके अंदर बहुत अच्छी होगी। जब आपके अंदर इंटरपर्सनल स्किल होगी तो कोई भी समस्या होगी तो तुरंत उसका सॉल्यूशन निकाल लोगे, तुरंत आप उसको इनिशिएटिव लेने के लिए तैयार रहोगे, तुरंत आगे कोई भी नया काम आएगा उसको तुरंत हैंडल कर लोगे, चलो ठीक है हम ये काम कर लेंगे। क्लियर आप, आपको समझ में आई? ऐसे आपको पता होना चाहिए। तो मुखरता आपके अंदर होती है, तुरंत आप इनिशिएटिव लेने के लिए तैयार रहोगे चीजों को। कल्चरल सेंसिटिविटी आपके पास होगी, सांस्कृतिक संवेदनशीलता। जब आपकी इंटरपर्सनल स्किल अच्छी होगी तो दूसरे की कल्चर को आप तुरंत समझ जाओगे। नहीं इंटरपर्सनल स्किल अच्छी होगी तो समझ ही नहीं पाओगे, तो बस ऐसे ही भाई साहब परेशान से रहोगे और कुछ भी बोलोगे। क्लियर है? ये भी आपको समझ में आना चाहिए, लिख लीजिए आप इसको। क्लियर है? बताइए, जो भी क्लियर नहीं होता है कमेंट कर देना एक बार, ठीक है। कोई दिक्कत होता है तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो, Yogendra sir, Yogendra sir PW family, इसको आप कर लोगे ज्वाइन, वहां पर पीडीएफ डाल दी जाएगी और आप मुझे पर्सनली मैसेज भेज सकते हो यहाँ पर, ठीक है। लेकिन देखो हम, अब जरूरी नहीं कि मैं आपको रिप्लाई दूं, थोड़ा बिजी रहता हूं, लेकिन आपका जब टाइम मिलेगा आपको जरूर रिप्लाई दे दूं, ठीक है। इसको आप कर सकते हो। अब हम देख लेते हैं नेगोशिएशन स्किल। नेगोशिएशन स्किल एक ऑफिसर के पास क्यों होनी चाहिए? अब मान लीजिए आपको एसडीएम बना दिया जाता है एक ब्लॉक का, और वहां पर बहुत से भाई साहब बड़ी बड़ी कंपनी है, तो उन कंपनी से सीएसआर तभी आप पैसा इकट्ठा कर पाओगे। क्या होता है ये सेंटर सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी वाला पैसा तभी इकट्ठा कर पाओगे जब उस कंपनी के ओनर को कन्विंस कर पाओगे, सर आप पैसा दे दो, यहां गरीब बच्चों का भला हो जाएगा। दूसरे डिपार्टमेंट से तभी पैसा निकाल निकलवा पाओगे जब आपके अंदर क्या होगा, जब आपके अंदर क्या होगा भाई साहब, नेगोशिएशन स्किल अच्छी होंगी। आप लोगों से तभी काम करवा पाओगे जब आपकी नेगोशिएशन स्किल अच्छी होंगी, और ये स्किल तब अच्छी होगी जब आपकी इंटरपर्सनल स्किल अच्छी होगी। तो इंटरपर्सनल स्किल एक ऐसा शब्द है जिसके अंदर कई क्वालिटीज आती हैं। आपकी इंटरपर्सनल स्किल अच्छी है मतलब आपके पारस्परिक कौशल अच्छा है, तो आप टीम से भी काम करवा लोगे, आप लोगों से बातचीत भी कर लोगे, आप लोगों से काम भी करवा लोगे, आप लोगों की लड़ाई को भी मैनेज कर लोगे, आप लोगों को मोटिवेट भी कर लोगे, हर काम कर लोगे। मेरी बात समझ गए? तो बस इतना ही आप समझ जाओ तो अच्छे से लोगों की लड़ाई को अच्छे से मैनेज कर लो, कंफ्लिक्ट मैनेजमेंट अच्छे से हो जाएगा, टाइम को बहुत अच्छे से मैनेज कर लोगे। जब आपका इंटरपर्सनल स्किल अच्छा होगा तो मतलब आपकी बीबी से भी संबंध अच्छे होंगे, बच्चों से भी संबंध अच्छे होंगे, आपकी टीम से भी बहुत अच्छे संबंध होंगे, तो आप सबको अच्छे से टाइम दोगे। और जब आपकी इंटरपर्सनल स्किल खराब होगी तो बीबी से लड़ाई हो सकती है, तो आप चाहोगे अरे यार घर नहीं जाते हैं, टाइम ही नहीं दोगे, फिर आप ऑफिस में ही पड़े हो, या बच्चों से लड़ाई हो गई तो बच्चे आपको टाइम नहीं दे रहे हैं। तो इंटरपर्सनल स्किल इतना जरूरी है ना आपकी लाइफ के लिए। केवल यही नहीं कि आपको जॉब में ही, आपकी जिंदगी को कैसे जीना है, कैसे एक सही जिंदगी पीसफुल। आपने देखा कुछ लोग पढ़े लिखे नहीं रहते, उनकी जिंदगी बहुत अच्छी चलती है, मतलब उनको इंटरपर्सनल स्किल अच्छे से आती है। तो ये आपको समझ में आना चाहिए। टाइम मैनेजमेंट ही, आपका नेतृत्व कौशल भी बढ़ेगा, लीडरशिप स्किल बढ़ता है आपके अंदर, क्या है, इंटरपर्सनल स्किल अच्छी है तो ठीक है। और क्या होगा, आपका भावात्मक बुद्धिमत्ता भी अच्छी होगी, इमोशनल इंटेलिजेंस, आप इमोशंस को सही से मैनेज कर पाओगे। अब आपके इंटरपर्सनल स्किल आपके आपकी टीम से अच्छी है, आप में ऑफिस के लोगों से अच्छी है, आपका जो मैनेजर है उससे अच्छी है। अब आपकी बीबी बोले कि अरे सुनो ना, ऑफिस की जो चेयर है ना वो बहुत अच्छी लगती है, उठा लाओ ना। आपका बोलोगे कि हाँ, पहले सोचोगे कि हाँ यार वहां कोई देखता तो है नहीं, मेरी तो चेयर है, चलो वहां दूसरी ऑफिस के पैसे से मंगा लेंगे, चलो उठा लाते हैं। लेकिन आपके अंदर इंटरपर्सनल स्किल है ना, इमोशनल इंटेलिजेंस है ना, दिमाग लगाओगे यार यार बीबी की इच्छा है चेयर उठाना, कितनी छोटी सोच है, तो उसको समझा दोगे कि अरे यार क्या आप सोच रही हो, बड़ा सोचो, इससे एक पता चल जाएगा तुम्हारी भी इमेज खराब होगी, हमारी भी इमेज खराब होगी, मंगा लेंगे पैसे से, ईमानदारी की लाइफ जियो, कितना अच्छा है, समझ गए, सिर उठा के जियो। तो आप उसको समझा दोगे, मतलब आपने इमोशंस को सही से समझा उसके, ऐसा नहीं कि उस पर गुस्सा होगा, थप्पड़ मारा, उसने बोला अरे ठीक है, थॉट आ जाता है, इंसान है, नेगेटिव थॉट भी आता है, उसको अच्छे से समझा दो कि हाँ भैया ऐसी बात है, प्रिय प्रिय पत्नी साहिबा, ऐसा नहीं है आप जो सोच रही हैं ठीक है, कभी-कभी नेगेटिव आता है थॉट, लेकिन वो गलत है। क्यों गलत है? तो आपने क्या किया, उसके इमोशंस को समझा, अच्छे से हैंडल किया और अच्छे से आंसर दिया। तब दे पाए जब आप आपके अंदर इंटरपर्सनल स्किल थी, तभी इमोशंस को मैनेज कर पाए ना। तो इंटरपर्सनल स्किल नहीं अच्छी होती कि अरे यार बीबी ने बोला है, बीबी तो भगवान है हमारे लिए, सब कुछ वही है, समझ गए। वो गाना एक दो और सुन लिए, गाना चला दिए भाई साहब, समझ गए, तुम ही मेरा संसार हो। ये संसार में तो भाई साहब ये टेबल भी आती है, चलो टेबल ही, चेयर मोला है, चेयर का तुम ताजमहल बताओ, हम ताजमहल तोड़ के लेके आ जाए, समझ गए। तो इमोशनल इंटेलिजेंस होना बहुत जरूरी है, तो तभी मैनेज कर पाओगे। क्लियर है? चलो, तो इस तरीके से हमने क्या क्या बता दिया, हमने इंटरपर्सनल स्किल भी खत्म कर दिया, दो टॉपिक खत्म कर दिए थ्योरी बास। अब बचे हैं, अब हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक जो है वो है डिसीजन मेकिंग स्किल। ये भी बहुत छोटा टॉपिक है, इसको भी हम समझाते हैं। इस तरीके से आपकी थ्योरी कंप्लीट हो जाएगी, फिर हम आपको क्वेश्चंस करा देंगे। क्वेश्चंस, कुछ क्वेश्चंस हैं उनको कर लेना, आपका सब कुछ हो जाएगा। जो पर्सन थ्योरी भी समझ जाएगा, क्वेश्चन जाएगा, उसके सॉल्यूशन पड़ेगा, उनके एक्सप्लेनेशन पड़ेगा, मैं गारंटेड बता रहा हूं उसको सब समझ में आएगा। दस साल का उसने पेपर लगा लिया ना, तो उसका csat नहीं रोकने वाला, फिर कभी नहीं रुकेगा, ये गारंटेड है। आप बोलोगे कि हाँ मैसेज करो योन सर आप बहुत सही बोले थे, ठीक है। तो चलो करते हैं निर्णय लेने का कौशल क्या है। तो पहली बात है कि डिसीजन मेकिंग स्किल होती क्या है, निर्णय लेने का कौशल क्या है। तो भैया देखो सिंपलेस्ट क्या है, आपने देखा होगा कोई भी पर्सन है जिंदगी में आपको निर्णय हर जगह लेने पड़ते हैं।
आप जब तैयारी करने आए होगे तो आपने ये सोचा होगा तैयारी करें या ना करें। आपको हर जगह हर दिन आपको डिसीजन लेने पड़ते हैं। जब आप सुबह छह बजे सो रहे होते हैं तो आपको डिसीजन लेना पड़ता है कि यार जगें कि नहीं, बेड को छोड़े कि नहीं। तो आपके अंदर एकदम कंफ्लिक्ट क्रिएट हो, क्रिएट होता हो कि नहीं यार अभी तो अभी तो सो छह ही बजा है, चलो सो लेते हैं। फिर आपको एक मैसेज आता है कि नहीं यार एग्जाम होने वाला है दिसंबर में, अब नहीं सोएंगे। फिर आप डिसीजन लेते हो कि नहीं अभी हम उठेंगे तो फिर एग्जाम हमारा खराब हो जाएगा, तो आप डिसीजन लेते हो ना। तो जिंदगी में हर बार डिसीजन लेना पड़ता है। डिसीजन क्या होता है? डिसीजन आपके सामने कई चॉइस दिखती हैं। डिसीजन होता क्या है कि आपके पास चॉइस दिखती हैं। चॉइस वन समझ गए, चॉइस टू समझ गए, चॉइस वन, चॉइस टू और चॉइस थ्री। अब आप देखते हो जो आपके लिए अच्छा होता है उसको चुन लेते हो। जैसे हमने देखा आप सुबह जगे, सुबह आपके पास ये चॉइस है कि आप पड़े रहो दस बजे तक सोते रहो, या सुबह ये चॉइस है कि आप जाग जाओ। तो आपके लिए अच्छी चॉइस क्या है उसको आप चुनते हो, समझ गए। तो डिसीजन क्या है, पर्सन हमेशा डिसीजन लेता रहता है। तो डिसीजन में क्या होता है, डिसीजन मेकिंग क्या करता है, उसमें चूज करना पड़ता है सिचुएशंस को। जो भी प्रॉब्लम होती है उसमें से ऑप्शंस दिखते हैं और उन ऑप्शंस में से आपको एक ऑप्शन चुनना रहता है। ये आपको समझ में आना चाहिए। तो कभी-कभी यही क्वेश्चन आ जाता है कि डिसीजन मेकिंग क्या है, तो बताएगा। तो डिसीजन मेकिंग कुछ नहीं है, जब आपके पास जो चॉइस दिख रही है उसमें से एक चॉइस को चुनना ही डिसीजन मेकिंग है, समझ गए। जैसे आपने कोचिंग करने के लिए डिसीजन लिया तो आपके दिमाग में आया है कि एक्स कोचिंग, वाई कोचिंग या जेड कोचिंग या पीडब्ल्यू। फिर आपने देखा चलो पीडब्ल्यू में सस्ता कोर्स भी है और अच्छा भी पढ़ाते हैं, चलो ले लेते हैं, तो आपने डिसीजन लिया ना। तो ऐसे होता है। तो निर्णय या तो एक सहज या तर्क संगत प्रक्रिया है या दोनों के संयोजन के साथ किया। तो डिसीजन जो लिया जाता है या तो वो भाई साहब तुक्का मार के लो या रीजन के साथ लो, समझ गए। कुछ लोग ऐसे ही ले लेते कि चलो ठीक है ये सही होगा ले लेंगे। तो डिसीजन लेना के कई तरीके हैं। तो डिसीजन मेकिंग देखो, अब अब डिसीजन मेकिंग के लिए कौन कौन सी स्किल्स होनी चाहिए। एक अच्छा इंसान वही डिसीजन ले पाएगा, सही डिसीजन वही ले पाएगा जब वो चीजों को सही से सुनेगा। पहली बात एक्टिव लिसनिंग उसके पास होगी। जो पर्सन किसी को सुन नहीं सकता है अच्छे से, वो पर्सन भाई साहब डिसीजन नहीं ले सकता अच्छा, समझ गए, क्लियर है। चाहे कहीं उसकी इंटरपर्सनल स्किल नहीं होगी, ये तो भैया सबसे बड़ी चीज है। ये तो एक तरीके का भाई इंसान की जिंदगी में समझ गए बहुत इंपॉर्टेंट है। हमने अभी आपको पिछली क्लास में समझाया कि इंटरपर्सनल स्किल क्यों जरूरी है। इंटरपर्सनल स्किल जरूरी है तभी आप अच्छे डिसीजन ले पाओगे, समझ गए। आपने वहां पर डिसीजन लिया कि हम बीबी को चेयर नहीं देंगे, क्यों डिसीजन ले पाए? अच्छा चेयर नहीं देंगे, समझ गए, सही डिसीजन है, एथिक्स के अकॉर्डिंग है, समझ गए, इसलिए ले पाए, आपके अंदर इंटरपर्सनल स्किल अच्छी थी।
तभी डिसीजन आप अच्छा ले पाओगे, कोलैबोरेशन करोगे कि मान लीजिए आप कोई कोचिंग खोल रहे हो तो कोचिंग तभी आप चला पाओगे जब जो और लोग इस सेक्टर में काम कर रहे हैं उनसे बात करो, लोगों से कम्युनिकेशन अच्छे से करो, बात करो, आपके पास लॉजिक होना चाहिए, यानी कि इमोशंस में काम कर रहे हो, आपके अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग एटीट्यूड होना चाहिए, समस्या को हल करने का एटीट्यूड होना चाहिए, आपके अंदर क्रिटिकल थिंकिंग होनी चाहिए, मतलब क्या है कि कोई चीज सोच रहा है तो नए नए तरीके से सोच रहे हो तो और अच्छा डिसीजन ले सकते हो, आपके अंदर टाइम मैनेजमेंट होना चाहिए, ये चीजें आपके अंदर होंगी तो एक अच्छा डिसीजन आप ले सकते हो। क्लियर है? तो चलो देख लेते हैं और क्या क्या है। तो निर्णय लेने में आवश्यक कौशल क्या क्या होते हैं? सक्रिय सुनना, पारस्परिक कौशल, सहयोग, सूचना, तर्कशास्त्र, आ, समा, आ, समस्या का समाधान, आलोचनात्मक सोच होनी चाहिए, समय प्रबंधन होना चाहिए, पहले ही समझा दिया है। अब decision making is inevitable for a person enjoying a certain degree of authority. A good leader is able to take a firm decision on the spur of the moment. एक अच्छा कोई भी लीडर वो होता है जो डिसीजन को बहुत जल्दी ले, समझ गए? और जो अच्छे नेता होते हैं उनको डिसीजन बहुत जल्दी लिया जाता है और उनको डिसीजन लेने पड़ते हैं। एक अच्छा ऑफिसर भी आप तभी बन सकते हो जब आपको डिसीजन लेने पड़ेंगे। आपको डीवाईएसपी बना दिया जाता है और कहीं पर क्राइम ज्यादा है तो उस क्राइम को कंट्रोल करने के लिए बहुत से डिसीजन लेने पड़ेंगे। आपको कई रास्ते दिखेंगे कि चलो इस रास्ते से कि ये ऑप्शन चुन सकते हैं, ये ऑप्शन चुन सकते हैं, उसमें से एक सही ऑप्शन चुना जाता है, समझ गए? पिछली बार एक क्वेश्चन आया था कि डिसीजन मेकिंग क्या है, तो उसमें दिया गया था कि राइट ऑप्शन को चुनना, समझ गए, ऐसे करके ऑप्शन बनाए थे। तो डिसीजन मेकिंग कुछ नहीं है कि जो आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं, जो आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से बेस्ट ऑप्शन को चुनना। क्या चुनना, लिख लो, ये बहुत देखो ये बहुत डीप पॉइंट है, समझ गए, बहुत कंसेप्चुअल पॉइंट है और लोग उसको गलत कर दिए। तो भैया डिसीजन मेकिंग क्या है? बेस्ट ऑप्शन को चुनना, करेक्ट ऑप्शन को नहीं। करेक्ट ऑप्शन कोई होता ही नहीं है। अब आपने पीडब्ल्यू को चुना है तो पीडब्ल्यू का करेक्ट है, बहुत नहीं है, बहुत सी कमियां होंगी। आपने कोई दूसरी कोचिंग चुनी है तो वो करेक्ट होगी नहीं, लेकिन आपने बेस्ट चुना है, समझ गए। कोई चीज परफेक्ट नहीं होता है। कोई ये बोल दे, ऑप्शन में दे दे कि डिसीजन मेकिंग क्या है, तो वहां पर लिखा हुआ एक परफेक्ट डिसीजन लेना, एक करेक्ट डिसीजन लेना, एक बेस्ट डिसीजन लेना। तो भैया कोई करेक्ट डिसीजन नहीं होता है, कोई बेस्ट, कोई कोई परफेक्ट परफेक्ट डिसीजन नहीं होता है, बेस्ट डिसीजन होता है। मतलब बेस्ट मतलब आपने जो ऑप्शन दिए गए थे उनमें से एक अच्छा ऑप्शन चुना, समझ गए, उसमें भी बहुत सी खामियां होंगी, दिए गए ऑप्शनों में से अच्छा ऑप्शन चुनना ही डिसीजन मेकिंग कहलाता है, समझ गए। रतन टाटा जी ने बोला था कि डिसीजन कितने खराब या कितने अच्छे हैं उस पर डिपेंड नहीं करता है, आपने कोई डिसीजन ले लिया, आप कितने अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट करते हो, वो इंसान की लीडरशिप बताती है। ऐसा कुछ बोला था ना। तो क्या होता है कि डिसीजन मेकिंग क्या होती है, बेस्ट ऑप्शन को चुनना, समझ गए। आगे चलते हैं, तो ये सब चीजें वही है, इसमें कुछ ऐसा है नहीं, बिल्कुल सिंपल है। आपको हर दिन डिसीजन लेने पड़ते हैं, ये थ्योरी है, इसको मत पढ़ो, ऐसा ही लिखा हुआ है, जहां कंसेप्ट होगा हम समझा देंगे, समझ गए। अब पर्सन जब जा रहा है तो उसको ये ऑप्शन दिख रहा है, ये ऑप्शन दिख रहा है, ये ऑप्शन दिख रहा है, ये, तो उसमें से एक को चुनेगा जो उसके लिए बेस्ट होगा। तो कोई किसको चुनेगा, बेस्ट ऑप्शन को चुनेगा और वही उसका डिसीजन होगा। तो कोई भी डिसीजन होता है परफेक्ट नहीं होता, परफेक्ट डिसीजन कोई नहीं होता है। कोई बोल दे परफेक्ट डिसीजन होता है, गलत। कोई बोलता है करेक्ट डिसीजन होता है, गलत। डिसीजन करेक्ट थोड़ी नहीं होते हैं, डिसीजन तो भाई साहब डिसीजन होते हैं, समझ गए। आगे चलते हैं, अब हम देखते हैं, क्लियर है, आगे चलते हैं। तो अब व्हाट इज डिसीजन मेकिंग, तो हमने पहले ही समझा दिया, सबको समझा दिया कि डिसीजन मेकिंग जो होता है selecting the best, selecting the best of all possible alternative. जो भी अल्टरनेटिव दिए गए हैं, जो भी ऑप्शन दिए गए हैं, उसमें से बेस्ट को चुनना ही हमारा डिसीजन, और इसी पर क्वेश्चन बना दिया था, बिल्कुल सिंपल, इसी पर क्वेश्चन बना दिया था। लोग ध्यान से पढ़ते नहीं है, क्वेश्चन यही बना दिया था, और इतना सरल क्वेश्चन था, लोग उसको सब गलत करके आए थे कि डिसीजन मेकिंग क्या है, क्या एक परफेक्ट, परफेक्ट ऑप्शन को चुनना, राइट ऑप्शन को चुनना, या बेस्ट ऑप्शन को चुनना, या नॉन ऑफ द अबव. तो लोगों ने सबने परफेक्ट ऑप्शन चुना था। अरे परफेक्ट थोड़ी नहीं होता है डिसीजन, समझ गए। डिसीजन होता है हमेशा बेस्ट, जो ऑप्शन दिए गए उनमें से अच्छा चुनना, और उस बेस्ट ऑप्शन में भी खामियां हो, आ, कमियां हो सकती हैं। क्लियर है, आगे चलते हैं। क्लियर है, तो ये डिसीजन मेकिंग आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो decision making requires the person vested with the responsibility to possess particular skill. तो वो तभी अच्छा डिसीजन ले पाएगा जब उसके अंदर स्किल्स होंगी, समझ गए। क्या स्किल होगी, इंटेलिजेंस होगा तो और अच्छा डिसीजन ले सकता है। तो इंटेलिजेंस बहुत जरूरी स्किल है, समझ गए कि किसी व्यक्ति को डिसीजन लेना है तो उसके अंदर बुद्धि होना बहुत जरूरी है, तो ये भी पता होना चाहिए। तो ये तो नॉर्मल है, समझ गए। और दूसरा पर्सन जब डिसीजन लेता है तो उसके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो दो चीजें रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा होती है डिसीजन लेने के लिए, एक तो वो इंटेलिजेंस हो, समझ गए, बुद्धिमान हो, इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंस होनी चाहिए उसके पास। दूसरा क्या है, उसके पास एक्सपीरियंस, एक्स, एक्सपीरियंस होना चाहिए। एक्सपीरियंस, जितना एक्सपीरियंस ज्यादा होगा उतना ही अच्छा डिसीजन लेगा। जैसे बुढ़े लोग होते हैं, बुढ़े लोगों से आप क्यों जाते हो बातें पूछने उनको, भाई साहब पूरी छह साठ साल या सत्तर साल के हो गए तो उस पूरी जिंदगी का उनके पास एक्सपीरियंस है। अब एक बंदा है, अब उसकी दो तीन गर्लफ्रेंड रह चुकी है, बेचारा ब्रेकअप करके बैठा हुआ है। आप उससे डिसीजन लेने जाओ कि बताओ भैया हम गर्लफ्रेंड बनाने जा रहे हैं या बॉयफ्रेंड बनाने जा रहे हैं, क्या डिसीजन देगा? बोलेगा भैया इससे दूर रहना, बहुत दिक्कत होती है, पढ़ाई पूरी तार तार हो जाएगी, मत पढ़ना इस चक्कर में, ऐसा बोलेगा ना, मतलब उसको एक्सपीरियंस है। और हो सकता है कि वो सही भी बोले कि नहीं हमने ये गलती की इसलिए हमारा रिलेशनशिप खराब हुआ या हमारी इसलिए लड़ाई हुआ। तो एक एक्सपीरियंस भी आपको एक मायने रखता है डिसीजन मेकिंग में, ठीक है। What are the some of the decision making skill, कौन कौन सी हैं डिसीजन मेकिंग लेने के लिए, कौन कौन सी स्किल जरूरी है, तो हमने आपको पहले ही बता दिया कि चीजों को आप सही से इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करो, अच्छे से एनालिसिस करो तो अच्छे से डिसीजन ले सकते हो। क्लियर है? क्लियर है? इसी तरीके से आप देखोगे कि चीजों को देखते हो इंटेलिजेंस के साथ और ऑब्जर्व करते हो, ऑब्जर्व करते हो तो डिसीजन आप सही से ले सकते हो। ये भी आपको अच्छे से पता है, इसमें कुछ नहीं है, थ्योरी है। तो भाई डिसीजन, भाई डिसीजन मेकिंग सो इंपॉर्टेंट, निर्णय लेना इतना महत्वपूर्ण क्यों है? तो भाई साहब निर्णय लेना इतना महत्वपूर्ण क्यों, ये तो आपको पता ही है। जिंदगी में कई बार डिसीजन लेने पड़ते हैं। आज मान लो आप डिसीजन नहीं लो, तैयारी कौन सी कोचिंग से करें, तो निर्णय नहीं लेते और आज आज पीसीएस बन जाओ, तो क्यों क्यों बने पीसीएस अधिकारी? क्योंकि आपने डिसीजन लिया था, क्यों इसलिए बने थे। डिसीजन नहीं लेते तो नहीं बन पाते, तो इसलिए डिसीजन जरूरी है। तो यही बस जरूरी है, इसमें कुछ है ही नहीं। अब इसमें देखो decision vary and complexity, the leader of an organisation must be prepared to deal with all kind. जब डिसीजन लेते हैं तो बहुत सी गलतियां भी होती हैं, तो उन गलतियों को सुधारो, मिस्टेक को सही करो। डिसीजन गलत भी हो सकते हैं, उससे एक्सपीरियंस सीखो, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। आगे चलते हैं, ठीक है। डिसीजन मेकिंग का प्रोसेस क्या है, इससे क्वेश्चन बनता है। This is very very important. बस इतना ही जान लो, इतना ही पूरा ये समरी आप अभी हम जो डिसीजन मेकिंग को पढ़ा रहे हैं पूरा का पूरा समरी यहीं से निकाल सकते हो। तो डिसीजन मेकिंग में क्या होता है, कोई भी आपके सामने समस्या आती है उसको डिफाइन करो, समस्या क्या है, समझ गए। फिर उस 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 समस्या के सॉल्यूशन क्या है, समझ गए। और उस समस्या के सॉल्यूशन आपको पता चल गया कि एक सॉल्यूशन ये है, एक सॉल्यूशन ये है, एक सॉल्यूशन ये है, एक सॉल्यूशन ये है। फिर evaluate the cost and benefit and associate with each option. Each option को आप एनालिसिस करोगे कि कौन सा ऑप्शन सही है, क्या लॉस है, तो उसमें से बेस्ट ऑप्शन को चुनोगे। हमने पहले ही बता दिया, बेस्ट ऑप्शन को चुनोगे, ठीक है, आपने बेस्ट ऑप्शन को चुन लिया, सिलेक्ट ए, ए सॉल्यूशन और ऑप्शन, और उस ऑप्शन को क्या करोगे, इंप्लीमेंट द ऑप्शन, उस ऑप्शन को इंप्लीमेंट कर दोगे। और उस ऑप्शन को इंप्लीमेंट करने के बाद उसका इंपैक्ट देखोगे कि आपकी जिंदगी में इंपैक्ट क्या आया, समझ गए। इंपैक्ट अच्छा आएगा तो उसको कंटिन्यू करोगे, गलत इंपैक्ट आया है तो चेंज कर दो। तो ये पूरा का पूरा साइकिल बन जाता है। इसी में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि जब डिसीजन लिया जाता है तो लास्ट ऑप्शन क्या होता है, तो इंपैक्ट असेसमेंट करना लास्ट ऑप्शन होता है। डिसीजन मेकिंग का पहला प्रोसेस क्या होता है, समस्या को पहचानना, समझ गए। तो ये ये जरूर देख लो, बहुत अच्छा है, इसको आगे दिखाया गया होगा कि क्या क्या है, तो अभी देखते हैं, इसका जरूर दिया होगा, आगे हम और समझा देंगे। इतना ही है, इतना ही आप समझ जाओगे तो समझो सब कुछ क्लियर हो गया। यहां शायद आपको साफ नहीं दिख रहा होगा, आगे इसका जरूर दिया हुआ होगा। चलो ये देख लेते हैं। लीडरशिप स्किल क्या होती है, आपको पता है कि अच्छे से टीम को मैनेज कर पा रहे हो, अच्छे से डिसीजन ले पा रहे हो, यही लीडरशिप है, ये सब आपको पता है, इसमें कुछ नहीं है। आगे चलते हैं, जो इंपॉर्टेंट है उसके बारे में देख लेंगे। डिसीजन क्यों लेना, एक लीडर को बहुत से डिसीजन लेना है, उसके पास टीम होती है, टीम को मैनेज करना रहता है, कोई समस्या आई है उसके पास कई ऑप्शन दिखेंगे और उस ऑप्शन में से एक अच्छा ऑप्शन चुनना रहता है, समझ गए, ये आपको पता होना चाहिए।
To deal with problems, problems को कैसे मैनेज करोगे, समस्या को मैनेज करना पड़ता है, कैसे मैनेज करोगे कि आपको डिसीजन लेने पड़ेंगे, अच्छे से इंप्लीमेंट करो, अच्छे से इंप्लीमेंट करोगे, कोई दिक्कत हो उसको चेंज करो, ऐसा रहता है, ठीक है। तो ये सब कुछ ऐसा है, लेकिन इसमें कुछ ऐसा है नहीं। लेकिन हम देखेंगे to achieve the goal and objective, decision क्यों लिए जाते हैं? डिसीजन इसीलिए जाते हैं जो आपका गोल है ना, जो आपका ऑब्जेक्टिव है ना, जो आपका लक्ष्य है ना, उसको प्राप्त किया जाए। तो ये भी बहुत सिंपल है इसमें। बस हम आपको एक चीज जो बताना चाह रहे हैं वो देख रहे हैं कि वहां पर एक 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 ग्राफ है, उसको और अच्छे से समझा देते हैं। उसमें देख लेते हैं क्या है। उस ग्राफ में देखोगे इसमें भी नहीं है, पहले ही समझा, मोटिवेशन भी होना चाहिए आपके अंदर, तभी अच्छा डिसीजन ले सकते हो। मोटिवेशन नहीं होगा नहीं डिसीजन ले। हाँ ये है, this is very very important. बस यही डिसीजन मेकिंग का पूरा समरी है, यही भाई साहब पूरा समरी है, पूरा का पूरा समरी आपका यही है। देखो पहला क्या होता है, आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, कि समस्या को चुनो, फिर उस उसके ऑप्शन को चुनो, फिर ऑप्शन को जो ऑप्शन सेलेक्ट करने जा रहा है उनको इवेलुएट करो, फिर मॉनिटर द इंपैक्ट, इंपैक्ट को चुनो। समझ गए, ये भाई साहब है, समझ गए। तो पहले क्या, आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, फिर उसके लिए इंफॉर्मेशन कलेक्ट करो, एक्सप्लोर द ऑप्शन, फिर चूज द ऑप्शन, फिर इवेलुएट द ऑप्शन, फिर इंप्लीमेंट द डिसीजन, फिर मॉनिटर द इंपैक्ट और मॉडिफाई द डिसीजन. एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ये ऑप्शन आप बस पता कर लो। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट और कई बार पूछा गया है कि डिसीजन मेकिंग में कौन कौन से स्टेप होते हैं। हिंदी वाले लोग इधर ले लें कि निर्णय लेने का लूप क्या है, समस्या की पहचान करें, जानकारी एकत्र करें, जो समस्या है, जो भी आप डिसीजन लेने जा रहे हो, विकल्पों का ऑप्शन करें, आपके पास विकल्प होंगे कि ये करें ये करें, कि पीडब्ल्यू ज्वाइन करें कि दूसरी कोचिंग ज्वाइन करें। फिर आपने एक विकल्प चुन लिया कि चलो पीडब्ल्यू ज्वाइन करें, पीडब्ल्यू का मूल्यांकन करें कि पीडब्ल्यू में आपने ज्वाइन किया है तो कितना अच्छा रहा है, निर्णय को इंप्लीमेंट कर दिया आपने, प्रभाव करें कि उसका क्या रहा है और कुछ दिक्कत रहा है तो उसको मॉडिफाइड कर सकते हो। तो ऐसे डिसीजन लिया जाता है। क्लियर है? तो अच्छे से आपको ये समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, बस इतना ही है, तो और तो कुछ इसमें है नहीं, ये सब टॉपिक मैंने अच्छे से समझा दिया है, इसमें कुछ नहीं है। डिसीजन मेकिंग में यही था, अच्छे से समझ में आ गया होगा कि डिसीजन मेकिंग कैसे लिए जाते हैं, समझ गए। स्किल्स इंक्लूड, कौशल में क्या क्या शामिल है पहले ही सब बता दिए हैं कि एक अच्छा डिसीजन मेकिंग वही कर पाएगा जिसके पास इमेजिनेशन है, जिसके पास मोटिवेशन है, जिसके पास लीडरशिप है, इंफॉर्मेशन है, लॉजिक है, ये सब पहले ही बता दिए, कोलैबोरेशन है, ये सब हमने पहले ही आपको बता रखे हैं। बार बार इसमें थ्योरी दिया हुआ है इसलिए यहां पर आ गया है पीपीटी में, आपको मन करे तो पढ़ लेना, समझ गए। जो ब्रेन है आपका ब्रेन भी ऐसे यूज करता है, कोई बेनिफिट देखते हो, रिस्क देखते हो, अल्टरनेटिव देखते हो, फिर तो अपना तुक्का लगाते हो, नहीं है तो छोड़ देते हो, ऐसे काम करता है, तो ये भी पता होना चाहिए, ठीक है।
और क्या डिसीजन मेकिंग को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, तो इसमें एक क्वेश्चन ये आ रहा है कि डिसीजन जो मेकिंग करते हैं, जो आप, आप निर्णय लेते हैं, क्या उसको सुधारा जा सकता है? अच्छे डिसीजन लेना आप क्या सीख सकते हो? सीख सकते हो। कैसे सीख सकते हो? कि आपने जो गलतियां की हैं पास्ट में उसको नहीं दोहराया जाए, जो आपने एक्सपीरियंस सीखा है उसको इंप्लीमेंट किया जाए। आप कोई डिसीजन लेते हो, जिस सेक्टर में लेते हो उस सेक्टर के लोगों से सजेशन लिया जाए। जैसे आप मान लो आप हॉस्पिटल खोलना चाह रहे हो, तो हॉस्पिटल से रिलेटेड जिन लोगों ने बिजनेस किया उनसे भाई साहब सजेशन लो। जो लोग इस एरिया के एक्सपर्टीज हैं, जिनको नॉलेज है, केवल उसी में उनको नॉलेज है, उनसे सजेशन लो। इस तरीके से आप डिसीजन मेकिंग एबिलिटी को बढ़ा सकते हो। सिंपल, पूरा यही कुछ इसमें लिखा है, तो ये हम सब नहीं पढ़ाएंगे, ऑटोमेटिक आपको समझ में आ गया होगा। बहुत सिंपल भाषा में आपको समझाया गया है कि डिसीजन मेकिंग को अच्छा किया जा सकता है, लोगों से परामर्श लेके, लोगों से सजेशन लेके, समझ गए, लोगों के एक्सपीरियंस को लेके, समझ गए, ये चीजें अच्छे से किया जा सकता है। Type of decision making skill, अब डिसीजन मेकिंग कैसे कैसे होते हैं, हाँ थोड़ा ये देख लेते हैं। एक होता है इथिकल डिसीजन, कि जो आप डिसीजन लेते हो वो इथिक्स के अकॉर्डिंग लेते हो, समझ गए। ये कोई भी डिसीजन लोगे, जैसे मान लीजिए, जैसे मान लीजिए कि कोई भी डिसीजन है, कंफ्लिक्ट है, कि एक तो मान लीजिए कि आ, आ, आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हो, जैसे मान लो पीडब्ल्यू में काम करते हैं और मुझे कोई डिसीजन लेना है, मान लीजिए कोई मुझे बैच लॉन्च करना है और उस बैच में पीडब्ल्यू का बहुत ज्यादा बेनिफिट हो रहा है और बच्चों का लॉस हो रहा है, तो अब मेरे पास दो तरह की डिलेमा है कि मैं कंपनी के बारे में सोचें या बच्चों के बारे में सोचें। यार मैंने डिसीजन ले लिया कि नहीं यार बच्चे हमारे लिए बहुत नेसेसरी है, भारत का भविष्य है, तो हम हमने डिसीजन लिया कि हम इस बैच को लॉन्च नहीं करेंगे। तो आपने क्या क्या किया, आपने ये किया कि आपने इथिकल डिसीजन लिया। यदि मैं ऐसा डिसीजन ले लेता कि नहीं चलो कंपनी का बेनिफिट है, चलो इसको लॉन्च कर लेते हैं, तो हमने क्या ऑर्गेनाइजेशन के बेनिफिट के लिए काम किया। ये एक जस्ट एग्जाम्पल है। तो आप कुछ जो डिसीजन लिया जाते हैं लोग इथिक्स को देख के डिसीजन लेते हैं। कुछ लोग क्या होते हैं कंज्यूमर डिसीजन होते हैं कि कंज्यूमर का ज्यादा भला हो तब डिसीजन लेते हैं, कि कोई बड़ा ऑफिसर है किसी कंपनी पर ऐसा जुर्माना लगा देता है कि नहीं तुम्हारे प्रोडक्ट खराब है, लोगों का बहुत घाटा हो रहा है, तो ऐसे डिसीजन होते हैं। टीम डिसीजन मेकिंग स्किल होती है, कुछ लोग होते हैं टीम को लेके डिसीजन लेते हैं, टीम बैठ जाती है और समस्या रखते हैं और उस समस्या का सॉल्यूशन मांगते हैं सबसे, सब लोग सॉल्यूशन देते हैं, सबका जिसका अच्छा सॉल्यूशन होता है लोग उस पर एग्री हो जाते हैं और उस सॉल्यूशन को इंप्लीमेंट कर देते हैं। एक डिसीजन ऐसे लिया जाता है, समझ गए। एग्जीक्यूटिव डिसीजन क्या होता है, जो टॉप मोस्ट पोजीशन पर बैठा रहता है। जैसे मान लीजिए कि कोई बहुत बड़ी पोस्ट पर एक अधिकारी बैठा है, उसने जो डिसीजन ले लिया और लोग उसको इंप्लीमेंट कर देते हैं, उसको एग्जीक्यूटिव डिसीजन बोलते हैं। कंसेंसस बेसिस पर डिसीजन क्या होता है, जब लोग आपस में बैठ जाते हैं, गांव में आपने देखा होगा पूरी गांव की भीड़ आके इकट्ठी हो जाती है, बूढ़े लोग आपस में बात करते हैं कि जो रोड बनना है बताओ किस किधर से निकालना है, या गांव में कोई एक बिल्डिंग बनानी है जिसमें शादी बराए शादी बारात ये सब हैंडल हो जाए, तो वो एक लोकेशन चुनते कि नहीं गांव के इधर रखना है, गांव के इधर रखना है। तो जो डिसीजन लिया जाता है किसके बेसिस पर, कंसेंसस।
कंसेंसस बेसिस पर लिया जाता है, ये भी पता होना चाहिए। ऐसी शेयर डिसीजन होते हैं, मेडिकल डिसीजन भी होते हैं कि मेडिकल डिसीजन जो होते हैं जो डॉक्टर्स लोग लेते हैं कि क्या सही होगा। रेशनल डिसीजन क्या होते हैं जो लॉजिक के आधार पर लिए जाते हैं, लॉजिक के आधार पर लिए जाते हैं, इसमें इमोशंस नहीं देखे जाते हैं। जैसे मान लो किसी कंपनी में एक, एक बहुत बड़ा सीईओ है और उसको प्रोडक्ट बेचने हैं, समझ गए, चप्पल बेचना है। अब उसने चप्पल पर डिसीजन लिया कि चप्पल को दो सौ रुपए का रखा है और वहां पर एक उनका अधिकारी बोल रहा है कि सर ये दो सौ रुपए गरीब इंसान नहीं दे पाएगा, मतलब बोलता नहीं हमें क्या लेना, जिसको खरीदनी है खरीद ले, दो सौ रुपए का खरीदेगा। तो उसने रेशनल डिसीजन लिए अपने अकॉर्डिंग लिए, समझ गए। कुछ लोग जो डिसीजन लेते हैं डेटा ड्राइवन, कि डेटा इकट्ठा करते हैं कि नहीं इंडिया में तो भैया पॉपुलेशन है एक सौ चालीस करोड़ और सब लोग कपड़ा पहनेंगे, चलो कपड़े की फैक्ट्री खोल देते हैं। तो उसने डेटा कलेक्ट किया, डेटा को देखा और ये सोचा कि हाँ लोगों को रिक्वायरमेंट क्या है, तो ऐसे डिसीजन डेटा ड्राइवन डिसीजन होते हैं, समझ गए। तो ये सब डिसीजन पता होना चाहिए। कुछ प्रोग्राम डिसीजन होते हैं जो एक उनको प्रोग्राम कर दिया जाता है, जैसा बोला जाता है वैसा हाई लेवल का किसी ने बोल दिया ऊपर से कि नहीं तुम्हें बस ऐसा ही करना है और कुछ नहीं सोचना है, लोग वैसा ही करने लगते हैं, तो ये प्रोग्राम डिसीजन होते हैं। इस तरीके से हमने क्या किया है, तीनों थ्योरी कवर कर ली है। इस तरीके से हमने क्या किया भैया, हमने कवर कर लिया क्या क्या, हमने कवर कर लिया communication skills को कवर कर लिया, ठीक है, संचार को कवर कर लिया, अच्छे से समझा दिया, ठीक है। communication skills में हमने अच्छे से समझा दिया है कि कम्युनिकेशन के टाइप क्या होते हैं, अच्छे से समझ में आ गए होंगे, क्वेश्चन पूछा जाता है, उसका मॉडल भी समझाया कि कम्युनिकेशन कैसे चलता है। फिर हमने ये भी समझा दिया कि उसमें बैरियर्स क्या आते हैं कम्युनिकेशन में, कि बाधाएं क्या-क्या आती हैं, ये भी आपको अच्छे, फिर उन बाधाओं को कैसे ओवरकम करना है, कैसे निकलना है उनसे, ये भी समझा दिया। फिर हमने आपको क्या पढ़ाया, interpersonal skills का इंपॉर्टेंस क्या है, interpersonal skills का क्या इंपॉर्टेंस है, interpersonal skills का क्या इंपॉर्टेंस है, ये समझाया। फिर हमने आपको समझाया कि डिसीजन मेकिंग जो एबिलिटी है, डिसीजन मेकिंग जो एबिलिटी है उसको क्या है और कैसे किया जाता है। तो हमने ये बताया कि आपके सामने जो भी ऑप्शन होते हैं बेस्ट ऑप्शन, बेस्ट ऑप्शन चुना जाता है जो भी दिए हुए ऑप्शन में, उसी को डिसीजन बोलते हैं। और डिसीजन मेकिंग का हमने ये भी बताया कितने क्या-क्या करना रहता है, उसको समझा दिया, इस तरीके से पूरा बता दिया है। अब देखो क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है, कैसे कैसे क्वेश्चन आ जाते हैं कभी कभी कॉमन सेंस के। दो हज़ार बीस का क्वेश्चन है, इसको देख लेते हैं। दो हज़ार बीस का क्वेश्चन क्या है देखते हैं। उत्तर प्रदेश पीसीएस का दो हज़ार बीस का csat का क्वेश्चन है कि which of the following is not an interpersonal barrier in the organisational communication, कि निम्नलिखित में से कौन सा संगठनात्मक संचार में एक पारस्परिक बाधा नहीं है। तो मतलब एक बैरियर नहीं है, बैरियर पर क्वेश्चन आ गया, हमने बैरियर पढ़ा है किसमें, ऑर्गेनाइजेशन में। तो ऑर्गेनाइजेशन में देखोगे क्या क्या हो सकता है, कोई पर्सन कुछ लिख के भेजा है तो सेमेंटिक बैरियर भी हो सकता है, सही बात है।
इन इनग्रेटिएशन क्या होता है, मतलब कोई गुस्सा भी हो सकता है, इसकी कमी हो सकती है। इंप्रेशन मैनेजमेंट, प्रभाव प्रबंधन की कमी हो सकती है, तो ये कमी हो सकती है। लेकिन एथनोसेंट्रिज्म नहीं होता है। एथनोसेंट्रिज्म क्या होता है कि कोई पर्सन अपनी कल्चर को अच्छा बताता है, समझ गए, तो ये नहीं होगा, तो ये अलग कंसेप्ट, तो इसका आंसर ए है। बिल्कुल कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन था, तो ऐसा कुछ इससे लेना भी देना नहीं था, बस कॉमन सेंस लगाते आंसर पा लेते। अब देखो हाईएस्ट डिग्री ऑफ कम्युनिकेशन किसमें होती है, तो संचार की खुलेपन की उच्चतम डिग्री कहां होती है? तो आप जब दोस्त जब दोस्त हो तो इसके आंसर देखो, ये डायरेक्ट कम्युनिकेशन में नहीं होता है, इनडायरेक्ट कम्युनिकेशन इनका नहीं, बस आप कंफ्यूजन होगा तो इसमें होगा। मेरे अकॉर्डिंग इनफॉर्मल कम्युनिकेशन में भी बहुत ओपननेस होती है कि दोस्तों से हम कैसे ही बात कर सकते हैं, लेकिन उसने कमीशन ने बी आंसर दिया था मेटा कम्युनिकेशन, कि मेटा कम्युनिकेशन में ओपननेस बहुत होती है कि हम कुछ ऐसा शब्द बोलते हैं दोस्त से कि और भाई कैसा लग रहा है, बहुत अच्छे कपड़े पहने, तो वो कई मैसेज होते हैं ओपननेस से बोलते हैं, तो इसका आंसर मेटा कम्युनिकेशन है। तो मेटा कम्युनिकेशन हमने आपको पढ़ाया था, ये इसका आंसर है, ठीक है। अब देखो सरल सरल क्वेश्चन आते हैं और देखो कराते हैं। Which one of the following behaviour is the most appropriate for diffusing the verbal abuse of coworkers. अब ये डिसीजन मेकिंग पर क्वेश्चन है ये, समझ गए। तो सहकर्मियों के मौखिक मौखिक दुर्व्यवहार को कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा व्यवहार सबसे उपयुक्त है? मतलब एक जगह आप जॉब कर रहे हो, वहां पर कंपनी में एक पर्सन क्या कर रहा है, आपको अब्यूज कर रहा है, गाली दे रहा है, तो उसको कैसे कम कर सकते हो? अब देखो डिसीजन लेना पड़ेगा। क्या आप बीकम डिफेंसिव, कि केवल आप डिफेंसिव हो जाओ क्या, मतलब कुछ नहीं आंसर दे रहे हो, तो ये तो गलत है। बिल्कुल सिंपल दिमाग लगाओ। गेट इनटू डिबेट, क्या डिबेट करने लगो, गलत है, समझ गए। Keep aggressive body language, body language को ऐसे कर लो कि तूने बोला तो कैसे बोला, और ऐसे करके जा रहे तो और लड़ाई हो जाएगी, वो तो पहले ही से पागल है, ये भी गलत है। लेकिन refuse to accept the harmful language, आप क्या करते हो, हानिकारक भाषा को स्वीकार करने से इनकार कर देते हो और उसको इग्नोर मार देते हो कि बाहर में जाओ, समझ गए, या किसी मैनेजर को बोल देते हो कि सर ये गलत वर्ड यूज कर रहा है, इसको देख लो, तो ये सॉल्यूशन सही है और यही इसका आंसर है। आप देखो इसमें क्या था, ये सही कर देते दो मार्क्स आपको मिल जाते, सिंपल। ऐसे क्वेश्चन आते हैं सरल सरल, 2020 में आया है। और देखो समझ गए, और देखो प्रोक्सेमिक्स, देख रहे हो प्रोक्सेमिक्स हमने पढ़ाया था आपको, देख रहे हो ये 2020 के सी, सी सेट में आ गया। तो प्रोक्सेमिक्स क्या है, ये भैया नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का पार्ट है। अब देख लो, बिल्कुल डायरेक्ट पूछ लिया। प्रोक्सेमिक्स को हमने पहले ही बताया कि जो टेरिटरी है, जो जगह है, आप उसको कैसे यूज करते हो जिससे एक, एक मैसेज चला जाता है, उसको प्रोक्सेमिक्स बोलते हैं। क्लियर है? और नहीं पढ़ के जाते तो इसको कर पाते, कंफ्यूज हो जाते कि अरे मम्मी क्या ये सवाल पूछा, इस वर्ड को तो जिंदगी में सुना भी नहीं है, देखा भी नहीं है।
तो ये भैया ये लैंग्वेज के ऊपर बहुत बड़ी बड़ी बुक्स लिखी गई कि लैंग्वेज कैसे बनी, लैंग्वेज के टाइप क्या हैं। मेरा एंथ्रोपोलॉजी है तो वहां मुझे पढ़ना रहता है ऑप्शनल में, तो वहां पर एक चैप्टर ही है डिफरेंट टाइप के लैंग्वेज क्या होते हैं, कम्युनिकेशन में क्या डिफरेंस होता है, जो चिड़िया होती है क्या उनकी कम्युनिकेशन होती है, नहीं, वो तो भाई साहब चिल्लाती हैं, समझ गए। तो डिफरेंट टाइप की डेफिनेशंस होती हैं, वो सब होता है। तो प्रॉक्सिमिक्स क्या है, इसका डी आंसर है, ठीक है। चलो क्लियर है, तो ये नॉन वर्बल है। प्रॉक्सिमिक्स क्या है, hidden component of interpersonal communication that is uncovered through observation. Clear है, ऑब्जर्वेशन के थ्रू होता है। आगे चलते हैं, the key element for effective interpersonal communication. तो इफेक्टिव इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन करना है तो क्या इंपॉर्टेंस है, हमने पहले ही बताया 2020 में आया ये क्वेश्चन कि प्रभावी पारस्परिक संचार के लिए महत्वपूर्ण तत्व क्या है। तो भैया महत्वपूर्ण तत्व क्या है, तो हमने पहले ही बताया एक्टिव लिसनिंग जहां दिखे कि सही से कम्युनिकेशन करना चाहते हो, हमने बहुत अच्छे से पढ़ाया, पढ़ाया कि नहीं पढ़ाया, थ्योरी में पढ़ाया था कि नहीं पढ़ाया था, कैसा लगा, समझ में आ रहा है? ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो अच्छी कम्युनिकेशन करनी है तो आपकी एक्टिव लिसनिंग होनी चाहिए। एक्टिव लिसनिंग जहां ऑप्शन में देखे आंख बंद करके लगा देना, समझ गए। तो ये बहुत पॉजिटिव चीज है, तो इसका आंसर सी है, ठीक है। और फीडबैक जरूर देना कैसा लगा आपको, क्लियर है। चलो आगे चलते हैं। तो सी इसका आंसर है कि अच्छी कम्युनिकेशन करना चाहते हो तो एक्टिव लिसनिंग करो, कॉन्फिडेंस के साथ बात करो, एम्पैथी रखो भैया, ओपन माइंड के साथ बात सुनो और फीडबैक दे दो। ये चीजें होनी चाहिए। हिंदी वाले इधर पढ़ लें। अब देख लेते हैं which one of the following is related, which one of the following is related with organisational ecology. तो आपने देखा होगा ऑर्गेनाइजेशन इकोलॉजी से रिलेटेड कोई ऑर्गेनाइज जो होता है उस ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है बताओ। कोई ऑर्गेनाइजेशन होता है तो उसमें जो बातें होती है निम्नलिखित में से कौन सा संगठनात्मक परिस्थिति से संबंधित है। एक ऑर्गेनाइजेशन में जैसे ऐसे लोग हैं, समझ गए, तो वहां पर जो बातें होती हैं वो कैसी बातें होती हैं, कहां पर सबसे ज्यादा बातें। तो देखो इसका आंसर भी क्या है, हमने क्या दिया था, lateral communication, lateral communication, lateral communication बोला था कि, कि जब एक ऑर्गेनाइजेशन में ये लोग होते हैं आपस में बात करने लगते हैं, ये समझ गए, तो ये ऑर्गेनाइजेशन इकोलॉजी जैसा बन जाता है। ये एम्प्लॉय में, एम्प्लॉय जब एक, एक ऑफिस है और वहां पर चेयर पर बैठे हैं लोग, तो वहां पर कैसा होता है, जो जो कंपनी का जो इकोलॉजी है, कंपनी का मतलब जो एक ऑफिस में कैसा वातावरण होता है, तो ये एक काम कर रहा है, ये इससे बात कर रहा है, ये इससे बात कर रहा है, तो ये भाई साहब पास संचार हो जाता है। ये भी बहुत कॉमन सेंस का था, ठीक है, ये भी हो गया। आप देख लेते हैं which one of the following is a paralinguistic cue. तो पैरा लैंग्वेज हमने समझाया था, पैरालिंग्विस्टिक क्यू क्या होता है इन कम्युनिकेशन। तो पैरालिंग्विस्टिक में क्या आता है, टोनल पिच आती है, पिच।
पैरालिंग्विस्टिक में हमने पहले ही समझा दिया कि पैरा लैंग्वेज में हम क्या पढ़ते हैं, पिच क्या है, उसकी इंटेंसिटी क्या है, उसका एम्पलीट्यूड क्या है, कितनी स्पीड से बोला, कितना तेज बोला, कितना उसकी आवाज कैसी है, इसका अध्ययन किया जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा, टोनल पिच। ये भी देखो सिंपल है, ऐसे क्वेश्चन एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ोगे, आप सब कर लोगे, समझ गए। In which type of communication network there is likelihood of emergence of group leader. ऐसा कौन सा कम्युनिकेशन है जिसमें ग्रुप लीडर बनने की ज्यादा चांसेज हैं लेकिन सेटिस्फेक्शन बहुत कम होगा। मतलब क्या है कि एक नेता बन जाएगा, जब बातें होंगी तो एक नेता बन जाएगा लेकिन लोगों में सेटिस्फेक्शन नहीं होगा उसकी बात का। तो एक एक ऑप्शन को देख लेते हैं। क्या व्हील टाइप के ऑप्शन में पहले सर्कल टाइप के, तो सर्कल टाइप का कम्युनिकेशन क्या होता है बना लो ना, बिल्कुल जैसा बोला जाता है पेपर को वैसे ही अटेम्प्ट करो। देखो सर्कल टाइप में ऐसे बातें करेंगे, ये इससे करेगा, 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 ये, तो इसमें तो कोई नेता तो नहीं बना, सब बराबर है, तो ये ऑप्शन तो नहीं है। चेन टाइप, क्या चेन टाइप में ये इससे करेगा, ये इससे करेगा, ये इससे करेगा, तो सब इसमें ही बराबर है, तो इसमें भी कोई नेता नहीं बना। वार टाइप का ये पता नहीं, व्हील टाइप का देख लेते हैं। व्हील टाइप क्या होता है, एक सेंटर पर होता है, ये इससे बात कर रहा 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 है, ये देखो, और ये आपस में बात कर रहे हैं, तो सबकी बात कहां आ रही है यहां पर, तो ये जो पर्सन है ये नेता बन जाएगा, समझ गए। और ये क्या है, फिर अपने अकॉर्डिंग डिसीजन लेगा, तो ये गुस्से में हो जाएंगे, तो यही इसका आंसर, समझ गया, व्हील टाइप। तो व्हील टाइप जो कम्युनिकेशन होता है, तो ये थोड़े ऐसी कॉमन सेंस लगा लेते तो यही इसका आंसर है। पहिया का प्रकार जो होता है, समझ गए, व्हील टाइप कम्युनिकेशन होता है, उसमें एक नेता बन जाता है और भाई साहब लोगों में सेटिस्फेक्शन नहीं होता है। तो इस csat के 2020 में आया था, ये भी बहुत सरल था। Which of the following is an example of organizational silence in upward communication? तो आपने हमने क्या बोला था कि जब कोई कम्युनिकेशन कर रहा है और ये नीचे मान लो ये अधिकारी है, ये आईएएस है, ठीक है, और ये पर्सन इसके नीचे मान लो एसडीएम है और इसके नीचे बीडीओ है, और बीडीओ क्या करता है, गांव की कोई सिचुएशन को इसको बताता है और ये इसको बताता है, और ये ऐसी चीजों को बता दे नहीं बताता, वहां पर साइलेंस हो जाता है। तो ऐसी सिचुएशन को क्या बोलते हैं, फिल्टरिंग बोलते हैं। भैया हमने पढ़ाया था तभी सिखाया था। तो इसका आंसरिंग क्या हो जाएगा, जो ऊपर की तरफ हम बात करते हैं, नीचे से ऊपर की तरफ बातें होती हैं और कुछ चीजों को छोड़ दिया जाता है, उसको फिल्टरिंग बोलते हैं। लिख लो, क्लियर है। अब देखो हमने क्या किया, हमने थ्योरी तो सब कवर करा दी। अब आपको करना क्या है, अब आपको करना कुछ नहीं है, बस एक काम करना है। बस करना क्या है, बस एक काम करना है कि आपको बस करना क्या है कि बस आपको क्वेश्चंस लगाने हैं, क्वेश्चंस लगा लोगे बहुत अच्छे से कर लोगे, क्लियर है। तो क्वेश्चंस आपको लगाने हैं। चलो आगे चलते हैं, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Next question, which of the following is not a form of positive listening. Positive listening का कौन सा पार्ट नहीं है? तो पॉजिटिव लिसनिंग का कौन सा पार्ट नहीं है देख लेते हैं। तो भैया देखो पॉजिटिव लिसनिंग का कौन सा पार्ट नहीं है, तो देखो एम्पैथी के साथ सुनना यह भी पॉजिटिव लिसनिंग का है, किसी की बात को अच्छे से आंसर देना यह भी है, उसकी बात को अच्छे से एनालिसिस करना यह भी पॉजिटिव है। लेकिन जजमेंटल जो लिसनिंग है कि सुनने से पहले ही जजमेंटल हो जाओ, पहले ही से निर्णय ले लो, यह पॉजिटिव पार्ट नहीं है। तो मेरे कहने का मतलब यह है, आपको यह समझ में आ गया होगा कि पॉजिटिव जो लिसनिंग है ना, पॉजिटिव लिसनिंग में पॉजिटिव पॉजिटिव चीज आनी चाहिए, लेकिन आप क्या था, नॉट पूछा था, नॉट क्या नहीं है, तो ये आपको हो जानी चाहिए। क्लियर है? क्लियर है? पांच मिनट और, ठीक है, पांच मिनट में कर देंगे, ठीक है। चलो और चलते हैं, आगे चलते हैं, ठीक है, आगे चलते तो इसका क्या आंसर होगा, जजमेंटल लिसनिंग, इसका आंसर होगा जजमेंटल लिसनिंग। आगे चलते हैं, चलो बहुत सरल सरल क्वेश्चन है, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे और आपको सब करना है। Which of the following is not a communication barrier related to noise? समझ गए कि निम्नलिखित में से कौन सा शोर से संबंधित संचार बाधा नहीं है? तो शोर से संबंधित, तो शोर से संबंधित बाधा नहीं है। तो जब हम बात करते हैं तो बैरियर्स आते हैं बहुत डिफरेंट टाइप के, हमने पढ़ाए भी हैं, समझ गए। तो शोर से संबंधित कौन सा नहीं, तो देखो बाधाएं कौन कौन सी आ सकती हैं, कौन कौन से, कौन कौन सी बाधाएं आ सकती हैं। तो देखो एक तो आ सकता है परसेप्चुअल प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, सही बात है, ये भी आ सकती है। कल्चरल डिफरेंस आ सकते हैं, ये भी बाधा बन सकती है। आप कोई मैसेज दे रहा है उसमें बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन का ओवरलोड है, ये भी आ सकती है। लेकिन ये डायडिक आर्किटाइप क्या है, ये कम्युनिकेशन का एक टाइप होता है, यही इसका आंसर होगा कि जब दो लोग आपस में बात करते हैं तो उसको डायडिक टाइप बोलते हैं। तो ये तो टाइप बता दिया, तो ये ऑप्शन ऐसा दे दिया था जो सबसे अलग है, तो कॉमन सेंस लगा लेते आंसर पा लेते। तो भैया हमने पहले ही पढ़ाया था कि कम्युनिकेशन में कौन कौन सी बाधाएं आती हैं, कर लेते अच्छे से, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं था, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, देख लेते हैं और क्या है। In the communication process successful transfer of message can be checked through. आप संचार प्रक्रिया में जब आप संप्रेषण में ये देखना चाहते हैं कि हमारा मैसेज पहुंच गया, हम ये देखना चाहें कि हमारे हमने जो पढ़ाया है वो आपको समझ में आया है कि नहीं है, वो हमें कैसे पता चलेगा बताओ, कैसे पता चलेगा आपको समझ में आ गया कि नहीं? तो भैया कैसे पता चलेगा? देखा 2020 का कितना सरल क्वेश्चन है कि कम्युनिकेशन प्रोसेस में कैसे पता चलेगा कि आपका ट्रांस कि आपका मैसेज ट्रांसफर हो गया है। क्या एनकोडिंग से पता चलेगा? नहीं। क्या मीडियम से पता चलेगा? नहीं। क्या पैसिव डिकोडिंग से पता चलेगा नहीं, जो हमने पूरा जो सर्कल स्टार्टिंग में पढ़ा है तो वही है क्वेश्चन कि पहले एनकोड करते हैं, फिर वो मैसेज को रिसीव करता है, फिर वो मैसेज का फीडबैक देता है। तो आंसर होगा फीडबैक। भैया फीडबैक लास्ट ऑप्शन होता है, फीडबैक देने ही से, प्रतिक्रिया देने ही से पता चलता है कि उसको मैसेज मिल गया। तो सी इसका आंसर था। कितना सरल है बताओ भैया, फीडबैक देगा तब पता चलेगा कि हमारा फीडबैक आप दोगे, इस पर कमेंट करोगे इस वीडियो पर कि सर बहुत अच्छा पढ़ाया, समझ में आ गया, तब मुझे समझ में आया कि हमने जो पढ़ाया आपको समझ में आ गया। नहीं समझ में आया तो आप लिख दोगे कि सर हमको नहीं समझ में आया, पता नहीं कौन सी भाषा में पढ़ाए हो आप, ठीक है। ऐसे करके आगे चलते हैं, ठीक है, आगे चलते हैं। Cross departmental committees are the form. जो क्रॉस डिपार्टमेंटल कमेटी है, मान लो ये है और ये मान लो डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट की कमेटी है और ये आपस में बात करने लगे, तो इसको भाई साहब कैसी कम्युनिकेशन बोलेंगे? तो डाउनवर्ड कम्युनिकेशन तो नहीं होगा, अपवर्ड कम्युनिकेशन तो नहीं होगा, ऑप्टिमम कम्युनिकेशन तो नहीं होगा, लेटरल कम्युनिकेशन होगा। ये इससे बात कर रहा है, ये इससे बात कर रहा, हो गया आंसर। देख रहे हो कितना सरल सरल है, यही तो सब पढ़ाए थे। लेटरल कम्युनिकेशन जिसको हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन भी बोलते हैं, ये इसका आंसर होगा। आगे देख लेते हैं, the process of judging some problem situation on the basis of similarity with one encountered earlier is known. तो किसी समस्या की स्थिति को पहले सामना की गई स्थिति के साथ समानता के आधार पर आंकने की प्रक्रिया को किस रूप में जाना जाता है? आपके एक आप, आपके पीछे कुछ ऐसा हुआ है, कोई ऐसी समस्या आई और आपने वहां पर एक एक्सपीरियंस मिल गया और अब एक एक समस्या और आई और उस समस्या को उस समस्या से कंपेयर कर रहे हो, तो इसको क्या बोलोगे? एंकरिंग ह्यूरिस्टिक बोलोगे, ह्यूरिस्टिक ऑफ रिप्रेजेंटेटिव बोलोगे, एडजस्टमेंट ह्यूरिस्टिक बोलोगे। अब अब ये कठिन कठिन शब्द है, यहां देख लो। तो यहां पर देखोगे प्रतिनिधित्व के अनुमान, मतलब आप उस उस जो जो प्रोसेस है उसको आप उससे कंपेयर कर रहे हो तो उसको ह्यूरिस्टिक ऑफ रिप्रेजेंटेटिव बोला जाता है। बी इसका ऑप्शन है, इसको हिंदी का ट्रांसलेशन देख लेते तो अच्छा आंसर हो जाता, तो लिख लो इसको, तो ये इसको नोट्स बना लोगे। तो ये भी था क्वेश्चन एक। Which one of the following sometimes hinders the problem solving? Problem solving को, को आप सॉल्व करना चाहते हो तो उसमें क्या क्या समस्या आ सकती है बताओ। तो क्या क्या समस्या आ सकती है? कोई समस्या है और आप उसको सॉल्व करना चाहते हैं तो उसमें क्या समस्या आ सकती है? तो भैया देखो, एल्गोरिथम आ सकती है, नहीं आ सकती है। भाई एल्गोरिथम तो और हेल्प करेगा ना कुछ, आप क्या एनालॉगी आ सकती है? नहीं आ सकती है। ह्यूरिस्टिक आ सकती है, अनुमान लगाना आ सकती है, नहीं। अनुमान तो डिसीजन जब लेते हैं तो अनुमान लगाते रहते हैं, लेकिन जो मेंटल सेट होता है ना, आपका जो माइंड सेट होता है वो समस्या बनता है। मतलब क्या है, आपने ये सोच ली कि नहीं यार लड़की तो हमेशा खराब होती है, या लड़का हमेशा खराब होता है, या एटा के लोग हमेशा खराब होते हैं। अब मैं करंट अफेयर्स पढ़ाते हैं और एटा से एक पर्सन बोलता है कि एटा में तो बहुत डकैती होती है ना भैया, कहा ये तुम ऐसा मेंटल सेट है। अब उसको मान लो, अब उसको मान लो एस, एसडीएम बना के भेज दिया जाए एटा में, तो उसका मेंटल सेट ही ऐसा रहेगा, तो लगता है वो कोई समस्या को सही से हैंडल कर पाए, मतलब उसका पहले ही से मेंटल सेट ऐसा है कि उसने कुछ सोच रहा है। तो मेंटल सेट डिसीजन लेने में दिक्कत क्रिएट करता है, मानसिक समूह। ठीक है, ये आपका सिंपल आंसर था, क्लियर है, पढ़ लेना। Which of the following decision making style takes longer time? Longer time किसमें लगता है, कौन से डिसीजन लेने में? तो भैया देखो, डिसीजन लेने में डायरेक्टिव स्टाइल क्या होती है, जिसमें कोई एक ऑफिसर आपको डायरेक्शन दे देता है कि ये कर लो, तो इसमें तो नहीं टाइम लगेगा। None of the above option होगा नहीं। बिहेवियरल स्टाइल क्या है कि जो आपका बिहेवियर है उसी को कर लोगे। एनालिटिकल में लगेगा ना कि भैया आपको पूरा एनालिसिस करना पड़ेगा और सोचना पड़ेगा, पूरे ऑप्शन देखने पड़ेंगे, पूरा उनका इफेक्ट देखना पड़ेगा, सब ऑप्शन को देखना पड़ेगा, बेस्ट ऑप्शन को चुनोगे, फिर ऐसे डिसीजन लोगे, तो आंसर हो गया एनालिटिकल स्टाइल। कितना सरल है बताओ, ऐसे ऐसे सवाल आते हैं। अब बोलते हो सर हमसे interpersonal skill, decision making ability और कम्युनिकेशन नहीं आता। तीनों हमने आज करा दिए हैं और अच्छे से क्वेश्चन देख लो, दस साल के लगा लोगे, पांच साल का भी लगा लोगे, काम हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, the proportion of various sectors in a pie chart is directly proportional. अरे ये तो मैथ का क्वेश्चन आ गया भैया, ये डिसीजन मेकिंग में थोड़ा सा आ गया क्वेश्चन। जैसे ये है, किसी चीज को ऐसे दिखाया जाता है, एक पोर्शन को ऐसे दिखा दिया, दूसरे पोर्शन को ऐसे दिखा दिया, तीसरे पोर्शन को ऐसे ऐसे दिखा दिया, चौथे पोर्शन को ऐसे दिखा दिया। तो ये जो दिखाया गया है पाई चार्ट में, ये किसको दिखाता है? तो इसको एंगल को दिखाता है ना, कितना एंगल बना रहा है। तो पेरीमीटर ऑफ सेक्टर, पेरीमीटर नहीं दिखाता है, एंगल ऑफ सेक्टर्स दिखाता है कि कौन सा सेक्टर, मान लो ये ये जगह दी गई है पुलिस को रहने की, तो पुलिस को दिखा देगा। ये दे दी मान लो आम आदमी को, उसको दिखा देगा, ऐसे करके। तो ये क्या एंगल ऑफ सेक्टर्स को दिखाता है। क्लियर है? ये भी बहुत कॉमन सेंस वाला बी इसका ऑप्शन था। अब हम देख लेते हैं match the following with second. यहां पर बिल्कुल ये ये ना ये डिसीजन मेकिंग से सवाल है, ना ये कम्युनिकेशन से सवाल है, बस थोड़ा कॉमन सेंस का सवाल है। अब देखो, अब मिलाना है। ऑल मैन आर मोर्टल, सभी इंसान क्या है भाई साहब, मरने वाले, मतलब मॉर्टल है जो नश्वर है, समझ गए। No man are perfect, no लगा नेगेटिव शब्द है। Some student are intelligent, some लगाए, और some farmers are not rich. तो यहां देखो तो पार्टिकुलर अफर्मेटिव, पार्टिकुलर मतलब पार्टिकुलर पॉजिटिव बातें हो रही है, तो पार्टिकुलर पॉजिटिव बात करना सी से हो रही है, तो इसका ऑप्शन दिख गया सी का फोर। तो सी का फोर इसमें है ए और डी में, चलो एक में से चुन गए। सम फार्मर्स और नॉट रिच, तो कुछ जो पार्टिकुलर नेगेटिव बात हो रही तो इसका हो गया डी, डी का दो हो गया, तो डी का दो हो गया, तो डी का दो इसमें भी दिया है। अरे चलो और देख लेते हैं। नो मैन आर परफेक्ट, तो ये यूनिवर्सल नेगेटिव बात हो गई, नेगेटिव बात हो गई, नो परफेक्ट और यूनिवर्सल बात है, तो बी का टू हो गया, बी का बी का वन हो गया, बी का वन हो गया, तो बी का, तो डी ऑप्शन इसका हो गया। ऐसे निकाल लो, बहुत सरल था, तो डी इसका आंसर था, डी इसका आंसर था। देख रहे हैं, ऑल मेन आर मॉर्टल, ये यूनिवर्सल पॉजिटिव बात है। No man are perfect, no लगा तो नेगेटिव बात है, तो यूनिवर्सल नेगेटिव बात हो गई। ऐसे करके कर लेना, ठीक है। Which one of the following refers to the framing effect? Framing effect क्या होता है? तो आपने देखा होगा जब फ्रेमिंग जो इफेक्ट होता है in the context of decision making, तो डिसीजन मेकिंग में फ्रेमिंग इफेक्ट क्या होता है? तो आप जब, जब देखो, हम एक एग्जांपल दे रहे हैं, आप फ्लिपकार्ट पर जाते हो, चीजों को किस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है, एकदम ऐसी पैकिंग ऐसा दिखाया जाता है, आपको लगता है यार कितनी अच्छे शूज हैं एडिडास के, चलो ले लेते हैं, समझ गए, कितने अच्छे पूमा के शूज हैं दिखेंगे। तो चीजों को ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है, आप डिसीजन ले लेते हो, उसी को बोलते हैं फ्रेमिंग इफेक्ट, समझ गए। तो the way in which options are presented, कि ऐसे ऑप्शन दिखाए जाएं जिससे आपका डिसीजन, अ, चेंज हो जाए, आप सिलेक्शन कर लो, उसको बोलते हैं फ्रेमिंग इफेक्ट, ऐसे फ्रेम किया जाए, समझ गए। तो इसको बोलते हैं ए। फ्रेमिंग इफेक्ट क्या है कि जो आपके डिसीजन है वो आपके प्रेजेंटेशन से इफेक्ट हो जाए, कि जो चीजें दिखाई गई हैं उससे, ठीक है। अब ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये थोड़ा नोट्स बना लेना, इसके नोट्स बना लेना कि एक अत्याधिक सामंजस्यपूर्ण समूह में सदस्यों की महत्वपूर्ण मूल्यांकन निर्णय लेने की क्षमताओं को खोने की प्रवृत्ति को कहा जाता है। कि जैसे मान लो दस दोस्त बैठे हैं बहुत अच्छे से, समझ गए, और एक कोई पर्सन आ रहा है और उस पर, वो पर्सन कुछ कुछ सही बात बोल रहा है, लेकिन तुम्हारे समूह का जो एक दोस्त है उसका विरोध कर रहा है, लेकिन वो सही बोल रहा है, लेकिन जो दोस्त आपका है उसका आप दस के दस ही सपोर्ट करने लगते हैं, तो उसको क्या बोला जाता है? आपने एक लॉजिकल चीज का विरोध करने लगे दोस्ती के कारण, तो इसको बोला जाता है ग्रुप थिंक। मतलब आप क्या कर रहे हो, ग्रुप की तरह सोच रहे हो, ग्रुप में एक पर्सन जैसा सोच रहा है वैसा ही सोचेंगे, अपनी बुद्धि नहीं लगा रहे, अपना लॉजिक नहीं लगा रहे, अपनी रेशनल थिंकिंग को नहीं लगा रहे, तो उसको ग्रुप थिंक बोलते हैं। इसके नोट्स बना लो, ग्रुप थिंक पर क्वेश्चन आ सकता है कि जब पर्सन अपनी रेशनल थिंकिंग को भूल जाता है, अपनी लॉजिकल थिंकिंग को भूल जाता है, कि वो जिस ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा है उसी की बात मानने लगते हैं, उसको ग्रुप थिंक बोला जाता है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। The decision making style that overly concerned with keeping everyone happy, समझ गए कि सभी लोग खुश रहें, तो ऐसे बिहेवियर को क्या बोला जाता है, उसको बिहेवियर स्टाइल बोलते हैं। उसका बिहेवियर है सबको खुश रखना। एनालिटिकल स्टाइल नहीं है, डायरेक्टिव स्टाइल नहीं है। डायरेक्टिव स्टाइल तो वो होती है ऊपर से कोई डायरेक्शन दे। कंसेप्चुअल स्टाइल क्या है, कंसेप्ट से रिलेटेड हो, तो ये बिहेवियर स्टाइल होता है कि सबको खुश करने की कोशिश करते हैं। ये भी सरल था, समझ गए। Which one of the following is not rule for estimating the likelihood of outcomes of any decision, समझ गए।
तो ये थोड़ा इसके नोट्स बना, ये क्वेश्चन कठिन है, थोड़ा ऐसे क्वेश्चन का थोड़ा छोड़ना रहता है, कभी कभी छोड़ दो। किसी भी निर्णय के परिणामों की संभावनाओं का अनुमान लगाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा नियम नहीं है? तो एक नियम नहीं है, नॉट, तो ये किसी एक साइंटिस्ट ने दिया था, समझ गए। तो किसी का नहीं, आ, तो असेसिंग द यूटिलिटी ये तो दिख रहा है ऑप्शन, समझ गए। अवेलेबिलिटी ये भी ऑप्शन दिख रहा है, एडजस्टमेंट ये भी, देखते हैं इसमें क्या दिया है। बी का आंसर देखो, इसका आंसर क्या ए। तो रूल्स फॉर, अभी इसके नोट्स बना लेना, rules for estimating the likelihood of outcomes of any decision. कोई डिसीजन ले रहे हो और उसका आउटकम क्या होगा वो डिपेंड करेगा किस पर, वो करेगा भाई साहब रिप्रेजेंटेटिवनेस पर, अवेलेबिलिटी पर और एडजस्टमेंट पर। ये नोट्स बना लो, समझ गए। ये तीन चीजों पर डिपेंड करता है, लिख लो, तो ये पूछा जा सकता है दोबारा ना, तो छोड़ भी सकते, इतने क्वेश्चन नहीं आएंगे। अब हम देख लेते हैं, in a valid standard form of categorical syllogism if predicate term is distributed in the conclusion then it must be distributed. ये भी क्वेश्चन वैसा है, इसको क्वेश्चन को छोड़ो, ये अलग ही टाइप का है, ऐसे क्वेश्चन पर आपको नहीं करना, इसका सॉल्यूशन पढ़ना तो पढ़ लेना। प्रोबेबिलिटी इज एन एट्रीब्यूट, तो ये बताओ प्रोबेबिलिटी जो है, जो संभाव्य, जो संभावना हम लगाते हैं वो क्या है, क्या है संभावना लगाते हैं वो क्या है? तो भैया ये क्या है, एक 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 क्या है, एक एक इंडक्टिव आर्गुमेंट होगा ना, क्या होगा, इंडक्टिव आर्गुमेंट। तो देखो लिखा भी है, तो जो हम संभावना लगाते हैं वो क्या है, इंडक्टिव आर्गुमेंट है, जो आपके अंदर होता है। संभवतः एक प्रेरक तर्क की एक विशेषता है, प्रेरक तर्क क्या है, एक प्रेरक तर्क एक तर्क है जिसका उद्देश्य तर्ककर्ता द्वारा पर्याप्त मजबूत होना होता है कि नहीं ऐसा होगा, समझ गए। तो ये भी ऐसा है कि इंडक्टिव आर्गुमेंट होता है। इसके भी नोट्स बनाना है कि प्रोबेबिलिटी क्या होती है। अब देख लेते हैं which of the following decision makers are tend to be good at discovering creative solution. कौन से लोग होते हैं जो बहुत ज्यादा क्रिएटिव सॉल्यूशन लेते हैं, समझ गए। क्रिएटिव सॉल्यूशंस कौन कौन ले सकता है, समझ गए। जो बताओ which of the following decision makers, निम्नलिखित में से कौन सा निर्णय निर्माता समस्याओं के रचनात्मक समाधान खोजने में अच्छा है? क्या वो डायरेक्टिव स्टाइल वाला कर सकता है? तो डायरेक्टिव स्टाइल वाला तो नहीं कर सकता है कि इसको डायरेक्शन दी जाती कि ऐसा ऐसे सोचना, तो वो दिमाग नहीं चला पाएगा। Anal, analytical style decision maker अभी कंफ्यूज है। Conceptual style decision maker, behavioural style, ये बिहेवियर वाला नहीं है, उसका आदत होगा, जिस पर्सन की जैसी आदत होगी और बार बार वही रिपीट करेगा तो उसमें अलग अलग टाइप का तो डिसीजन नहीं ले सकता। तो मुझे लगता है जिसके कंसेप्ट अच्छे से क्लियर होंगे, जब उसके कंसेप्ट क्लियर होंगे तब वो अच्छे से सोचेगा और अच्छे से डिसीजन ले पाएगा और एक इनोवेटिव डिसीजन ले पाएगा। सी इसका आंसर है कि कंसेप्चुअल जो स्टाइल डिसीजन मेकर्स हैं जो कुछ इनोवेटिव डिसीजन लेते हैं कि नहीं चलो ये अच्छा होगा, ये अच्छा होगा। तो यही बहुत सरल क्वेश्चन था, ऐसे ऐसे क्वेश्चन होते हैं। अब देख लो, feedback is the is to effectively manage behaviour and improve performance, it is form of. तो भैया कि प्रतिक्रिया का उपयोग व्यवहार को प्रभावी ढंग से प्रतिबंधित करने और प्रदर्शन में सुधार करने के लिए किया जाता है। जैसे आप मेरी वीडियो पर कमेंट करोगे और बताओगे कि मैंने कैसा पढ़ाया है, थ्योरी को कैसे पढ़ाया है, और क्वेश्चंस को तो थोड़ा थोड़ा फास्ट पढ़ाया है जिससे आप लगाओ, इसके सॉल्यूशन को पढ़ो। मेरा मकसद क्या था कि आपको समझाया जाए कि कैसे पढ़ना है, कैसी चीजें करनी है। क्वेश्चंस तो आप लगाओगे, सॉल्यूशन को पढ़ोगे, ऑटोमेटिक समझ में आएंगे। तो आप फीडबैक दोगे, तो फीडबैक क्यों दिया जाता है, कैसे दिया जाता है, ये आपको बताना है। तो फीडबैक जब दिया मास कम्युनिकेशन में, इनफॉर्मल कम्युनिकेशन में, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में, तो यही इसका आंसर होगा। इंटरपर्सनल जो कम्युनिकेशन है उसमें हमें फीडबैक देते हैं। इंटरपर्सनल का मतलब क्या है, जब हम दो लोगों से बात करते हैं या तीन से कई से, तो उसमें फीडबैक भी दिया जाता है। मास कम्युनिकेशन में जरूरी नहीं कि आप फीडबैक दे दो, एक पर्सन बोल रहा है बस आप सुन रहे हो, समझ गए। तो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन के अंदर सब आ जाता है, ठीक है। तो सी इसका आंसर होगा, सी इसका आंसर है। तो feedback is a form of interpersonal communication, ठीक है, इसका क्या है, एक फॉर्म है। आगे देख लेते हैं, which one of the following is a basic method of effecting behaviour change. कि किसी का बिहेवियर, बिहेवियर चेंज करना चाहते हो, किसी का व्यवहार, व्यवहार परिवर्तन करना चाहते हो, तो आपको क्या करना पड़ेगा, कि उसकी रिकॉर्डिंग करनी पड़ेगी, गलत है। क्या उसका ऑप्टिमल रेस्ट करना पड़ेगा, गलत है। क्या रिदमिक इवोल्यूशन करना पड़ेगा, गलत है। भैया उससे बात करो ना, बात करोगे तभी कर पाओगे। अब देखो 2021 में csat में आए सवाल, कितने सरल सरल सवाल हैं। अब बताओ, ऐसे ऐसे सवाल आ जाते हैं, लोग तो भी गलत करके आ जाते हैं। किसी के व्यवहार को चेंज करना पड़ोगे, आप मेरे व्यवहार में कुछ चेंजेस चाहते हैं, मेरे पढ़ाने के तरीके में कुछ चेंजेस चाहते हैं या कुछ नया चाहते हैं, तो आप मुझे जब मुझसे बात करोगे तभी तो करवा पाओगे ना, तो कैसे करेंगे। तो भैया कम्युनिकेशन से, संचार से, तो इसका आंसर ए है, सिंपल है, इसमें क्या ही सोचना है, यही तो कम्युनिकेशन का पार्ट है। अब हम देख लेते हैं according to communication as a mutual transaction model. तो होता क्या है कि जब हम कम्युनिकेशन करते हैं तो उसको म्यूचुअल ट्रांजैक्शन मॉडल बोलते हैं। मतलब क्या, हम एक पर्सन से बात कर रहे हैं, वो हमसे बात कर रहा है, हम ट्रांजैक्शन कर रहे हैं एक दूसरे से। किसका ट्रांजैक्शन हो रहा है, हमारे विचारों का, हमारी भाषाओं के, हमारे शब्दों के, हमारे थॉट का, ठीक है, इसका ट्रांजैक्शन हो रहा है। तो ये ट्रांजैक्शन बिटवीन पीपल is कैसा है, क्या यह इंटरप्रिटेटिव है, वो हमारी बात को इंटरप्रिटेट कर रहा है, क्या केवल वो इंटरेक्टिव है, हम दूसरे से इंटरेक्ट कर रहे हैं, क्या वो साइमल्टेनियस है, एक दूसरे हमने बोला उसने भी कुछ बोला, क्या वो साइमल्टेनियस है और इंटरेक्टिव है, हाँ सही बात है, वो हमारे साथ साइमल्टेनियसली बात भी कर रहा है और इंटरेक्टिव भी है। तो दोनों ऑप्शन, तो सबसे अच्छा ऑप्शन डी है, दोनों चीजें एक साथ हो रही है, इंटरेक्टिव भी हो रहा है और हम उससे साइमल्टेनियस बात भी कर रहे हैं। क्लियर है, तो ये इसका डी ऑप्शन है।
Which one of the following is not included in para language? Para language में कौन नहीं इंक्लूडेड? देख रहा पैरा लैंग्वेज हमने पढ़ाया, ये बार बार आ रहा है, 2021 में भी पूछ लिया, 2020 में भी था। तो पैरा लैंग्वेज में वॉइस क्वालिटी होती है, स्पीच रेट होता है, पिच होता है, ये भी होता है, ये भी होता है, ये वो, लेकिन वर्बल इंटरेक्शन नहीं होता है। समझ गए? तो बी इसका आंसर है, मौखिक बातचीत नहीं आएगी। समझ गए? तो हमने पैरा लैंग्वेज पहले ही समझा दिया। पैरा लैंग्वेज क्या है? लैंग्वेज का स्टडी करना कि जिसमें पिच क्या है, एम्पलीट्यूड क्या है, स्पीड क्या है, समझ गए ये सब। आगे चलते हैं, चलो बहुत बढ़िया। Communication that saves time and facilitate coordination in a organisation is called. संचार जो समय बचाता है और बहुत जल्दी से जिसमें बातें होती हैं वो क्या होता है? डाउनवर्ड कम्युनिकेशन में बातें जल्दी होती हैं, नहीं होती हैं। अपवर्ड कम्युनिकेशन में जल्दी बात होती है, नहीं होती, नीचे से ऊपर बहुत टाइम लगता है। न्यूट्रल कम्युनिकेशन हमने पढ़ाया ही नहीं, ऐसी ऑप्शन है। लेटरल कम्युनिकेशन में बहुत बातें होती हैं। एक पर्सन है, उसने यहां बातें पहुंचाई और तुरंत इसने इसने इससे इससे तुरंत एकदम। आपने लेटरल कम्युनिकेशन गांव में देखो, चार पांच औरतें बैठ जाती हैं, सेम लेवल पर होती हैं, समझ गया, कोई कोई अधिकारी नहीं होती है, सब भैया सब खाना बनानी, मतलब घर में खाना बना रही हैं या जो भी छोटी मोटी जॉब कर रही हैं। फिर एक कोई बात हो जाए, अरे बहन उसके घर में देखा नई साड़ी लेके आई है, कितना खर्च करती है, पूरा पति का पूरा सैलरी खत्म कर दे। हाँ बहन, और वो पूरा एक एक घंटे के अंदर पूरी बात पता चल जाएगी कि उस औरत ने भाई साहब बीस हजार की साड़ी खरीदी है, समझ गया। तो ये लेटरल कम्युनिकेशन ऐसा ही ऑफिस में होता है। तो लेटरल कम्युनिकेशन में बहुत फास्ट कम्युनिकेशन होता है, ठीक है। तो सी इसका आंसर है, समझ गए। ये हमने पढ़ाया भी आपको lateral communication. Communication will be effective, communication कब इफेक्टिव होगा, संचार प्रभावी होगा यदि, ये कब प्रभावी होगा? तो देखो ये इसमें कंफ्यूजन था, लेकिन मैंने इसको गलत लगाया था 2021 में जब मेरा सिलेक्शन हुआ था, तो इस पेपर को हमने देके आए थे, तो मुझे लगा था मैंने जो ऑप्शन चुना वो सही होगा, लेकिन मेरा गलत हुआ था। अभी बताएंगे क्यों गलत हुआ था। कि हुआ क्या था, डिलीवर स्लोली एंड क्लियरली, तो ये तो गलत है। स्लोली एंड क्लियरली मतलब डिलीवर यूजिंग अप्रोप्रिएट मीडिया, ये भी कोई लेना देना नहीं। Received as intended by the sender, हमने यही लगाया था, हमने यही लगाया था, समझ गए। इसमें दिया है लेकिन आंसर जो है ये डी दिया है, कमीशन ने आंसर इसका डी दिया है। दोनों के हम आंसर आपको बता रहे हैं, कंसेप्ट क्लियर करते हैं। मैंने ऑप्शन कौन सा चुना था कि received as intended by the sender. हम अभी आपको पढ़ा रहे हैं, ठीक है, हम आपको अभी पढ़ा रहे हैं, और आप इस इस वीडियो को 10 साल बाद देखो, ठीक है, आपको सब समझ में आएगा कि हाँ योगेंद्र सर क्या पढ़ाना चाह रहे हैं। लेकिन जो आपका पढ़ा, मेरा जो मैसेज देने का मकसद था, उसका पर्पस क्या था, आपको जॉब लेना। क्या आप 10 साल बाद जॉब दोगे? नहीं दोगे। एग्जाम दोगे? नहीं दोगे। हो सकता है कि जो हमने मैसेज भेजा वो आपको रिसीव तो हो गया जैसे मैं देना चाह रहे थे, लेकिन वो गलत टाइम पर हुआ, इसलिए ये ऑप्शन गलत हो जाता है। अब मुझे समझ में आता है।
लेकिन जो रिसीव्ड इमीडिएटली मैसेज में दूं और तुरंत रिसीव्ड हो जाए, ये पर्पज है। अभी एग्जाम 8 दिसंबर को हो रहा है, मैंने ये वीडियो बनाई, आप कल देख लो, आपको सही टाइम पर वीडियो मिल गई, सही टाइम पर मैसेज मिल गया, तो ऑप्शन डी सही था, इसलिए सही है। ठीक है, ये भी सही था लेकिन ये टाइम के कारण गलत हो गया ऑप्शन। ठीक है, चलो इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या है कि ये टाइम से रिसीव हो। Sleeping on a problem, sleeping on a problem is a form of, तो कभी-कभी ये क्या होता है, आपने देखा होगा कि जो लोग डिसीजन मेकिंग को पढ़ते हैं, बड़े-बड़े मैनेजर्स होते हैं, उनको पढ़ाया जाता है किसी समस्या पर बैठ जाना। जैसे मुर्गी अंडे के ऊपर बैठ जाए तो उसको क्या बोलते हैं, अंडे सेना बोलते हैं ना। तो मुर्गी क्या करेगी, उस अंडे के अंदर से चूहा निकालने की कोशिश करती है। जब पर्सन प्रॉब्लम पर बैठ जाना, उसका मतलब ये होता है कि आप सोचे जा रहे हो कि क्या सॉल्यूशन निकाला जाए, क्या निकाला जाए, क्या निकाला जाए, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं इंक्यूबेशन टाइम। उसको क्या बोलते हैं, इंक्यूबेशन। तो ये लिख लेना कि प्रॉब्लम पर बैठना क्या कहलाता है, इंक्यूबेशन बोलता है कि उसका सॉल्यूशन निकालना। ठीक है, इंक्यूबेशन कहलाता है। Sleeping in a problem is a way to facilitate insight, उसके बारे में जानना, समस्या के बारे में और सोचना, जानना। आपने देखा होगा आर्किमिडीज को एक समस्या दी गई थी कि ये जो हार है ये सही हार है या गलत हार है, तो सोचता है, बैठा रहता है, बैठा रहता है, और एक दिन चिल्लाते चिल्लाते आता है यूरेका यूरेका। तो क्या है ये, वो पहले समस्या पर बैठा रहा, सोचता रहा, सोचता रहा, फिर उसको सॉल्यूशन मिला। ठीक है, चलो, purposely manipulating information in communication process is called, कि आप अपने उद्देश्य के साथ किसी कम्युनिकेशन को क्या करते हो भाई साहब, मैनिपुलेट करते हो, तो उसको क्या बोला जाता है। तो जब मैनिपुलेट करते हैं तो क्या बोलते हैं, हमने पहले ही बताया, फिल्टरिंग बोलते हैं। फिल्टरिंग देख रहा, फिर आ गया ये फिल्टरिंग बहुत पूछा जाता है, इसको लिख लो कि जब एक अधिकारी अपनी बातों को ऐसे रखता है जो उसको चाहता है कि जिसमें उसकी प्रशंसा हो, जिसमें उसका प्रमोशन हो, तो उस उन्हीं बातों को लेके जाता है, और जो गांव की बातें, जो समस्या उनको नहीं रखता है, तो उसको फिल्टरिंग बोलते हैं। देख रहे हैं 2021 में भी आया, 2020 में भी आया फिल्टरिंग। तो फिल्टरिंग कंसेप्ट को आपको पता कर लेना है। ठीक है, आगे चलते हैं। फिल्टरिंग के बाद communication among members of the same group, जब सेम ग्रुप के लोगों में जो बातें होती हैं, कम्युनिकेशन होता है, उसको क्या बोलते हैं। तो भैया जब सेम ग्रुप क्या होता है, ये अधिकारी है, इसके ऊपर या नीचे से ऊपर होगा तो ये अपवर्ड कम्युनिकेशन, ऊपर से नीचे होगा तो डाउनवर्ड कम्युनिकेशन। सेम लेवल पर जब होते हैं तो क्या बोलाते हैं, लेटरल कम्युनिकेशन या हॉरिजॉन्टल कम्युनिकेशन। तो लेटरल कम्युनिकेशन बहुत पूछा जाता है, ये यूपीपीसीएस का सबसे फेमस क्वेश्चन है। लेटरल कम्युनिकेशन, एक्टिव कम्युनिकेशन और क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, अभी क्या बताया हमने, फिल्टरिंग, ये बार बार पूछे जाते हैं बदल बदल के। तो भैया लेटरल कम्युनिकेशन, ठीक है, चलो आगे चलते हैं। लेटरल कम्युनिकेशन आपको समझ में आ गया होगा।
अब हम देख लेते हैं, ये कॉमन सेंस वाला सवाल था, with reference to the interpersonal communication in a organisation, एक ऑर्गेनाइजेशन में इंटरपर्सनल कोई कम्युनिकेशन हो रही है, which of the following statement is correct, कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? तो an efficient communication is not always effective. तो कोई मान लीजिए हम इफिशियंट बात कर रहे हैं, बहुत अच्छे से कम टाइम में हम पढ़ा रहे हैं, तो जरूरी नहीं है कि ये ऑलवेज इफिशियंट हो। कोई स्टूडेंट है जिसको कम समझ में आता है उसके लिए नहीं होगा इफिशियंट, तो सही बात है, ये ये तो सही बात हो गई। An effective communication is not always efficient, को मैं बहुत अच्छे से समझा पा रहे हैं, जरूरी नहीं है कि कि दो घंटे में जो बता पाए उतनी बातें हो पाए, ये भी बात सही है, ऐसा भी होता है। तो दोनों ऑप्शन सही है। तो भाई साहब बोथ वन एंड टू करेक्ट, ये तो बिल्कुल रीजनिंग वाला सवाल था, बिल्कुल रीजनिंग वाला, तो इसमें सी ऑप्शन सही थे। ऐसे ऐसे सवाल आ जाते हैं 2021 में, देख रहे हो। चलो आगे चलते हैं। The most frequently cited source of interpersonal conflict, तो इंटरपर्सनल जो कंफ्लिक्ट होता है, लोगों में लड़ाई झगड़े होते हैं कंपनीज में या ऑर्गेनाइजेशन में, वो क्यों होते हैं, क्या रीजन रहता होगा? जब किसी में मन मुटाव होता है तो क्यों होता है? मन मुटाव सॉल्व भी हो सकता है, उसका सॉल्यूशन भी मिलता है, लेकिन लोगों में सॉल्यूशन नहीं हो पाता है, तो क्यों भाई साहब होता है मन मुटाव, उसका आपको रीजन देना है। तो भैया इसका रीजन है पुअर कम्युनिकेशन होता है। जब कम्युनिकेशन नहीं करोगे, जब कम्युनिकेशन करोगे तो अपनी अपनी समस्याओं को रखोगे, अपनी समस्या को रखोगे तो चीजें सॉल्व होंगी। तो poor communication is the main reason, ठीक है। तो ये भी बहुत सरल था, पुअर कम्युनिकेशन होता है इसलिए लोगों में मनमुटाव हो जाता है। आप सही से बात कर लें, टाइम से बात कर लें तो ऐसा कुछ नहीं हो, अच्छे से लोग अपनी समस्या को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा मॉडल पारस्परिक संचार की गतिशीलता पर जोर देता है? कौन सा इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन मॉडल को क्या बोलते हैं? तो अभी हमने एक क्वेश्चन कराया था, उसमें बोला था, उसको बोलते हैं ट्रांजैक्शन मॉडल। नोट्स बना लो इसके, नोट्स बना लो, नोट्स बना लो। जो हम बात करते हैं उस मॉडल को क्या बोलते हैं? ट्रांजैक्शन मॉडल बोलते हैं। ना तो गलत कर दोगे आप, ना तो लोग इंटर, इंटरैक्टिव मॉडल लगा देते, नहीं, लाइनियर मॉडल बना देते, नहीं। तो भैया ट्रांजैक्शन होता है थॉट का, लेन देन का मॉडल है ये, ठीक है। तो ये इसका सी आंसर होगा। बहुत सरल सरल क्वेश्चन आते हैं, जो हमने पढ़ाया है उसी से आते हैं। Which of the following is not an obstacle in mindful listening? जब आप सही से सुनते हो तो उसमें कौन सा बाधा नहीं है? तो बाधा नहीं है, प्री प्री जजमेंट पहले से कर लिया, ये तो बाधा है, पहले से अपने दिमाग में कुछ निर्णय ले लिया, समझ गए। मैसेज ओवरलोड भी, ज्यादा मैसेज ओवरलोड लेके आ रहे तो भी बाधा है। कॉम्प्लेक्सिटी है मैसेज में, ये भी बाधा है। लेकिन डुअल पर्सपेक्टिव बाधा नहीं है, किसी चीज को आप कई तरीके से देखते हो, ओपन माइंड के साथ देखते हो, ये बाधा नहीं है। तो अच्छे सोचने में दोहरा दृष्टिकोण बाधा नहीं है, बी इसका ऑप्शन होगा, ठीक है। और देख लेते हैं, व्यक्ति के काम के घंटों का अनुमानित कितना प्रतिशत पारस्परिक संचार में लगा हुआ है? मतलब जो भी पर्सन अपना टाइम रखता है तो इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में कितना जाता है, मतलब जो उसका पूरा टाइम है वो दूसरे से बात करने में कितना जाता है। लोग अपने आप से तो बहुत कम बात करते हैं ना, आप देखो आप अपने आप से कभी बात करते हो? नहीं करते हो। जब भी हम बात करते हैं दूसरे से बात करते हैं। तो आप देखोगे इंटरपर्सनल में आप देखोगे 80 से 90 परसेंटेज टाइम चला जाता है दूसरे से बात करने में, 10% अपने से कम बात करते होंगे। तो ये भी बहुत सरल था, कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन था, समझ गया। कंट्रोवर्सी ऑलवेज इन्वॉल्व्स, जब भी कंट्रोवर्सी होती है विवाद हमेशा शामिल होता है, किसमें होता है, समझ गए? तो किसके कारण होता है? डिसएग्रीमेंट के कारण होता है। जब हमारा किसी से असहमति होती है विवाद हो जाता है, तभी तो होती है। अरे विवाद किसी से क्या होता है कि किसी ने एक थॉट आपके सामने बोला कि ऐसा है, आपने बोला नहीं है ऐसा, लड़ने लगे बस। कहीं भी देख लो, तुमने बोला ये जमीन मेरी है, हमने उस पर असहमति जता दी कि नहीं ये जमीन तुम्हारी नहीं है, आज मैं एक्सेप्ट कर लेते तो क्यों हो जाता। तो सबसे अच्छा ऑप्शन क्या था भाई साहब? डिसएग्रीमेंट, डिसएग्रीमेंट, समझ गए? आपने बोला कि सर आ, आप, आ, आप, आ, आप बहुत अच्छा पढ़ाते, मैंने बोला नहीं पढ़ाते, लड़ाई हो जाएगी। आपने बोला सर आप खराब पढ़ाते हैं, मैंने बोला नहीं पढ़ाते हैं, समझ गए? तो विवाद हो सकता है। ऐसी चीजें आपको पता होनी चाहिए। चलो आगे चलते हैं। In order to satisfy the psychological needs of competence, relatedness and autonomy and effective repertoire, which of the skill are necessary? क्या आप जिंदगी में चाहते हो कि आपकी बहुत ग्रोथ हो, आप बहुत आगे जाओ, आपकी जिंदगी में बहुत प्रेम हो, चैन हो, तो क्या होना चाहिए? हमने पहले ही बता दिया था, इसका आंख बंद करके आंसर दे दिया करो, interpersonal skill. Interpersonal skill है, कितनी देर से पढ़ा रहे थे आप बताओ, आप लोग बताओ, बोल रहे थे कि interpersonal skills कितनी जरूरी है, वही ऑप्शन में पूछ लिया 2021 में। ठीक है, आगे चलते हैं, डी इसका आंसर है, पहले ही बता दिया। आप चलते हैं, which one of the following is not a way of thinking in order to solve the problem, कि कौन सी प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं वो एक, एक, एक पार्ट नहीं है। एल्गोरिथम भी पार्ट होता है, ट्रायल एंड एरर भी पार्ट होता है, हेरोस्टिक पार्ट होता है, एनाग्राम्स नहीं होता है, ये तो शब्दों को बनाना रहता है, तो ये तो बहुत सरल था। एनाग्राम क्या होता है? शब्दों को बनाना, समझ गए, मीनिंग बनाना। तो एनाग्राम क्या होता है? नेट ऑफ वे ऑफ थिंकिंग, ये क्या है? ये वर्ड होता है, वर्ड जो होते हैं उनको बनाना रहता है। तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लेता बहुत सरल सरल। प्रॉब्लम सॉल्विंग जो प्रोसेस होता है एसेंशियली एन एक्सकर्शन थ्रू, कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हो तो किसके थ्रू होगा बताओ, <coughs> बताओ किसके थ्रू होगा? तो आप देखोगे इसमें क्या है, प्रॉब्लम स्पेस होना चाहिए, उसके थ्रू जो समस्या दी गई है वो हमारे पास होनी, तभी तो हम प्रॉब्लम सॉल्व कर पाएंगे। तो ये भी देख लो, problem space refers to entire range of component, कि कोई समस्या दी गई है तो उस प्रॉब्लम, उस प्रॉब्लम का स्पेस होता है कि वो समस्या क्या है, समस्या में क्या क्या दिक्कतें हैं, तब उसका ही तो हम सॉल्यूशन निकाल पाएंगे। तो प्रॉब्लम स्पेस बोलते हैं उसको। Which one of the following is a version of divide and conquer strategy, तो निम्नलिखित में से कौन सा समस्या समाधान में विभाजन और विजय रणनीति का एक संस्करण है? तो कोई समस्या होती है तो लोग उसको ऐसे सॉल्व करते हैं, पहले डिवाइड कर लेते हैं समस्या को, फिर धीरे धीरे उसको सॉल्व करते हैं। तो इसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं शायद मींस एंड एनालिसिस, समझ गए, सी इसको बोलते हैं, दूसरा नाम इसका यही है। तो ये डिवाइड एंड कंक्वर स्ट्रेटेजी का दूसरा नाम है मींस एंड एनालिसिस, कि मान लो ये है सॉल्यूशन और उसका समस्या ये है, फिर हम ऐसे कर करके थोड़ा थोड़ा तोड़ तोड़ के उसका सॉल्यूशन निकालते हैं, फिर सोचते हैं कि इसका ये होगा, इसका ये होगा, तो इसका नाम ये भी होता है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। If a person attempt to solve a problem on the basis of his past experience, अपने पुराने भूतकाल के आधार पर कोई समस्या को सॉल्व करता है तो उसको क्या बोलेंगे? तो उसके पहले जो अपना जो दिमाग में उसके चल रहा है, दिमाग में जो सेट बन गया उसके अकॉर्डिंग करेगा काम, तो उसको मेंटल सेट बोलते हैं। समझ गए? अब किसी लड़की से झगड़ा हो गया तो उसके दिमाग में ये रहेगा कि लड़की खराब है, और कोई लड़की उससे दोस्ती करने आ रही है या कोई लड़की के सामने कोई लड़का दोस्ती करने आ रहा है, लड़की ने पास्ट में ऐसा देखा है कि किसी लड़के ने धोखा दिया है, तो उसके दिमाग में एक बन जाए कि नहीं लड़के तो खराब होते हैं, तो वो डिसीजन लेगा उसी के आधार, तो उसको ऐसा बोलते हैं मेंटल सेट। समझ गए? तो मेंटल सेट समस्याएं बहुत क्रिएट करता है, तो हमेशा मेंटल सेट नहीं रखना चाहिए दिमाग में, ओपन माइंडेड होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं use of analogy in problem solving means. तो जब एनालॉगी को यूज करते हैं सॉल्विंग प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए तो उसको क्या बोलते हैं? समझ गए? तो एनालॉगी क्या होती है कि किसी चीज को एनालॉग एनालिसिस करना, तो जो पास्ट में जो चीजें हैं उसको यूज करके डिसीजन लेना, तो एनालॉगी क्या है? इसी को application of techniques that were used in the past, कि आपने पास्ट में जो ऐसे डिसीजन लिए आपने उनको यूज किया और आप सक्सेसफुल हो गए, तो उनको बार बार यूज कर रहे हो, समझ गए? तो उसको बोलते हैं एनालॉगी, यूज ऑफ एनालॉगी। ठीक है, आगे चलते हैं। आपने देखा होगा ना, क्रोनोलॉजी सुना होगा, क्रोनोलॉजी देख रहे हो अमित शाह का भाषण, वैसे ही यहां पर थोड़ा एनालॉगी देख लो। ठीक है, in problem solving the present information is converted into, तो इन प्रॉब्लम सॉल्विंग जो प्रॉब्लम सॉल्व करने जा रहा है तो प्रेजेंट की जो इंफॉर्मेशन है वो किसमें कन्वर्ट हो जाती है, बताओ बताओ किसमें कन्वर्ट हो जाती है? तो भाई साहब ये देखोगे इंटरनल मेंटल रिप्रेजेंटेशन में। हाँ, तो जो अभी आप समस्या जो सॉल्व कर रहे हो और जो आपने सीखा है वो आपका एक्सपीरियंस हो जाएगा और वो आपका इंटरनल मेंटल रिप्रेजेंटेशन में चला जाएगा, पास्ट के लिए एक एग्जाम्पल बन जाएगा। ठीक है, ये भी बहुत सरल है, ऐसे ऐसे तो सवाल आते हैं, कॉमन सेंस लगाओ आगे बढ़ो, समझ गए? ये भी, ये सवाल थोड़ा अलग है, छोड़ दो इसको, कुछ कुछ सवालों को छोड़ना रहेगा आपको। In the context of decision making personal probability are commonly referred to, तो जब पर्सनल जो प्रोबेबिलिटीज हैं कि जो आपके खुद के डिसीजन है, खुद की जो आप आपको सोच रहे हो किसी समस्या के बारे में कि ये ऐसा है वो ऐसा है, इसको क्या बोलते हैं? सब्जेक्टिव है ना आपके अकॉर्डिंग, तो उसको सब्जेक्टिव प्रोबेबिलिटीज बोलते हैं। जो चीजें हर पर्सन के अकॉर्डिंग होती है उसको सब्जेक्टिव बोलते हैं। समझ गया? लोग अपने अपने अकॉर्डिंग सोचते हैं, तो कोई भी डिसीजन लोग अपने अपने अकॉर्डिंग लेते हैं उसको सब्जेक्टिव डिसीजन बोलते हैं। समझ गए? कोई बोलेगा ये ले लो, कि आपने किसी ने बोला कि बताओ ऑप्शनल क्या लेना है, तो एक सजेशन दे देगा अरे एंथ्रोपोलॉजी ले लो, तो वो उसका सब्जेक्टिव है। लेकिन कोई डेटा के अकॉर्डिंग बोलेगा तो भाई साहब उसकी ऑब्जेक्टिविटी कहलाएगी। समझ गए? ऑब्जेक्टिविटी कहलाएगी। With reference to decision making which statement is are correct. जब आप डिसीजन ले रहे हो उसके लिए कौन कौन से स्टेटमेंट यहां पर सही है। ह्यूमन रेशनलिटी इज लिमिटेड, ऐसा बोल रहा है कि जो ह्यूमन है, जो दिमाग है, उसकी जो रेशनलिटी है वो लिमिटेड है। सही बात है, इंसान हंड्रेड परसेंट सही थोड़ी नहीं हो सकता, ये भी बात सही है। Any individual can improve his decision making through practice, कि कोई भी इंसान अपने डिसीजन मेकिंग को सही कर सकता है। हमने बताया था सही कर सकता है, एक्सपीरियंस ज्यादा ले, लोगों से सजेशंस ले, ए, ए, और जो एक्सपर्टीज है इसमें उनसे सजेशन ले, दोनों ऑप्शन सही है। तो भैया दोनों ऑप्शन सही है, बोथ वन और टू करेक्ट। देख रहे हैं इतने सरल सरल सवाल आते हैं। सी 2021 में आया, क्लियर है। चलो, creative problem solving is associated with, जो क्रिएटिव प्रॉब्लम सॉल्विंग है वो किससे रिलेटेड है? कि रचनात्मक समस्या को हल करने के साथ जुड़ा हुआ है, तो ये किससे जुड़ा हुआ है? तो क्रिएटिव भाई साहब होता है एक्टिव लिसनिंग से होता है। एक्टिव लिसनिंग नहीं, नहीं एक्टिव लिसनिंग क्यों होगा? एक्टिव लिसनिंग ऑप्शन नहीं। क्रिएटिव, क्रिएटिव प्रॉब्लम सॉल्विंग किससे होगा? डाइवर्जेंट थिंकिंग से होगा। कहते ना एक पर्सन जो ऐसी रास्ता चुन लिया, उसने अलग रास्ता चुन लिया, तभी तो कुछ क्रिएटिव सॉल्यूशन निकलेगा। डाइवर्जेंट थिंकिंग से होता है भिन्न सोच, समझ गए? देख लो भिन्न सोच होगा तभी तो क्रिएटिव होगा। ऐसे निकाल लो, डी इसका आंसर है, समझ गए? आप देख लेते हैं the objective of decision making should be. आप देखो ये ऑप्शन भाई आ गया जो हमने पढ़ाया था कि जो ऑब्जेक्टिव है डिसीजन मेकिंग का वो क्या होना चाहिए? To make the correct choice, correct choice बनाना गलत। To make the best choice, to make the risky choice, risky choice करना नहीं। To make the reinforcement of choice नहीं। To make the best choice, best choice. ये देख रहे हैं 2021 का है, तभी हम आपको समझा पाए। हमारे टाइम पर था, हमारे दोस्त इसको गलत करके आए, बोले नहीं परफेक्ट चॉइस करना है। है ना भैया, परफेक्ट चॉइस नहीं होती है, परफेक्ट कोई कुछ होता है नहीं होता है, तो भैया बेस्ट चॉइस है, बी इसका आंसर है। देख लो बी इसका आंसर है, जो आपको पढ़ाया है उसी के अकॉर्डिंग है। The optimal way for effective problem solving is, चाहते हो कि समस्या बहुत अच्छे से सॉल्व हो तो कैसे करोगे?
बताओ तो समस्या अच्छे से सॉल्व हो, आपकी जिंदगी कैसे सही चलती है जब ट्रेडिशनल चीजों को भी चला लो और जो मॉडर्न चीजें आ रही हैं। आपके दादा ने जो बातें बताई हैं, ईमानदारी रखो जिंदगी में, समझ गए, सच्चाई रखो, काइंडनेस रखो और लिबरल थॉट भी रखो, लड़कियों को सम्मान दो, समझ गए, लोगों की ओपननेस माइंडसेट रखो, कास्टिज्म मत रखो, तो सुख शांति रहती है। और बहुत ज्यादा लिबरल बन जाओ अमेरिका जैसे तो डिप्रेशन में चले जाओगे। बहुत ज्यादा ट्रेडिशनल बन जाओ, बस, बस भाई साहब कुछ नहीं सोच रहे हैं, बस देख रहे हैं, आ, बहुत ज्यादा ऐसी चीजों को मार रहे हैं कि नहीं, तो फिर बहुत परेशान हो जाओगे। तो ऐसी डिसीजन मेकिंग में जब आप कन्वेंशनल डिसीजन भी रखते हो, नॉन कन्वेंशनल चीजें भी रखते हो, दोनों का कॉम्बिनेशन बना के डिसीजन लेते हो, तो अच्छा डिसीजन लिया जाता है। बी इसका ऑप्शन है। और इस तरीके से हमने भाई साहब आपको बता दिया है। और भी आपको ज्यादा पढ़ना है तो पुराने साल के पेपर उठाओ, मैंने इतना पढ़ा दिया, आपको सोच दे दी है कि सी सेट में कम्युनिकेशंस, interpersonal स्किल और डिसीजन मेकिंग एबिलिटी, तीन टॉपिक इतना तो सोच दे दिया है कि आप क्वेश्चन जरूर कर लोगे। कैसा लगता है देखो इस, इस आप देखो मैं लगभग दो घंटे से बोल रहा हूं इस छोटे से कमरे में, तो मेरे लिए मोटिवेशन आपकी कमेंट्स हैं। अच्छा लगता है तो जरूर आप बताएं, फीडबैक दें कैसा लगा। और देखो फीडबैक हमारी कम्युनिकेशन का पार्ट होता है, हम भी आपसे फीडबैक मांग रहे हैं, कैसा लगा जरूर बताना, ठीक है। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, ऑल द बेस्ट. और मुझे बहुत अच्छा लगा, और मैं हर जगह बोलते कि भैया जिंदगी का सत्य है मृत्यु, तो काहे इतने टेंशन में रह रहे हो, मस्त रहा करो, आईएएस बन जाओ, पीएम बन जाओ, मरना सबको, तो ज्यादा टेंशन मत लिया करो। और आपके सिलेक्शन का सत्य क्या है, वो किताबें और पढ़ाई, और तो भ्रम है। तो पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, ऑल द बेस्ट, जय हिंद।